Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के लाइव क्लास में। और आज हम स्टार्ट करेंगे new chapter magnetism and matter, चुंबकत्व और पदार्थ। ये हमारा आज का नया चैप्टर है, न्यू चैप्टर आज हम स्टार्ट करेंगे। इससे पहले हमने विद्युत आवेश तथा क्षेत्र का चैप्टर कंप्लीट किया और यह चैप्टर भी मैग्नेट के कॉन्सेप्ट से ही रिलेटेड है। तो स्वागत है आप सभी का। Good evening, good evening, good evening to all of you, good evening. आप लोगों के बहुत अच्छे सीजी बोर्ड के ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट आया 96% अभिषेक यूपी बोर्ड से। Okay, very good, very good. बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग इस तरह से अपना अचीवमेंट शेयर करते हो। ठीक, वेरी गुड। आगे भी सभी स्टूडेंट को बहुत अच्छा करना है, है ना, आगे भी सभी स्टूडेंट को बहुत अच्छा करना है। तो क्लास स्टार्ट करें फिर आगे सभी लोग। Good evening, good evening. Class start करें आगे। और आज का हमारा जो चैप्टर है चुंबकत्व एवं द्रव्य, चुंबकत्व एवं द्रव्य, magnetism and matter, चुंबकत्व एवं द्रव्य, दो शब्दों से ये हमारा चैप्टर बना है। पहला है चुंबकत्व, दूसरा है द्रव्य। द्रव्य मतलब पदार्थ। तो सबसे पहले तो हम मैग्नेट के बारे में पढ़ेंगे, फिर मैग्नेटिक मटेरियल्स जो होते हैं, चुंबकीय पदार्थ जो होते हैं, सब प्रकार का पदार्थ आपको इस चैप्टर में नहीं पढ़ना है। इस चैप्टर में आपको चुंबकीय पदार्थों के बारे में पढ़ना है, वो हम लास्ट में वन बाय वन पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लें चुंबक के बारे में कि भाई चुंबक क्या होता है। यदि हमको पूछा जाए कि चुंबक क्या है तो हम क्या कहेंगे। चुंबक तो आप बचपन से खेल खेल में यूज़ किए होंगे, आप लोअर क्लास में इसकी पढ़ाई भी किए होंगे, और कभी भी हमारे हाथ में जब छोटे रहते हैं तो बचपन में कोई चुंबक हमारे हाथ में लग जाता है तो उसमें कुछ कुछ पदार्थ को अपन चिपकाते हैं तो बहुत मज़ा आता है। तो चुंबक तो बचपन से हमारे एक तरह से खेलने का वस्तु होता है, चुंबक हमको मिलता ही है, ठीक है। तो देखें कि हम चुंबक होता क्या है। चुंबक का हम यहाँ पर सिस्टमेटिक डेफिनेशन करें तो कैसे करेंगे। तो चुंबक एक पदार्थ है जो क्या करता है, चुंबकीय वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है, चुंबकीय वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। यहां पर थोड़ा शब्दों को ध्यान देना।
आकर्षित करता है, चुंबकीय वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो कई बार स्टूडेंट्स के दिमाग में क्वेश्चन आता है कि सर प्रतिकर्षित भी तो करता है, क्योंकि चुंबक में उन्होंने आकर्षण प्रतिकर्षण दोनों का घटना देखा है, तो आप परिभाषा में बोलो सिर्फ आकर्षित करता है। तो भाई शब्दों को ध्यान दो, चुंबकीय वस्तु को मैंने बोला, ना कि चुंबक को बोला। चुंबकीय वस्तु को, कोई भी चुंबकीय वस्तु हो या कोई भी चुंबकीय पदार्थ हो, उसको तो आकर्षित ही करेगा, उसको प्रतिकर्षित नहीं करेगा। आकर्षण और प्रतिकर्षण किसी दूसरे चुंबक को करेगा। एक चुंबक है और उसके पास में कोई दूसरा चुंबक आता है तो ध्रुव के अकॉर्डिंग, पोल के अकॉर्डिंग उसको आकर्षित या प्रतिकर्षित करेगा। लेकिन जब उसके पास कोई चुंबकीय वस्तु आए तो उसको तो केवल क्या करेगा, आकर्षित करेगा। जैसे निकिल, कोबाल्ट, आयरन, ये सब क्या हैं, चुंबकीय पदार्थ हैं। निकिल, कोबाल्ट, आयरन, ये सब क्या हैं, चुंबकीय पदार्थ हैं। इस प्रकार से आप देखो कि ये निकिल, कोबाल्ट, आयरन, ये सबको अपनी ओर आकर्षित करता है। तो चुंबक का सीधा सीधा परिभाषा है कि चुंबक एक प्रकार का पदार्थ होता है या चुंबक ऐसा पदार्थ होता है जो चुंबकीय वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करता है। क्लियर? ये है बस इसकी परिभाषा। अब हम वन बाय वन देखो, यहां पर हम बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे आपके साथ में डिस्कस। मतलब चुंबक माने चुंबक की परिभाषा, उसके गुण, उसके प्रकार, उसके जितने भी चीज होते हैं सबको बिल्कुल सूक्ष्मता से। और आपको ऐसा भी मालूम है कि पहला जो मेरा क्लास होता है किसी भी चैप्टर पर वह इंट्रोडक्शन का क्लास होता है, और इंट्रोडक्शन का क्लास सबसे इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि उसी कॉन्सेप्ट के बेस पर पूरा उस चैप्टर का टॉपिक तैयार होता है। इसलिए इस क्लास को बहुत ध्यान से समझना है, सूक्ष्मता से छोटी-छोटी बातों को समझना है। इंटरेस्ट भी क्रिएट होता है पहले लेक्चर से आपको। अब हम यहाँ पर पढ़ते हैं चुंबक के गुण। भाई चुंबक के बहुत से गुण होते हैं। अब ये चुंबक के गुण को हम बारी-बारी से यहाँ पर स्टडी करें। चुंबक में तो बहुत से गुण होते हैं, तो देखें यहाँ पर महत्वपूर्ण कौन-कौन से गुण होते हैं। बहुत से कॉमन प्रॉपर्टी आप सब लोग को पता है, ठीक है। हो सके तो आप एक एक दो दो प्रॉपर्टी आप बताते जाओ, कमेंट्स में चैट में लिखते जाओ, तो मैं उसको रीड करूं कि आप लोग क्या-क्या प्रॉपर्टी पहले से जानते हो। चुंबक में क्या-क्या प्रॉपर्टी होती है ये कोई कुछ बता सकता है क्या? चलिए मैं आपके चैट पढ़ रहा हूं, आपके कमेंट्स को पढ़ रहा हूं, और आप बताइए कि चुंबक पर क्या-क्या प्रॉपर्टी होती है। सामान्य प्रॉपर्टी जो बेसिक नेचर है उसका, किसी भी चुंबक का।
चलिए मैं रीड कर रहा हूं। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलिए तो वन बाय वन मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं कि क्या क्या होता है। ध्यान से सुनना। चुंबक में दो ध्रुव होते हैं। मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूं ना, पूरा सेंटेंस नहीं लिखूंगा। दो ध्रुव होते हैं, नॉर्थ और साउथ। चुंबक की पहली प्रॉपर्टी कि चुंबक में दो ध्रुव पाए जाते हैं, नॉर्थ और साउथ, पहली प्रॉपर्टी क्लियर। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है? समान ध्रुव, समान ध्रुव क्या करते हैं? प्रतिकर्षित। समान ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित तथा असमान ध्रुव, असमान ध्रुव आकर्षित करते हैं। जो लाइक पोल्स होते हैं, जैसे नॉर्थ नॉर्थ को क्या करेगा? प्रतिकर्षित करेगा। तो एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी क्या हुआ? समान ध्रुव प्रतिकर्षित करते हैं और जो असमान ध्रुव होते हैं वो आकर्षित करते हैं। जैसे नॉर्थ साउथ को क्या करेगा? आकर्षित करेगा। क्लियर? ये एक प्रॉपर्टी हुआ। तीसरा प्रॉपर्टी ये है कि चुंबक पर, चुंबक को, चुंबक को पीटने, पटकने या गर्म करने पर, या गर्म करने पर चुंबकत्व नष्ट हो जाता है। यदि हमारे पास कोई चुंबक हो और उस चुंबक को हम क्या करें, पीटने लगें, उसको पटक दें जमीन पर बल लगा के, या उसको गर्म कर दें, तो चुंबकत्व नष्ट हो जाता है। ये इसकी तीसरी प्रॉपर्टी है। क्यों होता है, हम आगे कारण स्पष्ट करेंगे जब इसका अणु सिद्धांत को हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से चुंबक को पीटने, पटकने या गर्म करने पर उसका चुंबकत्व नष्ट हो जाता है। देखो, छोटी छोटी बातों को भी आपको समझते हुए चलना है, क्योंकि इन्हीं छोटी बातों से आपका फिर बेस तैयार होता है, आपको मालूम है। चौथा महत्वपूर्ण पॉइंट यह है कि स्वतंत्रता पूर्वक लटकाने पर, यदि किसी चुंबक को स्वतंत्रता पूर्वक लटकाने पर, स्वतंत्रता पूर्वक लटकाने पर पृथ्वी के, पृथ्वी के नॉर्थ साउथ की ओर ठहरता है, की ओर ठहरता है। यदि हम किसी दंड चुंबक को या किसी भी चुंबक को जिसमें नॉर्थ पोल साउथ पोल हो स्वतंत्रता पूर्वक लटका दें, स्वतंत्रता पूर्वक लटका दें मतलब रस्सी से बांध के हम इस तरह से लटका दें, तो हमेशा पृथ्वी के नॉर्थ और साउथ की ओर ठहरता है। ये सब हमको आगे के टॉपिक पर डिटेल में पढ़ना है, अभी सिर्फ आप फैक्ट को जानो। अभी मैं एक एक टॉपिक को एक्सप्लेन करना स्टार्ट करूंगा तो बहुत लंबा एक्सप्लेनेशन है, तो इन चीज़ों को पढ़ना है आगे, ठीक है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे मैं बताते जाऊंगा। ये है स्वतंत्रता पूर्वक लटकाने पर पृथ्वी के नॉर्थ साउथ की ओर ठहरता है। पांचवा महत्वपूर्ण प्रॉपर्टी है चुंबक को काटने पर, चुंबक को विभाजित करने पर कहना चाहिए, चुंबक को, चुंबक को विभाजित करने पर प्रत्येक भाग, चुंबक को विभाजित करने पर प्रत्येक भाग मतलब प्रत्येक टुकड़ा उसका क्या होता है, पूर्ण चुंबक होता है। बहुत प्रॉपर्टी है, सब आपको जानना है। पांचवा पॉइंट मैंने आपको क्या बताया कि चुंबक को विभाजित करने पर, माने चुंबक को यदि हम छोटे-छोटे टुकड़ों में विभाजित कर दें तो चुंबक को विभाजित करने पर उसका प्रत्येक भाग अपने आप में एक पूर्ण चुंबक होता है। पूर्ण चुंबक होता है मतलब उसमें नॉर्थ और साउथ पोल होते हैं। जैसे मान लो मेरे पास एक चुंबक है और इसको मैं टुकड़ों में काट दूं, तो जैसे मैं इसको छोटे-छोटे टुकड़े में काटूंगा तो इसका जितना भी टुकड़ा मिलेगा हर टुकड़ा अपने आप में एक पूर्ण चुंबक होता है, क्योंकि इसके नॉर्थ साउथ पोल एलाइन हो जाते हैं। आगे मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा जब आपको चुंबक का अणुगति, आ, मतलब आणविक सिद्धांत पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ये फाइव पॉइंट हुआ। इसके बाद एक और महत्वपूर्ण पॉइंट ये है, सिक्स नंबर का पॉइंट, वो क्या है कि चुम-, चुंबक का, चुंबक का स्वतंत्र ध्रुव प्राप्त नहीं किया जा सकता। चुंबक का स्वतंत्र ध्रुव प्राप्त नहीं किया जा सकता। आज तक किसी वैज्ञानिक ने इसमें सफलता नहीं पाई। चुंबक का स्वतंत्र ध्रुव प्राप्त नहीं किया जा सकता। इसका मतलब क्या है? जैसे आपने विद्युत के चैप्टर में पढ़ा कि हम एक स्वतंत्र पॉजिटिव चार्ज और एक स्वतंत्र निगेटिव चार्ज पा सकते हैं। हम कह सकते हैं कि इस पिंड में केवल धन आवेश है या इस पिंड में केवल ऋण आवेश है, ऐसा हम आवेश में कह सकते हैं, बट ऐसा मैग्नेट में पॉसिबल नहीं होता। मतलब चुंबक के ध्रुव विभाजित करना असंभव है। मैं ये नहीं कह सकता कि इसमें सिर्फ नॉर्थ पोल है या ये नहीं कह सकता कि इसमें सिर्फ साउथ पोल है। यदि नॉर्थ है तो मस्ट उसके साथ साउथ भी रहेगा। इट्स नॉट पॉसिबल कि अकेला नॉर्थ हम पा सकें। ये बहुत अद्भुत गुण है चुंबक का। अब ऐसा क्यों होता है ये सब अभी आपको समझ में आएगा जब उसका आणविक सिद्धांत मैं आपको पढ़ाऊंगा अभी थोड़ी देर बाद।
एक्चुअल में होता क्या है, मैग्नेट को सामान्य रूप से समझ लेना, ऐसी उसके बारे में हल्का फुल्का पढ़ लेना बहुत अलग बात होता है, लेकिन जब आप उसको सूक्ष्मता से डिस्कस करोगे तो बहुत से ऐसे प्रॉपर्टी आपको जानने को मिलेंगे जो आपको सुन के आश्चर्य लगेंगे। और आप ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हो, आपको उसको सुपरफिशियल मतलब ऐसी हल्के में नहीं पढ़ना है, एक एक चीज़ पर डिस्कस करके पढ़ना है, तो छोटी छोटी बातों को समझना है। तो ये जो मैं चुंबक की प्रॉपर्टी आपको बता रहा हूँ, हर प्रॉपर्टी को आगे हमको और एक्सप्लेन करना है। तो मैंने क्या बताया कि चुंबक, चुंबक का स्वतंत्र ध्रुव प्राप्त नहीं किया जा सकता। स्वतंत्र ध्रुव मतलब इंडिपेंडेंट नॉर्थ या इंडिपेंडेंट साउथ, ये प्राप्त नहीं किया जा सकता। सेवंथ नंबर का बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो ये है कि जब किसी चुंबक के पास हम किसी चुंबकीय पदार्थ को लाते हैं तो उसमें भी चुंबक का गुण उत्पन्न हो जाता है। चुंबक के पास, चुंबक के पास चुंबकीय पदार्थ को लाने पर, चुंबक के पास चुंबकीय पदार्थ को लाने पर उसमें भी, लाने पर उसमें भी चुंबक का गुण उत्पन्न हो जाता है, उसमें भी चुंबक का गुण उत्पन्न हो जाता है। और मालूम इसके इस नेचर को क्या कहते हैं, और इसके इस नेचर को हम चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। कभी परीक्षा में आपका दो नंबर का पूछ दे कि चुंबकीय प्रेरण किसे कहते हैं, तो यही इसकी परिभाषा है। इंग्लिश में बोलते हैं मैग्नेटिक इंडक्शन, मैग्नेटिक इंडक्शन। इस प्रकार से आप देखो, ये पॉइंट क्या कहता है, चुंबक के पास, मान लो अपने पास कोई चुंबक है, तो चुंबक के पास जब हम किसी चुंबकीय पदार्थ को लाते हैं, देखो चुंबक और चुंबकीय पदार्थ में थोड़ा डिफरेंस होता है, ये भी अभी आपको आगे समझ में आएगा। तो जब किसी भी चुंबक के पास हम चुंबकीय पदार्थ को लाते हैं तो उसमें भी चुंबक का गुण कुछ समय के लिए उत्पन्न हो जाता है, कभी-कभी परमानेंट भी उत्पन्न हो जाता है। ठीक है, आपने देखा होगा कि आलपिन वगैरह रखने का जो बॉक्स होता है वो मैग्नेट होता है, उसमें हम आलपिन को ला के रख देते हैं ऑफिस वगैरह में, आपने देखा होगा वो आलपिन सब बहुत दिन तक उसमें चिपके रहते हैं। कुछ दिन बाद वो आलपिन को वहाँ से हटाओ, या मैकेनिक लोग जो पेचकस वगैरह यूज़ करते हैं, स्क्रू ड्राइवर, उसको चुंबक में लगा के रखे रहते हैं, क्योंकि उसके बाद जब वो स्क्रू ड्राइवर यूज़ करते हैं तो कहीं से उनको ऐसे जगह से आ, स्क्रू को निकालना है जहां पर हाथ नहीं पहुंच पाता तो स्क्रू ड्राइवर उसको चिपकाए चिपकाए अपने साथ बाहर ले आता है। ये सब मैग्नेटिक इंडक्शन है, ये चुंबकीय प्रेरण है। तो चुंबक का एक स्पेशल प्रॉपर्टी होता है कि जब किसी भी चुंबक के पास हम किसी चुंबकीय पदार्थ को लाते हैं तो उसमें भी चुंबक का गुण उत्पन्न हो जाता है। That is called magnetic induction. इसको हम चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। तो ये मैंने आपको सेवन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया। ये गुण तो बहुत लोग को पता रहता है, लेकिन पर्याप्त तो गुण पता नहीं रहता और इस कारण से उनको प्रॉब्लम होता है, ठीक है। तो इसको बहुत ध्यान से समझो, एक बार मैं रिपीट करता हूँ। चुंबक में दो ध्रुव पाए जाते हैं, नॉर्थ और साउथ। चुंबक में समान ध्रुव प्रतिकर्षित करते हैं और समान ध्रुव आकर्षित करते हैं। चुंबक को पीटने, पटकने या गर्म करने पर चुंबकत्व नष्ट हो जाता है। स्वतंत्रता पूर्वक लटकाने पर पृथ्वी के नॉर्थ साउथ की ओर ठहरता है। चुंबक को विभाजित करने पर प्रत्येक भाग पूर्ण चुंबक होता है। और इसके बाद हम देखें चुंबक का स्वतंत्र ध्रुव प्राप्त नहीं किया जा सकता, इंडिपेंडेंट पोल नहीं प्राप्त कर सकते। और सेवंथ और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि चुंबक के पास चुंबकीय पदार्थ को लाने पर उसमें भी चुंबक का गुण उत्पन्न हो जाता है और इसे हम चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। क्लियर? तो ये हो गया हमारा चुंबक और उसका गुण कि चुंबक किसे कहते हैं और चुंबक का क्या-क्या प्रॉपर्टी है। क्लियर? तो कोई प्रॉब्लम यहां तक? चलिए ठीक है, अब हम आगे देखें चुंबक के प्रकार। ठीक है, ये सब आप लोग को पहले से पता है, आप लोग इसके बारे में कम से कम थोड़ा बहुत तो जानते हो और मैं थोड़ा और डिटेल में डिस्कस करता हूँ चुंबक के प्रकार। तो भाई चुंबक के हमारे पास दो प्रकार होते हैं। एक कहलाता है प्राकृतिक चुंबक, प्राकृति नहीं है ये प्राकृतिक है, ठीक है, इसमें क रहेगा, टाइप होना भूल गया इसमें, प्राकृतिक चुंबक नेचुरल मैग्नेट, और दूसरा होता है कृत्रिम चुंबक आर्टिफिशियल मैग्नेट। तो दो तरह के चुंबक पाए जाते हैं, एक प्राकृतिक चुंबक और दूसरा कृत्रिम चुंबक। नाम से स्पष्ट है, प्राकृतिक चुंबक का मतलब होता है जो प्रकृति में हमको मिला है, जो गॉड गिफ्टेड है, जो नेचर ने दिया है, ठीक है। साइंस नेचर को ही गॉड मानता है। तो जो हमारे नेचर में ऑलरेडी अवेलेबल है, जिसको हम लोगों को बनाने का जरूरत नहीं पड़ा, वो क्या कहलाता है? प्राकृतिक चुंबक कहलाता है। और मालूम हमारे पास एक ही प्राकृतिक चुंबक है, कौन है भाई? कौन है प्राकृतिक चुंबक हमारे पास जो नेचर ने हमको दिया है? बताइए, एग्जाम्पल बताइए आप लोग, प्राकृतिक चुंबक क्या है बताओ। कोई नहीं? अरे तुरंत रेस्पॉन्स दिया करो। अब इतने तरह का चैट तो आप लोग करने में लगे रहते हो, तो कुछ पूछता हूं। Abhay Mishra, very good. Earth, ठीक है, अब बहुत लोग बता रहे हो, ठीक है साहिल, ओके। तो हमारी पृथ्वी, प्राकृतिक चुंबक क्या है? हमारी पृथ्वी, पृथ्वी में चुंबक का गुण पाया जाता है। क्यों पाया जाता है आज तक नहीं पता। यह भी जान लो कि पृथ्वी में चुंबक का गुण क्यों आया आज तक नहीं पता। कुछ मान्यता है, वो मैं आपको जब पार्थिव चुंबकत्व पढ़ाऊंगा इसी चैप्टर के लास्ट में तो आपको एक्सप्लेन करूंगा कि मान्यताएं क्या-क्या हैं, लेकिन अभी तक उसका कोई ऑथेंटिक रीजन नहीं पता है कि पृथ्वी में चुंबक का गुण आखिर आया क्यों। दूसरा है कृत्रिम चुंबक। कृत्रिम चुंबक का मतलब क्या होता है? जो मानव निर्मित होता है। मानव निर्मित मतलब जिसको हम लोगों ने बनाया, मनुष्यों ने बनाया, वो क्या कहलाता है? कृत्रिम चुंबक कहलाता है। अब कृत्रिम चुंबक के बहुत से प्रकार होते हैं जिनको हम गिन के नहीं बता सकते कि तीन होता है भाई, चार होता है, पांच होता है, छह होता है, ऐसा गिन के नहीं बता सकते। आप बोलोगे सर गिन के क्यों नहीं बता सकते? तो गिन के इसलिए नहीं बता सकते क्योंकि इनका नाम रखा गया है इनकी आकृति के आधार पर। जैसा इसका डिजाइन करते हैं वैसे इसका नाम रख देते हैं। मतलब वास्तव में इसको विभाजित कर रहा हूं मैं इसकी आकृति के आधार पर, इसके जैसा इसका रूप है उसके आधार पर। तो होता क्या है, मेरी बात थोड़ा ध्यान से सुनना। कृत्रिम चुंबक हमने क्यों बनाया? क्योंकि कृत्रिम चुंबक की सहायता से हमने बहुत सा यंत्र बनाया, उपकरण बनाया, मोटर बनाया तो जरूरत पड़ा, डायनेमो बनाया तो जरूरत पड़ा, और बहुत से ऐसे उपकरण है, धारामापी बनाया तो जरूरत पड़ा। ऐसे हजारों जगह में हमको चुंबक का जरूरत पड़ा, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेट का बहुत कंबाइंड रिलेशन है। आगे हम पढ़ेंगे विद्युत चुंबकीय प्रेरण वगैरह में। तो वैज्ञानिकों को जब मशीन डिजाइन करना हुआ, वैज्ञानिकों ने जब मशीन डिजाइन किया तो मशीन डिजाइन करने के लिए उस मशीन में जिस आकृति के चुंबक का जरूरत पड़ा वैसे आकृति का उन्होंने चुंबक बना लिया। तो कैसे उसको गिनती कर सकते हो आप कि तीन होते हैं, चार होते हैं, पांच होते हैं, छह होते हैं? कोई गिनती नहीं है, जैसी उसकी आकृति वैसी उसका नाम। फिर भी कुछ प्रकार ऐसे होते हैं जो बहुत फेमस हैं, जिनका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो बहुत ज़्यादा यूज़ होने के कारण हम उनको नाम दे दिए और उनको पहचानते हैं, जिनमें से कुछ नाम मैं आपको बता रहा हूँ, जिसमें सबसे पहले आप समझ लो जो पहला प्रकार है ये दंड चुंबक, फिर मैं आपको बता दूंगा नाल चुंबक, फिर आपको बता दूंगा मैं वृत्ताकार चुंबक, फिर आपको बता दूंगा आयताकार चुंबक भी वही वृत्ताकार चुंबक का ही टाइप है। तो सबसे पहले देखो, पहला नाम मैंने आपको बताया क्या, ये दंड चुंबक।
सबसे फेमस और हमारे काम का यही है दंड चुंबक। इंग्लिश में बोलते हैं बार मैग्नेट, इंग्लिश में बोलते हैं बार मैग्नेट। दूसरा प्रकार नाल चुंबक। नाल चुंबक मतलब इंग्लिश में बोलते हैं हार्स शू। घोड़े के पैर में नीचे जो यू शेप का नाल लगाते हैं, नाल आप सबको पता हो, उसको नाल चुंबक कहते हैं। फिर देख लें वृत्ताकार चुंबक जो सर्कुलर हो। फिर हम त्रिभुजाकार भी समझ सकते हैं, आयताकार भी समझ सकते हैं। त्रिभुजाकार देखा भी होगा। ऐसे अलग अलग डिजाइन के मैग्नेट होते हैं। जैसे दंड चुंबक के बारे में मैं आपको बता दूं कि दंड चुंबक कैसा होता है। तो दंड मतलब क्या होता है? डंडा। दंड, दंड मतलब होता है डंडा, दंड की बार की तरह ये, ठीक है। तो इस तरह का जो मैग्नेट होता है उसको दंड चुंबक कहते हैं। और दंड चुंबक का हम क्या करेंगे, सबसे ज्यादा यूज करेंगे। कैसे करेंगे आगे, आगे मैं आपको पढ़ाते जाऊंगा। नाल चुंबक कैसा होता है? Horseshoe magnet. Horseshoe magnet बनाने के लिए हम क्या करते हैं, इस तरह से ये यू शेप में ऐसा घोड़े का जो नाल होता है, ये ये भी उपकरण बनाने के लिए बहुत ज़्यादा यूज होता है। एक पोल नॉर्थ, एक पोल साउथ, यहाँ पर भी एक पोल नॉर्थ, एक पोल साउथ, इस प्रकार से जो घोड़े के पैर में लगाते हैं, क्योंकि घोड़े के पैर के नीचे में जो उनका हार्ड पोर्शन होता है वो बहुत तेज़ दौड़ने वाला होता है। घोड़ा का नेचर होता है कि बहुत तेज़ दौड़ता है, तो वो बहुत जल्दी घिस जाता है। इसके कारण वो बहुत पेन करता है, बाद में घिसने के बाद बहुत देर दिन तक उसको रेस्ट करना पड़ता, इसलिए उसमें नाल लगा देते हैं ताकि वो घिसे मत। तो लोहे का लगा होता है तो लंबे समय तक वो चलता है, ठीक है। इस तरह से देखो ये दंड चुंबक, नाल चुंबक, वृत्ताकार चुंबक। तो वृत्ताकार चुंबक आपने देखा होगा, ये सर्कुलर होता है। ये आपने स्पीकर देखा होगा, साउंड स्पीकर, जिसकी सहायता से हम सुनते हैं। तो स्पीकर के पीछे में आपने देखा होगा वो सर्कुलर मैग्नेट होता है, वृत्ताकार चुंबक होता है। इस प्रकार से वृत्त की आकृति का होता है, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, वृत्ताकार चुंबक कहते हैं, ठीक है। इसके बाद त्रिभुजाकार चुंबक समझ सकते हो आप, त्रिभुज के आकार का, ऐसे आकार का हो तो त्रिभुजाकार। ये भी वृत्ताकार चुंबक का ही काम करता है, मतलब एक तरह से जो बंद होता है, ठीक है। तो ये बहुत से प्रकार होते हैं, दंड चुंबक, नाल चुंबक, वृत्ताकार चुंबक, त्रिभुजाकार चुंबक, और कई प्रकार के चुंबक आप बना सकते हो जैसे आपको आवश्यकता है, जैसे आपको जरूरत है वैसा चुंबक आप बना सकते हो। तो ये है चुंबक के प्रकार, प्राकृतिक चुंबक, कृत्रिम चुंबक, फिर इसके कृत्रिम चुंबक के कुछ प्रकार। ओके, अब यहाँ पर हम थोड़ा सा डिस्कस कर लें चुंबक के आणविक सिद्धांत पर। चुंबक के आणविक सिद्धांत पर डिस्कस करना बहुत जरूरी है। मैं समझता हूं कि यदि कोई स्टूडेंट, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, यदि कोई स्टूडेंट चुंबक के आणविक सिद्धांत को नहीं समझा है या नहीं पढ़ा है, इसके बारे में नहीं जानता है, परीक्षा में आए चाहे मत आए वो बात की बात है, तो मेरा मानना है कि वो चुंबक के बारे में फिर कुछ नहीं जानता। यदि चुंबक का आणविक सिद्धांत यदि पता नहीं है किसी स्टूडेंट को, तो मेरा ऐसा मानना है कि वह चुंबक का कुछ नहीं जानता, सिर्फ चुंबक को वो याद कर लिया है। कैसे भी आपको पता चलेगा कि क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं। चुंबक के आणविक सिद्धांत तीन है, मॉलिक्यूलर थ्योरी ऑफ एटम मैग्नेट, इसके थ्री पॉइंट्स हैं। पहली बात, मैं इसके सिद्धांत को एक्सप्लेन करने से पहले कुछ डिस्कशन आपसे करूं, वो ये कि कभी आपने सोचा होगा, कभी आपके दिमाग में क्वेश्चन आया होगा कि मान लो मेरे पास ये एक मैग्नेट है जो लोहे का बना हुआ है और मेरे पास बिल्कुल ऐसी एक और टुकड़ा है, ठीक है, मान लो यहाँ पर ये मेरे पास एक और टुकड़ा है, ये मैं पेन रखा हूँ, ये तो ये चुंबक है, लोहे का बना है, यह चुंबक नहीं है, यह भी लोहे का बना हुआ है। तो हमारे दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि भाई ये भी चुंबकीय पदार्थ है। अब यहीं पर आपको समझ में आएगा कि चुंबक और चुंबकीय पदार्थ, मैग्नेट एंड मैग्नेटिक मैटर्स, चुंबकीय पदार्थ में डिफरेंस क्या है। तो यह चुंबक है और यह चुंबकीय पदार्थ है, दोनों आयरन के बने हैं, दोनों के पार्टिकल्स का केमिकल प्रॉपर्टी, फिजिकल प्रॉपर्टी, रासायनिक गुण, भौतिक गुण सब समान है, दोनों में हर तरह से समानता है। उसके बाद भी एक चुंबक है और एक चुंबक नहीं है। तो क्या ऐसा हो गया? इस क्वेश्चन का आंसर आपको इसी सिद्धांत को समझने के बाद मिलेगा। आ गई मेरी बात समझ में? तो एक लोहा चुंबक बन चुका है और एक लोहा सामान्य लोहा ही है, चुंबकीय पदार्थ ही है। ये क्यों होता है जबकि इसके भी प्रत्येक अणु पूर्ण चुंबक है? तो एक एक पॉइंट मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, ध्यान से समझते जाना। तो पहला सिद्धांत, चुंबक का पहला सिद्धांत जो पढ़ेंगे फर्स्ट, वो क्या कहता है कि चुंबकीय पदार्थ का, चुंबकीय पदार्थ का प्रत्येक अणु, इसीलिए इसका नाम आणविक सिद्धांत है, प्रत्येक अणु पूर्ण चुंबक होता है। पूर्ण चुंबक मतलब उसमें नॉर्थ और साउथ पोल पाया जाता है, पूर्ण चुंबक होता है।
क्या प्रमाण है इसका भाई? अब हम जाने कैसे इसको कि चुंबकीय पदार्थ का प्रत्येक अणु पूर्ण चुंबक होता है, इसका प्रमाण क्या है? तो हम प्रमाण पर भी बात करें। प्रमाण यह है कि विभाजित करने पर, अभी मैं आपको बताया हूं कि विभाजित करने पर विभाजित करने पर नॉर्थ साउथ पोल पाया जाता है। वैज्ञानिकों ने चुंबकीय पदार्थ को पूरा ग्राइंडिंग करके पाउडर बना दिया, माइक्रोस्कोप से देखने लायक बना दिया, तो भी उसमें नॉर्थ और साउथ पोल था, तब भी उसमें नॉर्थ और साउथ पोल था, तब भी ऐसा नहीं हुआ कि सिर्फ नॉर्थ रहे या सिर्फ साउथ रहे। तो यह इस बात का प्रमाण है कि चुंबकीय पदार्थ का प्रत्येक अणु अपने आप में पूर्ण चुंबक होता है, क्योंकि जैसे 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 उसको विभाजित करते जाते हैं छोटे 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 पार्ट में, इतना छोटा बना दो कि आपको खुले नेत्र से ना दिखे, उसको देखने के लिए माइक्रोस्कोप का जरूरत पड़ जाए, इतना छोटा अणु बना दो तब भी उसमें नॉर्थ और साउथ पोल होता है। यह है इसका पहला सिद्धांत। दूसरा सिद्धांत क्या कहता है? दूसरा सिद्धांत को पहले आपको मैं चित्र की सहायता से समझाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। देखो क्या होता है कि जैसे मान लो अपने पास ये कोई चुंबकीय पदार्थ है। अब अभी हमने देखा कि चुंबकीय पदार्थ का प्रत्येक अणु पूर्ण चुंबक होता है, तो इसको फिर चुंबक होना चाहिए, लेकिन ये चुंबक नहीं है। क्यों? इसका कारण क्या है कि इसके अंदर में इसके जो चुंबक के अणु हैं, चुंबकीय पदार्थ के जो चुंबक के अणु हैं, वो क्या करते हैं, इस तरह से छोटे-छोटे या तो त्रिभुजाकार या तो इस प्रकार से वृत्ताकार चैन बनाते हैं, छोटे-छोटे चैन बनाते हैं, north pole south pole, north pole south pole, north pole south pole, north south, इस तरह से। मतलब क्या बता रहा हूं मैं कि चुंबकीय पदार्थ के अंदर में जो अणु हैं जिनमें सब में नॉर्थ और साउथ पोल है, वो ऐसे छोटे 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 बंद समूह बनाते हैं और छोटे छोटे बंद समूह बनाने के कारण वो एक दूसरे को क्या करते हैं, न्यूट्रलाइज कर लेते हैं, मतलब एक दूसरे को उदासीन कर देते हैं। और एक दूसरे को उदासीन करने के कारण ये अपने चुंबकीय गुण को प्रदर्शित नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि नॉर्थ साउथ को फिर नॉर्थ साउथ को फिर नॉर्थ साउथ को एक दूसरे को बैलेंस कर लेते हैं और ये चुंबकीय गुण शो नहीं कर पाते। इसका प्रमाण मैं आपको बाद में बताऊंगा। इसके पहले मैं आपको तीसरा इसका प्रॉपर्टी बता देता हूं और तीसरे प्रॉपर्टी के बाद फिर हम इसके प्रमाण को पढ़ेंगे। देखो अब हम क्या किए, ये जो हमारे पास चुंबकीय पदार्थ था, अब हमने क्या किया, मान लो इस चुंबकीय पदार्थ को हम किसी चुंबक के साथ चिपका दिए। मान लो यहां पर हमारे पास एक चुंबक है, ये चुंबकीय पदार्थ के साथ में मैं चिपका दिया इसको, यह है मैग्नेट।
तो इस चुंबकीय पदार्थ को अब मैं क्या किया, किसी चुंबक के साथ में चिपका दिया। तो आप सोचो, जब यह चुंबक है तो निश्चित रूप से इसके लेफ्ट साइड में एक पोल होगा और राइट साइड में पहले से बना हुआ चुंबक है वो। तो मान लो इसके बाएं तरफ, इसके बाएं तरफ मान लो नॉर्थ पोल है, ये बाएं तरफ नॉर्थ पोल है। तो क्या होगा, जैसे ही हम इस चुंबकीय पदार्थ को चुंबक के साथ में चिपका देंगे तो इस चुंबक का जो नॉर्थ पोल है वह इसके विपरीत पोल को अपनी ओर आकर्षित करेगा। That means यह इसके सभी साउथ पोल को अपनी ओर आकर्षित करेगा, ये साउथ को। तो सब के सब साउथ पोल एक साइड सेपरेट हो जाएंगे और एलाइन हो जाएगा नॉर्थ पोल के एटम दूसरी ओर। इस प्रकार से देखो, ये जो छोटे-छोटे बंध समूह बनाए थे, ये जो छोटे-छोटे बंध समूह बनाए थे, ये छोटे-छोटे बंध समूह क्या हो जाएंगे, टूट जाएंगे। और छोटे-छोटे बंध समूह टूटने के बाद इस प्रकार से ये सब के सब सिस्टमेटिक समांतर क्रम में अरेंज हो जाएंगे और यह भी मैग्नेट बन जाएगा। इसको बोलते हैं संगति का प्रभाव। अपन बोलते हैं ना अपने, अपने लाइफ में बोलते हैं, डेली लाइफ में कि भाई अच्छी संगति करोगे तो तुम्हारे में भी गुण आएगा। वो इसीलिए बोला जाता है क्योंकि अभी मैंने इलेवंथ का क्लास लिया तो ये बात बताया न्यूटन का नियम पढ़ाते समय कि जो फिजिक्स के नियम हैं वो हमारे व्यवहार में भी बहुत ज़्यादा अप्लाई होता है। जैसे एक इंसान यदि कि-, अच्छे लोगों के साथ में रहे, एनी टाइम अच्छे लोगों के कांटेक्ट में रहे, तो उसके साथ भी अच्छे गुण उत्पन्न हो जाते हैं। बहुत स्वाभाविक प्रक्रिया, जब निर्जीव चीज़ प्रभावित होता है तो हम लोग तो लिविंग थिंग्स हैं, हम लोग तो सजीव हैं, हम तो और ज़्यादा प्रभावित होते हैं। तो देखो यहाँ पर ये जो चुंबकीय पदार्थ था जिसमें चुंबक का गुण नहीं था, वो किसी चुंबक के साथ चिपका तो उसके सारे के सारे जो क्लोज्ड चैन थे, छोटे-छोटे जो समूह थे, वो टूट गए और टूट के एक तरफ सेपरेट हो गया नॉर्थ और एक साइड में साउथ, और वह भी चुंबक बन गया। क्लियर? तो इसको हम चुंबकीय प्रेरण कहते हैं, अभी मैं आपको समझाया हूं। अब इसके प्रमाण के रूप में हम क्या समझ सकते हैं कि इसका प्रमाण क्या है, पीटने पटकने पर, पटकने पर या गर्म करने पर, गर्म करने पर चुंबकत्व का नष्ट होना इसका प्रमाण है। कैसे भाई, क्यों इसका प्रमाण हुआ, क्यों इसका प्रमाण हुआ ये? तो प्रमाण इसका इसलिए हुआ कि मान लो हमारे पास कोई चुंबक है और वो चुंबक के सारे अणु बराबर अच्छे से अरेंज हैं, बराबर अच्छे से वो जमे हुए हैं। अब उसको मैं पटक दिया या उसको गर्म कर दिया, तो ऐसा करने से होगा क्या कि उसके जो एटम हैं वो बाह्य ऊर्जा प्राप्त करके एक्साइटेड हो जाएंगे। जब वो एक्सटर्नल एनर्जी गेन करेंगे, बाहर से ऊर्जा गेन करेंगे, तो बाहर से ऊर्जा गेन करने के कारण वो उज्जे-, उत्तेजित हो जाएंगे और उत्तेजित होने के कारण फिर छोटे-छोटे समूह बना लेंगे। मतलब इस तरह से जो जमा था वो ऐसा बन जाएगा।
तो पीटने पटकने पर, गर्म करने पर चुंबकत्व का नष्ट होना इस बात का प्रमाण है कि इसके अणु इस तरह से अरेंज होते हैं। क्लियर? और तीसरा इसका जो है उसका प्रमाण है प्रे, प्रेरण। अब इसका प्रमाण तो मैं पीछे आपको पढ़ाई चुका, इसका प्रमाण है चुंबकीय प्रेरण, जो प्रोसेस मैं आपको बताया। इसीलिए चुंबक बनाने के लिए चुंबकीय प्रेरण विधि का उपयोग किया जाता है। वैसे चुंबक बनाने के बहुत से विधि हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं। आपने पिछले चैप्टर में परिनालिका पढ़ा और परिनालिका में मैंने आपको समझाया कि चुंबक बनाने के लिए हम इलेक्ट्रिसिटी भी पास करते हैं और इलेक्ट्रिसिटी पास करने से भी यही घटना होती है। कुल मिला के फाइनल बात यह है कि चुंबकीय पदार्थ के अणु बंद समूह बनाते हैं, इसलिए उनमें चुंबकीय गुण होने के बाद भी वह चुंबक की तरह व्यवहार नहीं करता, और वही जब समांतर क्रम में जम जाते हैं तो चुंबक बन जाता है। कुल मिला के एक चुंबकीय पदार्थ, मैं बोला ये चुंबक है, चुंबकीय पदार्थ है, दोनों लोहे के बने हुए हैं, तो दोनों में क्या अंतर है? उनके अणुओं की व्यवस्था पर अंतर है। एक के अणु व्यवस्थित हैं और एक के अणु अव्यवस्थित हैं। मैं हम लोगों के लाइफ से इसको कोरिलेट करूं तो ऐसा कह सकते हैं कि हर इंसान के पास पोटेंशियल है। मेरे पास भी ऊर्जा है, आपके पास भी ऊर्जा है और कलाम जी के पास भी ऊर्जा था, लेकिन हर इंसान अपने ऊर्जा को अलग-अलग ढंग से यूज किया इस दुनिया में। सबके पास वो पोटेंशियल था। जिसने जितना ज़्यादा अपने एटम को अलाइन कर लिया, that means मेहनत किया, हार्ड वर्क किया, डिसिप्लिन पर रहा, वो उतना ज़्यादा अच्छा आउटपुट दे, दे पाया। और जो अपनी शक्तियों को बिखेरे हुए है, मतलब थोड़ा यहाँ थोड़ा वहाँ थोड़ा वहाँ, इंग्लिश में एक कोटेशन है ना, jack of all master of none, उस तरह थोड़ा ये थोड़ा वो थोड़ा वो कर लिया, कुछ अच्छा आउटपुट नहीं दिया। लेकिन यदि आप अपने पोटेंशियल को प्रॉपर यूज करते हो तो आप ज़्यादा आउटपुट दे सकते हो, आप मैग्नेट बन सकते हो। That means आपका भी सारा एटम <laughs> मैग्नेटिक है, लेकिन वो सो इसलिए नहीं होता क्योंकि आप अपने पावर को, अपने एनर्जी को अलाइन नहीं किए हुए हो। तो हमारे ह्यूमन लाइफ में भी ये कॉन्सेप्ट यूज होता है कि आपके पास जैसे चुंबकीय पदार्थ का हर अणु चुंबक है, लेकिन चुंबक नहीं बना, क्यों? अव्यवस्थित है, डिसिप्लिन पर नहीं है, सिस्टम पर नहीं है। लेकिन वही अणु जब व्यवस्थित हो गया तो व्यवस्थित होने के बाद वही चुंबक बन गया। कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया, केवल अपने अणुओं के अरेंजमेंट को उसने चेंज कर लिया। ठीक है, तो यह है भाई चुंबक का आणविक सिद्धांत, और एक तरह से यह हम लोग के लिए मोटिवेशनल कॉन्सेप्ट है कि भाई एक निर्जीव चीज जब व्यवस्थित होकर इतना पावर इकट्ठा कर लेता है तो हम लोग तो सजीव हैं, क्यों? सही है।
<laughs> ठीक, वेरी गुड। कलाम जी मेरे भी रोल मॉडल हैं, किसके रोल मॉडल नहीं होंगे वो, है ना, किसके रोल मॉडल नहीं होंगे। इतना मतलब इस तरह का अद्भुत इंसान इस देश में पैदा हुआ, वो हमारे लिए बहुत सौभाग्य की बात है। क्यों? तो ऐसा कौन नहीं होगा जिनको इंस्पिरेशन नहीं मिलता होगा। एक निर्विवाद पर्सनालिटी, एक निर्विवाद पर्सनालिटी जिन पर आप किसी प्रकार का क्वेश्चन मार्क नहीं लगा सकते। ओके <laughs> ठीक है, मेरे तो कोचिंग इंस्टीट्यूट के हर मैक्सिमम हर वाल पर कलाम जी की तस्वीर लगी हुई है। सवेरे जागने से सोने तक बस उन्हीं से इंस्पिरेशन मिलता है, बिल्कुल उन्हीं से इंस्पिरेशन सबको, सबको लेना चाहिए, है कि नहीं, हर मामले पर, not only science and technology but as a good person. ऐसा नहीं कि उनके पास सिर्फ, अ, विज्ञान, तकनीकी और एक साइंटिस्ट होने के ही प्रॉपर्टी, इनसे हटके एक अच्छे इंसान होने का जो उनके अंदर प्रॉपर्टी था, जो मैसेज था, वो और बहुत बड़ा था। चलिए ठीक है, हाँ चलिए तो हम देखें, ये मेरे ख्याल से इस कॉन्सेप्ट पर कोई प्रॉब्लम नहीं किसी को, आपको कोई प्रॉब्लम है चुंबक का अणु सिद्धांत में किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है? कॉन्सेप्ट मैं आपको और समझा दूं, उसके बाद फिर हम मेन टॉपिक चुंबक रक्षक, मैग्नेटिक कीपर, मैग्नेटिक कीपर, चलो भाई पढ़ते हैं मैग्नेटिक कीपर क्या है, कौन है जो चुंबक को सुरक्षित रखता है और इसको सुरक्षा का जरूरत क्यों पड़ता है, दोनों बात। चुंबक को सुरक्षा का जरूरत क्या है, क्यों इसको रक्षक का जरूरत पड़ गया भाई, कीपर क्यों, कीपर का क्यों जरूरत पड़ गया, चुंबक को <laughs> रक्षक का जरूरत क्यों पड़ गया, बताइए, क्या खतरा है इसको किसी से? <laughs> चुंबक को पानी में रख दें आदित्य तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा, वहां भी आकर्षित करेगा। चुंबक को पानी में रख दें तो वहां भी आकर्षित करेगा। रिया कुमारी, आप इतना पॉजिटिव कैसे रहते हैं? अरे पॉजिटिव तो रहना पड़ेगा, कुछ अच्छा करना है तो पॉजिटिव तो रहना पड़ेगा। कभी-कभी निगेटिव भी होता है, ऐसा नहीं है। <laughs> आईआईटी का प्रिपरेशन तो बिल्कुल इलेवन ट्वेल्थ से चालू हो जाना चाहिए, बिल्कुल पैरेलल चलना चाहिए, क्योंकि उसके बाद समय उतना मिलता नहीं। आप गहराई से पढ़ाई करो, हर चीज़ को सूक्ष्मता से पढ़ो, तभी होगा, ठीक है।
दिव्यांश मेरी पूरी लाइब्रेरी है, मैं किस बुक का नाम बताऊं आपको? पूरी लाइब्रेरी है मेरी, तो कौन से बुक का नाम बताऊं आपको, है बहुत सारे बुक्स पढ़े हैं। चलिए, तो चुंबक रक्षक का पहले तो ये बत, पहले ये देखते हैं कि भाई उसको रक्षा का जरूरत क्यों पड़ता है। चुंबक को रक्षा का जरूरत इसलिए पड़ता है कि मान लो हमारे पास एक चुंबक है, ध्यान से सुनना, मान लो ये हमारी पृथ्वी है और हमारी पृथ्वी में हमने कहीं पर एक दंड चुंबक को रखा हुआ है। सुनो ध्यान से, मान लो हमने अपने पृथ्वी पर एक दंड चुंबक को रखा हुआ है। इस दंड चुंबक का ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, और पृथ्वी का भी नॉर्थ और साउथ पोल होता है। इस पर बाद में डिटेल डिस्कस करेंगे। तो पृथ्वी की भी बल रेखाएं होती हैं, चुंबक की भी बल रेखाएं होती हैं, और चुंबक चुंबक की बल रेखाएं पृथ्वी की बल रेखाओं के साथ में बल आरोपित करती है। क्यों? क्योंकि चुंबक अपना क्षेत्र बनाना चाहता है। ठीक है, हर कोई चाहता है अपना एरिया बनाना चाहता है कि नहीं, तो चुंबक अपना क्षेत्र बनाना चाहता है। ये चुंबक चाहता है भाई कि मेरे चारों ओर मेरा क्षेत्र बने, और इस क्षेत्र बनाने के लिए लगातार उसको पृथ्वी के बल रेखाओं को हटाने के लिए बल लगाना पड़ता है। उनको बोलता है हटो ये मेरा क्षेत्र है, हटो ये मेरा क्षेत्र है। तो जब आप बल लगाते रहोगे तो एनर्जी तो वेस्ट होगा आपका, फिर पृथ्वी के साथ तो आप लड़ नहीं पाओगे, पृथ्वी तो इतना बड़ा चुंबक है, परमानेंट मैग्नेट है। तो धीरे धीरे हमारा जो बार मैग्नेट है या कोई भी मैग्नेट है वो डीमैग्नेटाइज हो जाता है, मतलब उसकी चुंबकीय शक्ति क्या होती है, समाप्त हो जाती है या कम हो जाती है। इस प्रकार से धीरे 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 उसकी शक्ति क्षीण हो जाती है तो वो नष्ट हो जाता है। आपने देखा होगा कि हम लोग लैब में क्या है, या फिजिक्स के लैब में हम लोग चुंबक रखे रहते हैं और उस चुंबक को बहुत दिन तक अकेले कहीं छोड़ देते हैं, तो एक साल बाद देखते हैं तो उसकी चुंबकीय शक्ति पूरी समाप्त हो जाती है, वो सामान्य लोहे का टुकड़ा बन चुका रहता है। हालांकि हम उसको फिर चुंबक बना देते हैं, हमारे पास टेक्निक है, किसी दिन समझाएंगे आपको। तो इस कारण से चुंबक को नष्ट होने से बचाने के लिए जो सिस्टम बनाया गया उसको हम बोलते हैं चुंबक रक्षक। तो चले देखें इसको बनाया कैसे गया। देखो, मान लो अपने पास इस तरह से दो चुंबक हैं, एक दंड चुंबक ये है और दूसरा दंड चुंबक ये है। ये दोनों दंड चुंबक हैं अपने पास। अब ये दंड चुंबक को हमने क्या किया, इस पर कुछ हमने व्यवस्था बनाया। इसके दोनों सिरों को हम इस प्रकार से एक नर्म लोहे के पट्टी से अटैच कर दिया। ये थोड़ा सा छोटा बड़ा हो गया है, देख लेना, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
सुनना ध्यान से, यहां पर हम क्या किए, चुंबक था अपने पास, एक चुंबक का नॉर्थ पोल साउथ पोल और दूसरे चुंबक के उल्टा पोल को साउथ साउथ और नॉर्थ को ऐसा रखा। और यहाँ पर जो आप ब्लू कलर का देख रहे हो, इसके बाद फिर इसके बीच में क्या किया हमने, एक ऐसा पदार्थ इसके बीच में भर दिया जो नॉन मैग्नेटिक मटेरियल है। मान लो ये लकड़ी का है या प्लास्टिक का है, ये जो बीच में देख रहे हो आप, ये लकड़ी या प्लास्टिक का है। इस तरह से ये चुंबक रक्षा होगा। यहां पर ध्यान रखना, ये जो ब्लू कलर का हमने ऊपर और नीचे लगाया है ये नर्म लोहा है, मतलब सॉफ्ट आयरन। परीक्षा में यही पूछा जाता है कि चुंबक रक्षक नर्म लोहे का बनाते हैं क्यों, चुंबक रक्षक को नर्म लोहे का बनाया जाता है क्यों। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आया है, बोर्ड एग्जाम में। तो पहले तो मैं आपको बता दूं कि चुंबक रक्षक हुआ क्या। देखो, ये चुंबक अपनी शक्ति को नष्ट कर ले रहा था पृथ्वी के साथ बल आरोपित करके, लेकिन यहां पर कैसी व्यवस्था बना दी है, इसका जो इसका जो नॉर्थ बल रेखाएं हैं साउथ के तरफ, साउथ फिर नॉर्थ के तरफ, फिर नॉर्थ साउथ के तरफ, फिर साउथ नॉर्थ के तरफ, इस तरह से ये अंदर में ही घूमते रहता है। मैंने इसको मैं एक इस तरह से एग्जांपल देता हूं तो आप बहुत अच्छा समझोगे, इमीडिएट समझोगे, मेरे को मालूम है, इसको थोड़ा भूल जाओ थोड़ी देर के लिए। मान लो हमारे पास एक वाटर की टंकी है, पानी की टंकी है। मान लो मेरे पास ये वाटर टैंक है, ये इसमें मैं पानी भरा हुआ हूं और यहाँ पर मान लो यहाँ पर नल लगा के इसको ओपन कर दूं तो पानी गिर के ये क्या होगा, पानी का टंकी खाली हो जाएगा, पानी का टंकी खाली हो जाएगा। लेकिन मान लो मैं इसमें एक मोटर लगा के इस पानी को दोबारा इसी में भर दूं तो पानी का टंकी कभी खाली नहीं होगा। जो पानी में बाहर निकाला उसी को मोटर से फिर उसमें रिसाइकल कर दिया तो पानी का टंकी कभी खाली नहीं होगा। यही बात है, यहाँ पर यह मैग्नेट जब अकेले पड़ा था तो अपनी चुंबकीय शक्ति को पृथ्वी के साथ उसे नष्ट कर लिया, लेकिन यहाँ पर दो मैग्नेट क्या किए, ये इसको दिया फिर इसको दिया, आपस में गोल गोल घूम रहा है। अब इसको आप कितने साल तक रखे रहो, इसकी चुंबकीय शक्ति नष्ट नहीं होती, तो यह कहलाता है चुंबक रक्षक। अब सवाल ये उठता है कि चुंबक रक्षक नर्म लोहे का बनाते हैं क्यों, चुंबक रक्षक नर्म लोहे का बनाते हैं क्यों, ये परीक्षा में आपको पूछा जाएगा बोर्ड एग्जाम में। तो चुंबक रक्षक को नर्म लोहे का बनाने का कारण यह है कि नर्म लोहे की एक प्रॉपर्टी होती है, वो बहुत जल्दी चुंबकित हो जाता है और बहुत ही जल्दी विचुंबकित हो जाता है, मतलब चुंबकीय शक्ति को लौटा देता है वो।
ऐसा करने से क्या फायदा हुआ? मान लो हम नर्म लोहे की जगह वहां पर किसी दूसरे लोहे का यूज करते हैं तो जो रक्षा करने के लिए लगा था वही भक्षक हो जाता उसका। मतलब चुंबकीय प्रेरण के कारण खुद चुंबक बन जाता और उसको कमजोर कर देता, और जब उससे हटता तो बोलता कि गुड बाय, अब मैं चुंबक बन गया, चलो हटो बोलता। उससे ज्यादा शक्तिशाली चुंबक खुद बन जाता वो। लेकिन नर्म लोहा बेचारा ऐसा नहीं करता। वो क्या करता है, जब तक उसके साथ चिपके रहता है चुंबक बने रहता है, और जैसे उसको हटाओगे पूरी की पूरी चुंबकीय शक्ति को वापस दे के लौटता है, खुद चुंबक नहीं बनता। ये नर्म लोहे की विशेषता है। इस प्रकार से आंसर में आप क्या लिखोगे, चूंकि नर्म लोहा बहुत जल्दी चुंबकित होता है तथा बहुत जल्दी विचुंबकित भी हो जाता है, इसलिए चुंबक रक्षक हम नर्म लोहे का बनाते हैं। तो यहाँ पर हम इसके कारण में यही लिखेंगे कि नर्म लोहा, शॉर्टकट में लिख लेता हूं, बाद में आप अच्छे से लिख लेना, बाकी मेरे नोट्स में है। नर्म लोहा जल्दी चुंबकित, बहुत जल्दी चुंबकित तथा विचुंबकित, जल्दी ही विचुंबकित डीमैग्नेटाइज हो जाता है। Magnetize and demagnetize also very shortly, shortly magnetize and shortly demagnetize, बहुत जल्दी चुंबकित हो जाता है और बहुत जल्दी विचुंबकित हो जाता है, इसलिए क्या होता है, इसको नर्म लोहे का बनाया जाता है। तो यह है चुंबक रक्षक। ये कभी परीक्षा में आपको दो नंबर तीन नंबर का पूछा जा सकता है। तो ये आज का हमारा क्लास रहा मैग्नेट का बेसिक इंट्रोडक्शन। अगला क्लास हम स्टार्ट करेंगे बार मैग्नेट से हम पढ़ना शुरू करेंगे, क्योंकि हमारी पूरी पढ़ाई, हमारी फिजिक्स में मैग्नेट की पूरी पढ़ाई बार मैग्नेट पर, दंड चुंबक पर बेस्ड होता है। इंट्रोडक्शन ऑफ बार मैग्नेट, चलो कंसंट्रेट हो जाओ, फोकस हो जाओ मेरे टॉपिक पर। इंट्रोडक्शन ऑफ बार मैग्नेट का मतलब क्या हुआ? कुछ हेडिंग आपको अजीब सा लग रहा है, इंट्रोडक्शन ऑफ बार मैग्नेट। कोई आदमी अपना परिचय देता है, कोई आदमी अपना इंट्रोडक्शन देता है। यहां पर हम इंट्रोडक्शन करने वाले हैं बार मैग्नेट का। तो बार मैग्नेट का इंट्रोडक्शन का जरूरत क्या पड़ा है? बार मैग्नेट के इंट्रोडक्शन का हमको जरूरत क्या है? बार मैग्नेट के इंट्रोडक्शन का जरूरत इसलिए है क्योंकि पूरे चैप्टर में सिर्फ हमको बार मैग्नेट के बारे में पढ़ना है, मतलब दंड चुंबक के बारे में पढ़ना है। तो पहले दंड चुंबक अपना परिचय देगा, भाई मैं क्या हूं, कैसा हूं, मेरे अलग-अलग पार्ट के क्या-क्या नाम है, उसके फार्मूले क्या होते हैं, ये सारे चीज़ों को हमको सबसे पहले पढ़ना है। तो फिर हमको समझ में आएगा कि बार मैग्नेट से रिलेटेड टॉपिक हमको कैसे समझ में आना है। ठीक है, चलिए तो आप तैयार हो जाइए बार मैग्नेट का इंट्रोडक्शन जानने के लिए। इसको मैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक समझता हूँ इस चैप्टर का, क्योंकि एक स्टूडेंट जब तक बार मैग्नेट के बारे में बहुत अच्छे से नहीं समझेगा तब तक वह जान नहीं पाएगा कि मेरे को उसको कैसे पढ़ना है। ठीक है, चलिए तो क्या क्या होता है, यहाँ एक सिंबॉलिक बार मैग्नेट बना दूं मैं। बार मैग्नेट होता कैसे है भाई? ऐसा होता है, ऐसा होता है बार मैग्नेट, आप सबको पता है। ये मैंने बना दिया सपोज एक बार मैग्नेट। अब इसके क्या क्या पार्ट्स होते हैं, क्या क्या नाम होते हैं उनका, एक एक करके मैं एक्सप्लेन करते जा रहा हूं। सबसे पहले इसका होता है ध्रुव, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं पोल। पोल तो दंड चुंबक के दो ध्रुव होते हैं, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। पहला इसका जो टर्म है बार मैग्नेट का वो है इसके पोल, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। तो पोल होते क्या हैं? देखो हमारी एक बड़ी समस्या है कि हम शब्दों को जानते रहते हैं लेकिन उसका हम अर्थ नहीं जानते, इसीलिए कोई भी सब्जेक्ट हमको डिफिकल्ट लगता है। ध्रुव बोल रहे हैं, ध्रुव बोल रहे हैं, कोई हमको पूछे भाई ध्रुव किसको बोलते हैं, तो फिर अपन सोचना शुरू कर देते हैं कि अरे ध्रुव क्या होता है भाई, ध्रुव तो दिन भर बोल रहे हैं लेकिन ध्रुव होता क्या है। कोई बोलते ध्रुव क्या है तो समस्या आ जाती है, लेकिन ध्रुव ध्रुव अपन बोलते रहेंगे। इसी कारण से हमको चीज़ें समझ में नहीं आती और इसी कारण से सब्जेक्ट में मज़ा भी नहीं आता। तो इसलिए हर चीज़ को सूक्ष्मता से आपको डिस्कस करना है कि हमको जानना है भाई कि ध्रुव होता क्या है। तो क्या है पोल, देखो बार, अच्छा एक चीज़ ध्यान में रखना, अभी जो भी बात करूंगा वह सिर्फ बार मैग्नेट के लिए एप्लीकेबल है, बाकी के लिए हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, लेकिन बार मैग्नेट के लिए 100% एप्लीकेबल है। इसलिए जो कुछ भी बताऊंगा उसको आपको बार मैग्नेट के अकॉर्डिंग उसको अप्लाई करना है। ओके, चलिए, तो ध्रुव क्या होते हैं? चुंबक के दोनों किनारों पर, चुंबक के दोनों किनारों पर ये दो बिंदु होते हैं। ये, ये दो बिंदु मैंने बना दिया, ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है। अब यहाँ पर आपके दिमाग में एक बात आनी चाहिए कि सर ने दोनों बिंदु एकदम किनारे पर नहीं बना के थोड़ा अंदर बनाया हुआ है। हाँ, तो ध्यान रखना, ध्रुव चुंबक के एकदम किनारे पर नहीं होता, किनारे से थोड़ा अंदर होता है, किनारे से थोड़ा अंदर होता है। वो इसलिए होता है क्योंकि एक नॉर्थ है एक साउथ है, तो दोनों एक दूसरे को खींचते हैं और खींचने के कारण वो चुंबक के एकदम किनारे पर ना रह के थोड़ा अंदर की ओर आ जाते हैं, वो ध्रुव पॉइंट होता है। तो ध्रुव होता क्या है? ध्रुव वह बिंदु होता है जहां पर चुंबक के आकर्षण या प्रतिकर्षण करने की शक्ति सर्वाधिक होती है।
मतलब जिस पॉइंट पर वह मैक्सिमम अट्रैक्ट कर सकता है या मैक्सिमम रिपल कर सकता है, सबसे ज्यादा जहां अट्रैक्ट करने का और सबसे ज्यादा रिपल करने का, सबसे ज्यादा आकर्षित करने का या सबसे ज्यादा प्रतिकर्षित करने का जिस बिंदु पर क्षमता होती है उस बिंदु को क्या कहा जाता है, पोल कहा जाता है। ठीक है, तो ये दो पोल हैं इसके, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, और ये थोड़ा अंदर दबे होते हैं, मैंने बता दिया क्यों। इसके बाद दूसरा टर्म जो आपको समझना है इस चैप्टर पर वो क्या है, ध्रुव के बाद अपने को समझना है ध्रुव प्राबल्य। ध्रुव प्राबल्य इंग्लिश में बोलते हैं पोल स्ट्रेंथ, पोल स्ट्रेंथ, और इसको हम प्रदर्शित करते हैं, इसको प्रदर्शित करते हैं स्मॉल एम से, कैपिटल नहीं, स्मॉल माने स्मॉल। अब आप ऐसा मत समझ लेना तो एम तो एम है सर, चलो कैपिटल से कर देते हैं तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा, अर्थ बदल जाएगा। तो ध्रुव प्राबल्य को हम स्मॉल एम से प्रदर्शित करते हैं, और ये जो स्मॉल एम है ध्रुव प्राबल्य का संकेत है, परिभाषा का है इसकी, ध्रुवों के आकर्षण या प्रतिकर्षण करने की क्षमता। प्राबल्य का मतलब ही होता है प्रबलता, स्ट्रेंथ, उसका पावर, उसका ताकत, कि जितने ताकत से वो, जितना फोर्स से वो अट्रैक्ट कर सकता है या जितने फोर्स से वो रिपल कर सकता है, प्रतिकर्षित कर सकता है, उसको हम क्या कहते हैं, उसका ध्रुव प्राबल्य कहते हैं, और उसको हम प्रदर्शित करते हैं स्मॉल एम से। इन चीजों पर आगे और भी डिस्कस करते जाएंगे समय और जरूरत के हिसाब से। तीसरा जो इसका पार्ट होता है वो है चुंबकीय आघूर्ण। चुंबकीय आघूर्ण इंग्लिश में बोलते हैं मैग्नेटिक मोमेंट। मैग्नेटिक मोमेंट, और मैग्नेटिक मोमेंट को हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एम से। मैग्नेटिक मोमेंट को हम कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं, और कैपिटल एम इक्वल टू होता है ध्रुव प्राबल्य। अच्छा एक मिनट, इसके पहले मेरे को एक और कॉन्सेप्ट को आपको क्लियर करना था। लाइन से पढ़ाऊं तो ज़्यादा अच्छा है, सीक्वेंस सही रहे तो समझ में भी अच्छा आता है। तीसरा पॉइंट हम पढ़ लेते हैं, प्रभावकारी लंबाई या प्रभावी लंबाई भी कहते हैं। प्रभावकारी लंबाई इंग्लिश में इसको कहेंगे इफेक्टिव लेंथ। इफेक्टिव लेंथ, इसको हम प्रभावकारी लंबाई कहते हैं और प्रभावकारी लंबाई को हम रिप्रेजेंट करते हैं टू एल से, टू स्मॉल एल। ये इसकी प्रभावकारी लंबाई एल से भी कर देते हैं, लेकिन जनरली हम टू एल से करते हैं। टू एल के पीछे कारण क्या है मैं भी आपको थोड़ी देर बाद समझाऊंगा। और ये प्रभावकारी लंबाई होता क्या है, तो प्रभावकारी लंबाई एक्चुअल में क्या है, दोनों ध्रुवों के बीच की दूरी, ये distance between north pole and south pole. North pole और साउथ पोल के बीच की जो दूरी होती है उसको हम क्या कहते हैं, ध्रुव, अ, प्रभावकारी लंबाई कहते हैं। कभी-कभी स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है, वो समझता है कि पूरे चुंबक की लंबाई को प्रभावकारी लंबाई कहते हैं। तो भाई ध्यान रखना, पूरे चुंबक की लंबाई प्रभावकारी लंबाई नहीं होती। प्रभावकारी लंबाई दोनों ध्रुवों के बीच की दूरी होती है। और मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया कि दोनों ध्रुव चुंबक से थोड़ा अंदर की ओर होते हैं, चुंबक से थोड़ा अंदर की ओर खींचे हुए रहते हैं। और कारण भी मैंने बता दिया, क्योंकि वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो चुंबक की पूरी लंबाई नहीं होती, वो वास्तव में प्रभावकारी लंबाई दोनों ध्रुवों के बीच की दूरी होती है। इसको टू एल से प्रदर्शित करते हैं। इसके बाद मैं चौथा कॉन्सेप्ट आपको जो बता रहा था, जो मैंने अभी लिखा था, वो क्या है, चुंबकीय आघूर्ण। चुंबकीय आघूर्ण, मैग्नेटिक मोमेंट, मैग्नेटिक मोमेंट। और चुंबकीय आघूर्ण को हम प्रदर्शित करते हैं कैपिटल एम से, और कैपिटल एम इक्वल टू होता है small M into two L, बराबर हम लिख सकते हैं टू एम एल। ये सब टर्म नहीं भूलना, नहीं तो आगे कुछ भी समझ में नहीं आएगा। इसी पर आपकी पूरी पढ़ाई बेस्ड है, इसलिए ये सब आपको नहीं भूलना है। क्लियर? तो चुंबकीय आघूर्ण का मतलब क्या हुआ? चुंबकीय आघूर्ण मतलब होता है जो चुंबक का ध्रुव प्राबल्य है, और चुंबक के ध्रुव प्राबल्य में जो उसकी प्रभावकारी लंबाई का जब हम गुणा कर देते हैं, तो चुंबक के ध्रुव प्राबल्य में प्रभावकारी लंबाई का गुणा करने पर जो आता है वह चुंबकीय आघूर्ण कहलाता है। इस प्रकार से कैपिटल एम बराबर होता है टू एम एल। तो यह है ध्रुव, ध्रुव प्राबल्य, प्रभावकारी लंबाई और चुंबकीय आघूर्ण। ये चार टर्म में कोई प्रॉब्लम किसी को? पढ़ लो भाई, अभी यही टाइम है पढ़ने का, बाद में पछताना पड़ेगा। सही समय में मेहनत कर लो, बाद में पछताना पड़ेगा, बाद में पछताने के सिवाय कुछ नहीं रहेगा। इसलिए पढ़ने के समय में पढ़ लो। हम आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं, तो आप भी कुछ मेहनत कर लो।
ठीक है, चलिए, तो ये हमने फोर पॉइंट्स मैं देखो मैं कमेंट्स पर ज़्यादा ध्यान दे के अपना क्लास डिस्टर्ब नहीं करता, लेकिन आप ऐसा मत समझना कि कमेंट्स पर मेरा ध्यान नहीं रहता। कमेंट्स पर ध्यान देना और उस पर डिस्कस करना दोनों अलग-अलग मैटर है। तो कभी आप ऐसा मत समझना कि सर कमेंट्स पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, मेरा बराबर ध्यान रहता है, एक झलक मैं ऐसा देखता ही रहता हूँ, लेकिन हर बार उस पर मैं अपना कोई ओपिनियन नहीं देता, मैं उस पर डिस्कस नहीं करता, क्लास डिस्टर्ब होगा। लेकिन कभी-कभी ज़रूरी महसूस करता हूँ तो मैं बोलता हूँ, आपके लाइफ का सबसे इंपॉर्टेंट क्लास है ये, और टाइम वेस्ट बिल्कुल मत करो, क्योंकि बाद में रिजल्ट के बाद आपको खुद समझ में आ जाता है कि मुझे क्या करना था, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट समय हमारा बीत चुका रहता है, हमारा इंपॉर्टेंट समय वेस्ट हो चुका रहता है और फिर वो वापस नहीं आता। इसलिए समय रहते आप मेहनत करना शुरू कर दो, समझ गए? चल रहा हूँ मिथिलेश, चल रहा हूँ, क्या करोगे, पढ़ने के लिए बोलना भी पड़ता है, पढ़ने के लिए बोलना भी पड़ता है। एक टीचर की नैतिक जिम्मेदारी भी है। मैं अपने क्लास को कभी सिर्फ ऑनलाइन क्लास नहीं समझता, इसको मैं कंप्लीट ऑफलाइन क्लास की समझ, तरह समझता हूँ। मतलब मेरा अपने स्टूडेंट से उसी तरह अटैचमेंट होता है यूट्यूब के क्लास में जैसे ऑफलाइन क्लास में होता है। भले आप मेरे सामने फिजिकली प्रेजेंट नहीं होते हो, लेकिन मैं उन चीज़ों को महसूस करता हूँ कि आप हो, आप हो मेरे सामने, ऐसा मैं महसूस करता हूँ। ये चीज़ आपको भी करना चाहिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट में हम पढ़ते हैं, गुलाम का नियम आ गया क्या? चलो न्यू स्लाइड ऐड करना है। इसमें फिफ्थ नंबर का पॉइंट, अभी तो बहुत कुछ पढ़ना है। फिफ्थ नंबर के पॉइंट में हम यहाँ पर देखते हैं उदासीन बिंदु। फिफ्थ नंबर का पॉइंट है हमारा उदासीन बिंदु, मतलब न्यूट्रल पॉइंट। न्यूट्रल पॉइंट क्या होता है, देखो नाम से स्पष्ट है। न्यूट्रल पॉइंट का मतलब जहां पर कोई चुंबकीय शक्ति नहीं होती। तो बार मैग्नेट के ठीक मध्य में, बार मैग्नेट के ठीक मध्य में एक ऐसा बिंदु होता है, ये ओ जो लिख रहा हूं मैं, जहां पर कोई चुंबकीय शक्ति नहीं होती, मतलब यहां पर चुंबकीय शक्ति शून्य होता है। इसे हम क्या कहते हैं, न्यूट्रल पॉइंट कहते हैं। और वास्तव में न्यूट्रल पॉइंट से नॉर्थ पोल की लंबाई एल और न्यूट्रल पॉइंट से साउथ पोल की लंबाई भी एल होता है, इसलिए हम पूरी प्रभावकारी लंबाई को क्या कहते हैं, टू एल कहते हैं। इसीलिए टू एल से संकेत दिया गया ताकि आधा को एल कह सकें, आधा को एल कह सकें। यदि हम प्रभावकारी लंबाई को एल से प्रदर्शित कर दें तो आधा को एल बाई टू और नेक्स्ट हाफ को एल बाई टू कहना पड़ता, और दोनों को L by two L by कहने से फिर एल अपान टू करने से थोड़ा सा कैलकुलेशन में प्रॉब्लम होता है, ठीक है, इसलिए उसको टू एल किया कहा गया। तो ये न्यूट्रल पॉइंट कहलाता है। ओ समझ में आ गया, यह है न्यूट्रल पॉइंट। इसके बाद हम देखते हैं चुंबक का अक्ष, चुंबक का अक्ष, axis of magnet, axis of magnet. चुंबक का अक्ष क्या होता है ये बात अपने को समझना है। तो चुंबक का अक्ष क्या है? नॉर्थ पोल और साउथ पोल को मिलाने वाली रेखा। चुंबक के नॉर्थ पोल और साउथ पोल को मिलाने वाली जो रेखा होती है ये, इसको चुंबक का अक्ष कहते हैं। ये जो डॉटेड लाइन से येलो कलर का मैंने बनाया, ये चुंबक का अक्ष कहलाता है। तो चुंबक अक्ष का क्या परिभाषा हुआ? चुंबक के उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली जो सीधी रेखा जाती है उसको हम चुंबक का अक्ष कहते हैं। ठीक है, ध्यान रखना, यह अक्ष कहलाता है, एक्सिस, ये चुंबक का एक्सिस कहलाता है। फिर हम देखें इसका न्यूट्रल एक्सिस। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा न्यूट्रल एक्सिस, उदासीन अक्ष। उदासीन अक्ष, इसको बोलते हैं न्यूट्रल एक्सिस। तो चुंबक का न्यूट्रल एक्सिस क्या होता है भाई? नाम से स्पष्ट है कि जो उदासीन अक्ष से जो रेखा जाती है, देखो इसको मैं ब्लू कलर से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ये उदासीन अक्ष से जाने वाली रेखा, लेकिन इसकी एक खासियत है कि न्यूट्रल पॉइंट से जाने वाली रेखा, सॉरी उदासीन बिंदु से होकर जाने वाली जो रेखा है उसको हम उदासीन अक्ष कहते हैं, लेकिन उसकी खासियत यह है कि उसको अक्ष के साथ लंबवत होना चाहिए, अक्ष के साथ में लंबवत हो। यदि अक्ष के साथ लंबवत नहीं होगा तो क्या होगा, वह उदासीन अक्ष नहीं कहलाएगा, क्योंकि उस बिंदु से तो हजारों रेखाएं खींची जा सकती हैं, एक बिंदु से अनंत रेखाएं खींची जा सकती हैं, तो सबके सब अक्ष थोड़ी होंगे। तो उदासीन बिंदु से होकर जाने वाली वह रेखा जो अक्ष के लंबवत हो उसे हम क्या कहते हैं, उदासीन अक्ष कहते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान में रखना, ये उसका उदासीन अक्ष कहलाता है। टर्मिनोलॉजी पर कमांड जरूरी है भाई। किसी भी सब्जेक्ट के कठिन लगने का सबसे बड़ा कारण होता है कि उस सब्जेक्ट में जो टेक्निकल वर्ड्स यूज किए जाते हैं वो हम ढंग से समझे नहीं रहते। जब भाषा ही समझ में नहीं आएगा तो आगे कहानी कहाँ समझ में आएगा। सपोज आप कोई स्टोरी पढ़ रहे हो और उस स्टोरी में जिस भाषा का उपयोग किया गया है वो भाषा आपको समझ में नहीं आता तो कहानी कैसे समझ में आएगा।
तो फिजिक्स जैसे सब्जेक्ट में यदि आप टर्मिनोलॉजी को ना समझो कि क्या अक्ष है, क्या उदासीन अक्ष है, क्या उदासीन बिंदु है, क्या प्रभावकारी लंबाई है, क्या ध्रुव प्राबल्य है, क्या चुंबकीय आघूर्ण है, तो आप सब्जेक्ट को कैसे समझोगे। इसीलिए किसी भी चैप्टर पर टर्मिनोलॉजी का पहला कमांड जरूरी होता है, तभी हमको चैप्टर समझ में आता है। उसी पर हम अभी काम कर रहे हैं। और आठवां नंबर का और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है जो कहलाता है चुंबकीय यामोत्तर। चुंबकीय यामोत्तर, चुंबकीय यामोत्तर यह है मैग्नेटिक मेरिडियन, मैग्नेटिक मेरिडियन, चुंबकीय यामोत्तर मैग्नेटिक मेरिडियन, ये क्या कहलाता है देखो। तो चुंबकीय यामोत्तर का मतलब क्या होता है, ये चुंबक का नॉर्थ पोल और साउथ पोल, चुंबक का नॉर्थ पोल और साउथ पोल जो होता है, जो अक्ष होता है, उस अक्ष से होकर जाने वाला एक सतह, एक तल, उसे हम क्या कहते हैं, चुंबकीय यामोत्तर कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको चित्र में ग्रीन कलर से इसको मैं रिप्रेजेंट करके ये आपको बता रहा हूँ। इस तरह का, इस तरह का एक प्लेन होता है, ये, ये एक प्लेन है, ये, ये देखो एक प्लेन आप देख रहे हो जो कहाँ से गया है, उसके चुंबकीय अक्ष से गया है। तो चुंबकीय अक्ष से होकर जाने वाला, चुंबकीय अक्ष से होकर जाने वाला जो एक सतह होता है, एक समतल होता है, उस चुंबकीय अक्ष से होकर जाने वाले सतह को हम क्या कहते हैं, चुंबकीय यामोत्तर कहते हैं। ये यहाँ पर लिख भी देता हूं मैं, ये कहलाता है चुंबकीय यामोत्तर, ये कहलाता है चुंबकीय यामोत्तर। कोई प्रॉब्लम यहां तक किसी को? तो ये है हमारे पूरे टर्मिनोलॉजी, इसमें से कोई टर्म आपको समझ में नहीं आया होगा। चलिए अब एक टॉपिक मैं आपको पढ़ाता हूं, उसके बाद हम कूलाम का नियम पढ़ेंगे, और ये टॉपिक है विद्युत तथा चुंबक की तुलना। विद्युत तथा चुंबक की तुलना, ये जो टॉपिक मैं बता रहा हूं वो ये है कि मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करूंगा कि इलेक्ट्रिसिटी में जो चीज़ें हमने पढ़ी, इलेक्ट्रिसिटी में जो चीज़ें हमने पढ़ी उसको हम मैग्नेटिज्म में जब पढ़ेंगे तो उसका किस तरह से रूपांतरण हो जाएगा, ये मैं आपको यहाँ पर एक चार्ट में बता रहा हूँ। तो इसको ध्यान से समझना, चार्ट फॉर्म में बता देता हूँ मैं इसको।
यहां पर मैं एक चार्ट बना रहा हूं। इस चार्ट में मैं लेफ्ट साइड लिख रहा हूं इलेक्ट्रिसिटी, विद्युत। हमने विद्युत में जो पढ़ा और वो चीज चुंबक में क्या हो जाएगा, ये मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर रहा हूं। और इस चार्ट को कंपेयर करने के बाद आप बहुत से टॉपिक को अपने आप कन्वर्ट करके पढ़ सकते हैं। हालांकि मैं आपको सब पढ़ाऊंगा, लेकिन इससे आपको हेल्प मिलेगा। देखो, विद्युत में जो आप पढ़ते थे आवेश, जो आप पढ़ते थे आवेश जिसको Q से प्रदर्शित करते थे, वही चीज चुंबक में हो जाएगा ध्रुव, जिसको आप M से प्रदर्शित करोगे। माने कौन किसका जगह लेगा ये मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। दूसरा, यहां पर आप पढ़ते थे विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण जिसको P से प्रदर्शित करते थे, और वो होता था टू क्यू एल। यहां पर उसका जगह ले लेगा चुंबकीय आघूर्ण, उसका जगह ले लेगा चुंबकीय आघूर्ण, और वो होगा capital M equal to two M L. अभी मैंने आपको पढ़ाया, उसका जगह ए ले लेगा। तीसरा पॉइंट जो आपको कंपेयर करना है वो ये है, यहां पर आपने पढ़ा जो कूलाम के नियम का नियतांक, कूलाम का नियम ही लिख देता हूं मैं। यहां पर आप कूलाम का नियम पढ़े, F equal one upon four pi epsilon naught Q one into Q two upon R square पढ़े, और यहां पर जो कूलाम का नियम पढ़ोगे आप उसी वैज्ञानिक का, यहां पर जो आप कूलाम का नियम पढ़ोगे वो नियम हो जाएगा F equal mu naught upon four pi M one into M two upon R square या डी स्क्वायर। जहां पर आप पढ़े one upon four pi epsilon naught का value nine into ten to the power nine, और यहाँ पर आप पढ़ोगे mu naught upon four pi का value ten to the power minus seven, ये पढ़ोगे। क्लियर? इसके बाद आपको मालूम है कि यहाँ पर हमने एकांक धन आवेश को परीक्षण आवेश लिख देता हूं। परीक्षण आवेश किसको कहा हमने?
परीक्षण आवेश, परीक्षण आवेश किसका नाम दिया? परीक्षण आवेश हमने कहा एकांक धन आवेश को। आपका रिवीजन भी हो रहा है विद्युत का। एकांक धन आवेश को हमने परीक्षण आवेश कहा, एकांक धन आवेश को परीक्षण आवेश कहा। और इस प्रकार से यहां पर देखो एकांक मतलब परीक्षण ध्रुव, यहां पर क्या बन जाएगा? परीक्षण ध्रुव। और परीक्षण ध्रुव हम किसको कहेंगे? एकांक उत्तरी ध्रुव को, एकांक उत्तरी ध्रुव को। क्लियर? ये तुलना है, इतना पॉइंट लिखो, फिर नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको बाकी तुलना को बताता हूं। हाँ, नॉर्थ पोल को एज्यूम करना कन्वेंशन है अश्लेषा, बिल्कुल ये कन्वेंशन है। जैसे यहाँ पर ये कन्वेंशन है वैसे ये भी यहाँ पर कन्वेंशन है, ठीक है। ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चार्ट प्रॉपरली आपको कंपेयर करके बताएगा कि कौन क्या होने वाला है। जो स्टूडेंट इस चार्ट को प्रॉपर प्रिपेयर कर लेता है वो इलेक्ट्रिसिटी को अपने आप मैग्नेटिज्म में कन्वर्ट कर लेता है। इसलिए मैं आपको ये तुलनात्मक रूप से बता रहा हूं। कितने पॉइंट पर मैंने आपको कंपेयर बता दिया? फोर पॉइंट पर। फिफ्थ नंबर के पॉइंट पर हम देखते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जिसको हम बोलते हैं इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, और इसका वैल्यू होता है E equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square. यह कहलाता है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। और यहां पर आप पढ़ोगे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, intensity of magnetic field, intensity of magnetic field, इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे बी से, और बी इक्वल टू हो जाएगा mu naught upon four pi M upon R square, ये हो जाएगा। क्लियर?
ये है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। इसके बाद देखो इसमें जो अक्षीय स्थिति का फार्मूला होता है, एक्सियल पोजीशन, तो एक्सियल पोजीशन में आपने इंटेंसिटी देखा E equal to one upon four pi epsilon naught two P R, two P R upon R square plus A square का होल पावर थ्री बाई टू, ये आपने देखा नहीं, क्या यही फार्मूला होता है ना। और यहाँ पर हो जाएगा, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, B equal mu naught upon four pi, mu naught upon four pi two M R upon R square plus A square का होल पावर थ्री बाई टू। निरक्षीय स्थिति E equal one upon four pi epsilon naught two P upon R square plus A square का होल पावर थ्री बाई टू, जो मैंने पहले लिखा था। और यहाँ पर हो जाएगा B equal mu naught upon four pi two P upon R square plus A square का होल पावर थ्री बाई टू। सही है, हो गया। और लास्ट फार्मूला है एनी पोजीशन, एनी पोजीशन ही लिख दिया मैं, कोई भी स्थिति। E इक्वल टू होता है one upon four pi epsilon naught P upon R cube root of three cos square theta plus one. तो B इक्वल टू हो जाएगा mu naught upon four pi, ये P नहीं ना, सॉरी M, यहाँ संकेत में थोड़ा गड़बड़ी कर दिया, इसके धोखे में लिख दिया। यहाँ P कहाँ से आएगा ना, सब M हो गए, कैपिटल M, तो M upon R cube root of three cos square theta plus one. सही है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं किसी फार्मूला में, बताओ आप। तो इतना कंपैरिजन को आप याद रखना, इतना कंपैरिजन जब याद रखोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इलेक्ट्रिसिटी को मैग्नेट बनाने में। किसी फार्मूला में कोई मिस्टेक हो तो बताओ।
सही है सब? इलेक्ट्रिसिटी का फार्मूला तो याद होगा आप लोग को, इलेक्ट्रिसिटी का फार्मूला तो याद होगा ना? अब सही है, E equal to one upon four pi epsilon naught P upon R square plus A square का होल पावर थ्री बाई टू, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जो आपने कंपैरिजन किया है, इसी कंपैरिजन पर पूरा चैप्टर चलेगा। सुनो एक बार ध्यान से। यहाँ पर पहले चार्ट में जो अभी कूलाम का नियम हम पढ़ेंगे, तो कूलाम का नियम, यही कूलाम के नियम को हम यहाँ पर डिराइव करेंगे। इसके बाद कूलाम के नियम के बाद हमको करना क्या है सुनो, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पढ़ना है, अक्षीय स्थिति पढ़ना है, निरक्षीय स्थिति पढ़ना है, एनी पोजीशन पढ़ना है। तो सब में ये फार्मूला डिराइव होगा, सब में ये राइट साइड वाला फार्मूला डिराइव होगा, ठीक है। कुछ फार्मूले का और चार्ट में आपको बता ही दे, देता हूं ताकि आपको पूरा का पूरा कंपैरिजन हो जाए। यहाँ पर कुछ पॉइंट्स और मैं बता देता हूं, सब ही हो जाए। एट पॉइंट तो हो गया। नाइन नंबर में आप बल आघूर्ण, द्विध्रुव पर बल आघूर्ण जो पढ़े हो आप, टार्क, वो टार्क टाई इक्वल टू क्या होता है, पी ई साइन थीटा, ये होता है। और यहां पर टार्क क्या हो जाएगा, टार्क टी इक्वल टू यहां पर हो जाएगा एम बी साइन थीटा, ये हो जाएगा। इसके बाद इसमें आपने पढ़ा है किया गया कार्य, तो किया गया कार्य का फार्मूला W इक्वल टू हमने क्या पढ़ा, P E cos theta one minus cos theta two, ये पढ़ा। तो यहां पर क्या हो जाएगा, ये work equal M B cos theta one minus cos theta two, ये होगा। और इलेवन नंबर का फार्मूला होगा पोटेंशियल एनर्जी, तो पोटेंशियल एनर्जी हमने पढ़ा minus P E cos theta, और यहां पर जो पोटेंशियल एनर्जी होगा पी ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, minus M B cos theta. ये सब लिखा दिया मैंने।
हो गया। तो इतना आप करो, कल कूलाम के नियम को अपन डिराइव करेंगे। आज हमने कूलाम के नियम को आपको कंपेरेटिव बता दिया। अब कल से हमारा जो क्लास है यहाँ से स्टार्ट होगा, कूलाम का नियम, फिर परीक्षण ध्रुव, इसके बाद चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, फिर अक्षीय स्थिति, फिर निरक्षीय स्थिति, फिर एनी पोजीशन, फिर बल आघूर्ण, फिर कार्य और ये। तो मैं पढ़ाने से पहले आपको पूरा उसका चार्ट दे दिया और इसी पर हमारा पूरा क्लास चलेगा। चलिए, तो सबसे पहले हम लिखें कि कूलाम का नियम का स्टेटमेंट क्या है, उसका कथन क्या है। कथन मतलब स्टेटमेंट, माने कूलाम ने क्या कहा। थोड़ा सा नॉमिनल डिफरेंस है दोनों में। जैसे हम विद्युत में जानते हैं कि दो आवेशों के मध्य लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का मान, ऐसा विद्युत में कूलाम ने बताया। तो चुंबक में उन्होंने क्या बताया? चुंबक में उन्होंने बताया कि मान लो अपने पास दो ध्रुव हैं। आप यहाँ पर इमेजिन करो कि यहाँ पर दो ध्रुव हैं। सपोज एक पोल ये है और दूसरा पोल ये है, ये दोनों मान लो किसी चुंबक के ध्रुव हैं, किसी चुंबक के दो ध्रुव हैं। इसका ध्रुव प्राबल्य पोल स्ट्रेंथ एम वन है और इसका पोल स्ट्रेंथ एम टू है। ये सब संकेत मैं आपको प्रीवियस क्लास में समझा चुका हूँ। और इनके बीच का डिस्टेंस, सपोज इनके बीच का डिस्टेंस आर है, डी है, कुछ भी ले सकते हो। मान लो हमने यहाँ पर डी डिस्टेंस ले लिया, हमने इलेक्ट्रिसिटी में आर लिया है तो यहाँ पर डी ले लेते हैं, ठीक है। तो दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है, मान लो डी है, और इनके बीच में लगने वाला जो फोर्स है वो एफ है। इनके बीच में लगने वाला अट्रैक्शन या रिपल्सन फोर्स, आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का मान एफ है। तो कूलाम ने विद्युत की तरह ही बताया कि इनके बीच में लगने वाला जो फोर्स है ये दोनों के ध्रुव प्राबल्य के गुणनफल के समानुपाती, ये इन्होंने पहला स्टेटमेंट दिया। और इनकी बीच की दूरी के वर्ग के डी स्क्वायर, इनकी बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ये इन्होंने दूसरा स्टेटमेंट दिया। ओके, इस तरह से आप देखो ये कूलाम के व्युत्क्रम वर्ग के नियम का कथन है। मतलब किन्हीं दो ध्रुवों के बीच लगने वाला, चुंबक के दो ध्रुव होते हैं तो दोनों ध्रुवों के बीच में लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का मान, आकर्षण कब, जब दोनों विपरीत ध्रुव होंगे, एक नॉर्थ एक साउथ होगा तो आकर्षण होगा, और दोनों जब समान ध्रुव हो जाएंगे तो उनके बीच प्रतिकर्षण होगा। इसलिए हम कहते हैं आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का मान। तो दो ध्रुवों के मध्य लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का मान उन दोनों के ध्रुव प्राबल्य के गुणनफल के समानुपाती, ये टू होगा ना, ध्रुव प्राबल्य के गुणनफल के समानुपाती और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इस प्रकार से यदि फर्स्ट और सेकंड को हम मिक्स कर दें, मिला दें, तो क्या हो जाएगा, इसलिए एक तथा दो से, यदि एक और दो को हम कंबाइन कर दें तो यहाँ पर मिलेगा हमको F proportional to M one into M two upon D square, ये निकलेगा। आगे इसको हम सॉल्व करें तो आगे सॉल्व करने के लिए हमको एक समानुपातिक नियतांक का गुणा करना पड़ेगा। सपोज वो k है तो हो जाएगा k into M one into M two upon D square, ये हो जाएगा k यहाँ पर एक कांस्टेंट है। इस तरह से कूलाम का नियम हुआ। बाद में कूलाम ने अपने इस नियम को अलग अलग माध्यम के लिए एक्सप्लेन किया। तो सबसे पहले तो उन्होंने सीजीएस सिस्टम में सीजीएस सिस्टम में सेंटीमीटर ग्राम सेकंड पद्धति सब आप इलेवंथ में पढ़े हो, तो सीजीएस में उन्होंने बोला कि भाई मेरा जो कांस्टेंट है उसका वैल्यू वन होगा। ये जो कांस्टेंट मैंने यूज़ किया अपने फार्मूला में उसका मान एक होगा, उन्होंने बताया। तो इस के के मान को यदि हम यहाँ पर वन पुट कर दें तो वन पुट करने पर ये फार्मूला हो जाएगा F equal to M one into M two और अपान डी स्क्वायर, यह भी फार्मूला होता है। और इस समय इसका यूनिट डाइन हो जाएगा क्योंकि यह सीजीएस सिस्टम में है, क्योंकि यह सीजीएस सिस्टम में है तो सीजीएस सिस्टम में होने के कारण इसका यूनिट डाइन हो जाएगा। तो कभी हम सीजीएस सिस्टम में यूज़ करें, हालांकि सीजीएस सिस्टम अब यूज़ नहीं किया जाता है, लेकिन फार्मूला आपको जानना जरूरी है। तो ये कूलाम ने बताया कि सीजीएस सिस्टम में फार्मूला इतना होगा। लेकिन यदि हम इसको अब एमकेएस सिस्टम में देखें, यदि हम देखें एमकेएस सिस्टम में या एसआई यूनिट, मतलब एक ही है एमकेएस सिस्टम में, तो उन्होंने बोला एमकेएस सिस्टम में जो जो कांस्टेंट होगा के, इसका जो वैल्यू होगा वह mu naught into mu R के बराबर होगा, mu naught into mu R के बराबर होगा। इस प्रकार से देखो इसका जो वैल्यू है, एक बार तो हम इसको बाद में इसको और एक्सप्लेन करेंगे, म्यू अपान फोर पाई के बराबर होगा। उन्होंने बताया कि एम के सिस्टम में के का value mu upon four pi के बराबर होगा। लेकिन आगे उन्होंने एक्सप्लेन किया कि यहाँ पर म्यू का जो वैल्यू है वह mu naught into mu R के बराबर होता है। यहाँ पर म्यू क्या है, चुंबकशीलता है। यहाँ पर म्यू उस माध्यम का चुंबकशीलता है, मैग्नेटिक परमिबिलिटी, हिंदी में बोलते हैं चुंबकशीलता, मैग्नेटिक परमिबिलिटी ये है। अब यहाँ पर म्यू क्या है, चुंबकशीलता है, और ये mu naught into mu R के बराबर होता है। तो म्यू नाट और म्यू आर क्या होता है, म्यू नाट वायु या निर्वात की चुंबकशीलता है, और म्यू आर क्या है, किसी रिलेटिव मीडियम, मतलब किसी तुलनात्मक माध्यम जो होता है, रिलेटिव मीडियम होता है, उसकी चुंबकशीलता है। ये कूलाम ने बताया। लेकिन आगे यदि हम इस फार्मूला को वायु या निर्वात के लिए लिखें, देखो यहीं पर एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा अलग होता है चुंबक से, वहां पर सीधा हम वायु या निर्वात के लिए लेते हैं। तो वायु या निर्वात के लिए यदि हम इसको वायु या निर्वात के लिए अप्लाई करें तो वायु या निर्वात का जो म्यू आर का वैल्यू होता है, रिलेटिव जो मैग्नेटिक परमिटिविटी होता है म्यू आर, उसका वैल्यू वन होता है। इस प्रकार से यदि हम म्यू आर के वैल्यू को वन ले लें तो देयरफॉर ये जो हमारा म्यू है वह म्यू नाट के बराबर हो जाएगा। और इस प्रकार से यहाँ पर उसके वैल्यू को पुट कर दें तो देयरफॉर के इक्वल टू हो जाएगा म्यू नाट अपान फोर पाई। और एक बहुत महत्वपूर्ण बात, इसका आंकिक मान उन्होंने दस की घात ऋण सात बताया। ये सब प्रयोगों के द्वारा प्रयोग करके कूलाम ने बताया कि वायु या निर्वात में जो कांस्टेंट है वह mu naught upon four pi होगा और उसका मान दस की घात ऋण सात के बराबर होगा। इस तरह से फाइनली हम इस के के वैल्यू को, यदि हम इस के के वैल्यू को कूलाम के नियम में पुटअप कर दें तो कूलाम के नियम में पुटअप करने पर वह फार्मूला किस प्रकार से हो जाएगा। देयरफॉर फाइनली हम कूलाम के नियम को लिख सकते हैं F equal to mu naught upon four pi M one into M two upon D square, या इसको क्या लिखा जा सकता है, F equal to ten to the power minus seven M one into M two upon D square. अब इसके मात्रा को हम लिखेंगे न्यूटन। अब इसका मात्रा क्या हो गया, न्यूटन। तो ये है इनके बीच में लगने वाला बल, ये इनके बीच में लगने वाला बल का मान है। तो F equal to ten to the power minus seven M one into M two upon D square होता है। ये है दो ध्रुवों के मध्य लगने वाला बल का मान। अब यहाँ पर देखो, ये फाइनल कूलाम का नियम है, ये फाइनली कूलाम का नियम है, लेकिन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि कूलाम के नियम की सहायता से एकांक ध्रुव की परिभाषा लिखो। ये मैंने आपको विद्युत में भी पढ़ाया था। यदि आपने विद्युत का चैप्टर को ध्यान से पढ़ा है तो आप समझ रहे होंगे कि जो कुछ भी पढ़ा रहा हूं मैं वो पूरा इलेक्ट्रिसिटी के साथ में मैच करता है। और मैं पूरे संकेत का चार्ट भी आपको बता दिया कि कौन सा चार्ट कैसे चेंज होगा। ओके, कूलाम का नियम किसी भी ध्रुव के लिए लागू होगा, चाहे वो कोई भी मैग्नेट का पोल हो। ऐसा नहीं कि केवल ये दंड चुंबक के लिए लागू होगा, ये किसी भी मैग्नेट के दो ध्रुव के लिए लागू होगा। एक, एक ध्रुव इधर, एक ध्रुव इधर, दो अलग-अलग चुंबक के ध्रुवों के लिए भी लागू होगा वो। एक ध्रुव अलग चुंबक का है और दूसरा ध्रुव दूसरे चुंबक का है, उनके बीच भी लगने वाला आकर्षण प्रतिकर्षण बल का मान इसी फार्मूला की सहायता से निकाला जाता है। ओके ओके, कोई बात नहीं। चलिए अब हम इसका परिभाषा देखते हैं, किसका, एकांक ध्रुव का। एकांक ध्रुव की परिभाषा हम देखते हैं, यूनिट पोल।
एकांक ध्रुव यूनिट पोल, यूनिट पोल का हम डेफिनेशन लिखें, समझें कि यूनिट पोल होता क्या है। तो यहाँ पर देखो हम कुछ कंडीशन अप्लाई करते हैं कूलाम के नियम पर। वो क्या है कि यदि इनके बीच में लगने वाला जो बल F है वो ten to the power minus seven newton है। मान लो इन दोनों के बीच में लगने वाला बल ten to the power minus seven है और दोनों जो ध्रुव हैं M one equal to M two है, मतलब दोनों ध्रुव क्या है, दोनों ध्रुव का ध्रुव प्राबल्य M one equal to M और बराबर क्या हमने मान लिया एम, माने दोनों ध्रुव समान और सजाती हैं, दोनों ध्रुव समान हैं और सजाती हैं। सजाती मतलब दोनों नॉर्थ हैं या दोनों साउथ हैं, और समान मतलब उनका जो पोल स्ट्रेंथ है, उनका ध्रुव प्राबल्य क्या है, वो समान है, ये हम मान लेते हैं। तो एम वन बराबर एम टू बराबर एम, ये हमने मान लिया, और दोनों के बीच की दूरी सपोज वन मीटर है, ये मीटर है, ऐसा हमने मान लिया वन मीटर। अब इस पूरे कंडीशन को यदि हम इस फार्मूला में अप्लाई कर दें, हमने क्या क्या मान लिया कि दोनों ध्रुवों के बीच लगने वाला बल दस के घात ऋण सात न्यूटन है, दोनों ध्रुव का ध्रुव प्राबल्य एम है, दोनों समान और सजाती हैं। फिर हमने मान लिया कि उनकी बीच की दूरी क्या है, वन मीटर है, एक मीटर का दोनों के बीच का डिस्टेंस है। ये पूरे कंडीशन को यहाँ पर हम अप्लाई कर दें तो देयरफॉर यहाँ पर अप्लाई करने पर एफ का वैल्यू हो जाएगा ten to the power minus seven, ten to the power minus seven that equal इसका वैल्यू ये भी हो जाएगा ten to the power minus seven, और M one into M two को लिख सकते हैं हम एम इंटू एम और अपान एक मीटर मतलब वन। अब इसको देखो दोनों साइड से क्या होगा, दस की घात ऋण सात, दस की घात ऋण सात के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा और m into m m square होगा, और इस तरह से देयरफॉर इसको हम क्या लिख सकते हैं, एम स्क्वायर, तो एम स्क्वायर का वैल्यू वन होगा और देयरफॉर एम इक्वल टू हम लिख सकते हैं प्लस माइनस वन। इस प्रकार से उसका ध्रुव प्राबल्य कितना हो गया, इकाई हो गया। इस प्रकार से हम उसके ध्रुव प्राबल्य को इकाई कह सकते हैं। अब इसकी परिभाषा हम कैसे लिखेंगे, देखो अब हम एकांक ध्रुव की परिभाषा किस तरह से लिखेंगे, ध्यान से समझना। क्या कहेंगे, देखो मैंने शुरू में बता दिया कि अभी ध्रुव कहाँ रखे हुए हैं, वायु या निर्वात में रखे हुए हैं। अभी जो पोल हैं वह वायु या निर्वात में रखे हुए हैं। तो कैसे बोलेंगे, यहीं से बोलना स्टार्ट करेंगे, सुनना ध्यान से। वायु या निर्वात में, वायु या निर्वात में एक दूसरे से, वायु या निर्वात में एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर रखे, वायु या निर्वात में एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर रखे दो समान तथा सजाती ध्रुव, दो समान तथा सजाती ध्रुव यदि एक दूसरे को दस की घात ऋण सात न्यूटन के बल से प्रतिकर्षित करे। प्रतिकर्षित क्यों बोलेंगे, क्योंकि दोनों समान तथा सजाती ध्रुव है।
तो यहाँ पर क्या कहेंगे हम, देखो वायु या निर्वात में, वायु या निर्वात में क्योंकि ये जो कंडीशन हम अप्लाई कर रहे हैं वह सिर्फ वायु या निर्वात के लिए है। तो वायु या निर्वात में एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर रखे दो समान तथा सजातीय ध्रुव, दोनों समान हैं और दोनों सजातीय हैं, एक दूसरे को 10 के घात ऋण सात न्यूटन के बल से प्रतिकर्षित करें। प्रतिकर्षित क्यों बोलेंगे? क्योंकि सजातीय ध्रुव हैं। तो ऐसे ध्रुव क्या कहलाते हैं? एकांक ध्रुव कहलाते हैं। तो कभी भी एग्जाम में यदि आपको न्यूटन के, सॉरी, कूलाम के नियम के साथ, यदि आपको कूलाम के नियम के साथ एकांक ध्रुव की परिभाषा लिखे तो यहाँ तक आप लिखोगे, क्योंकि कई बार एग्जाम में एकांक ध्रुव की परिभाषा साथ में पूछता है। ओके, तो यह है कूलाम का नियम। ये और निरक्षी में one upon four pi epsilon naught P upon P upon R square plus A square का पावर थ्री बाई टू। और इसको यदि हम शार्ट के लिए अप्लाई करें तो शार्ट के लिए E equal to one upon four pi epsilon naught two P upon R cube, और इसको शार्ट के लिए अप्लाई करें तो E equal to one upon two pi epsilon naught P upon R cube, ये फार्मूला। तो कल के क्लास में हमने यही नहीं लिखा था, कल के क्लास में यही लिखा था ना। ये कौन है जो फार्मूला गलत लिखा है, ये है वो है, इतना होगा बोल रहा है, कहाँ गया ये फार्मूला? तो मैंने बताया नहीं था। ये होता है शॉर्ट डिस्टेंस के लिए, ये फार्मूला तो कल मैंने बताया नहीं था। मेन फार्मूला ये होता है, वो वाला फार्मूला तो बताया नहीं था। हम्म, एकांक ध्रुव का उपयोग होता है, एकांक ध्रुव की सहायता से हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं, आगे हम बताएंगे उसको। चलिए ठीक, तो कोई प्रॉब्लम कूलाम के नियम पर? अब हम पढ़ते हैं चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, कूलाम के नियम पर कोई प्रॉब्लम तो नहीं?
एकांक ध्रुव का यूज अभी समझाऊंगा मैं। एकांक ध्रुव का यूज क्या होता है अभी मैं समझाऊंगा। देखो, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को समझने के लिए हमको एक चीज समझना होगा। देखो, सबसे पहले देखो, मान लो कोई चुंबक रखा है और यह मान लो किसी चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र है, यह किसी चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र है। तो इस चुंबक के चुंबकीय क्षेत्र में जब हम किसी एकांक उत्तरी ध्रुव को रखेंगे, जिसको हम कहते हैं परीक्षण ध्रुव, परीक्षण ध्रुव, टेस्ट पोल। टेस्ट पोल का मतलब होता है वह पोल जिसकी सहायता से किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का परीक्षण किया जाता है, टेस्ट पोल। और परीक्षण ध्रुव किसको माना गया? एकांक उत्तरी ध्रुव को। जो एकांक उत्तरी ध्रुव होता है उसको माना गया टेस्ट पोल। एकांक उत्तरी ध्रुव को परीक्षण ध्रुव माना जाता है। एकांक उत्तरी ध्रुव को परीक्षण ध्रुव माना गया, यह क्या है? एक परिपाटी है, कन्वेंशन है। कन्वेंशन का मतलब होता है कि हम कोई ऐसा चीज मान लेते हैं जिसका कोई रीजन नहीं होता, बट उसको डिफाइन करने के लिए जरूरी होता है, उसको हम परिपाटी कहते हैं। विदाउट एनी साइंटिफिक रीजन, बिना कोई वैज्ञानिक कारण के हम मान लेते हैं उसको, तब हम उसको क्या कहते हैं? परिपाटी कहते हैं। तो एकांक उत्तरी ध्रुव को परीक्षण ध्रुव माना गया है। क्यों? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, सॉरी, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करने के। अब यहां पर देखो, ये मान लो एक चुंबकीय क्षेत्र है और इस चुंबकीय क्षेत्र में मान लो यहां पर एकांक उत्तरी ध्रुव रखा हुआ है, यहां पर रखा हुआ है यूनिट नॉर्थ पोल, और यहां पर मान लो कोई ध्रुव एम रखा हुआ है। तो इन दोनों के बीच में जो बल लगेगा उसको ही हम क्या कहते हैं? चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। आप विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पढ़े हो, आपको याद है। देखो, एक चीज मैं आपको बता दूं, यदि आपने इलेक्ट्रिसिटी को ढंग से पढ़ा है और इलेक्ट्रिसिटी को आप रिवाइज करके आओगे तो सवाल ही नहीं है कि यहाँ पर आपको किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो। रिवीजन तो करा रहा हूं मैं, मैं भाई कंप्लीट आपको रिवीजन करा रहा हूं और कुछ नहीं है। तो देखो यहां पर होता क्या है, दो ध्रुवों के बीच लगने वाला बल अभी हमने पढ़ा F equal to ten to the power minus seven M one into M two और अपान डी स्क्वायर, ये हमने पढ़ा। अब यदि हम यहाँ पर क्या करें, दूसरे ध्रुव को जो कि एम टू है उसको हम इकाई ले लें। यदि हम एम टू को इकाई ले लें तो एम टू को जब इकाई ले लेंगे तो देयरफॉर यहाँ पर बल F का मान दस की घात ऋण सात और एम वन को हम खाली एम लिख देते हैं तो एम अपान डी स्क्वायर होगा। और तब हम इसको F ना कहकर क्या कहेंगे, B कहेंगे, क्योंकि हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को B से प्रदर्शित करते हैं। इस प्रकार से चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो होता है वह ten to the power minus seven M upon D cube के बराबर होता है। यदि हम यहाँ पर एक एम का और गुणा कर दें तो यहाँ पर हम इसको क्या लिख सकते हैं, एम बी लिख सकते हैं, और उस टाइम में क्या हो जाएगा, ये एफ हो जाएगा, तो एफ बराबर एम बी होगा। आपने पढ़ा है F equal to Q into E, आपको याद होगा कि आपने पढ़ा है F equal to Q into E, उसी तरह से होता है F equal to M into B. तो बल जो होता है, चुंबकीय क्षेत्र में जो बल होता है वह एक ध्रुव और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के गुणनफल के बराबर होता है। जिस प्रकार से विद्युत में वह आवेश और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के गुणनफल के बराबर होता है, यह कहलाता है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। इस प्रकार से हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा क्या कह सकते हैं, चुंबकीय क्षेत्र में रखा, चुंबकीय क्षेत्र में रखा एकांक उत्तरी ध्रुव, चुंबकीय क्षेत्र में रखा एकांक उत्तरी ध्रुव जितने बल का अनुभव करता है, चुंबकीय क्षेत्र में रखा एकांक उत्तरी ध्रुव जितने बल का अनुभव करता है उसे हम क्या कहते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। ओके, उसे हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ कहते हैं, या इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड भी कहा जाता है, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड कहा जाता है। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक आपको? चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कभी कभी बोल देता हूं मैं। जैसे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता वैसी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ये मैंने आपको प्रीवियस क्लास में एक्सप्लेन कर दिया है कि चुंबकीय क्षेत्र में रखा एकांक उत्तरी ध्रुव जितने बल का अनुभव करता है इसे हम विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। ये हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ लिया है। ये तो बस स्लाइड में आपको इसलिए दिखाया बताने के लिए कि हमने प्रीवियस क्लास में ये पढ़ाई किया हुआ है। ओके, इसके बाद हम पढ़ाई स्टार्ट करें यहाँ से चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। ये हम विद्युत बल रेखाएं पढ़े हैं, वैसी चुंबकीय बल रेखाएं। देखो, आपको मैं दो तीन दिन से क्लास में सिर्फ एक ही बात बोल रहा हूं बार बार कि अभी हम जो भी टॉपिक पढ़ाई कर रहे हैं वो पूरा का पूरा हमारा इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड है, वही है, पूरा का पूरा वही है। कल से हमारा न्यू टॉपिक स्टार्ट होगा, जो कल नहीं, एक क्लास के बाद और जो नया होगा। चलिए तो हम डिस्कस करें कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं क्या होती हैं। जिस प्रकार से आपने विद्युत क्षेत्र रेखाओं के बारे में पढ़ा कि विद्युत बल रेखाएं वो निष्कोण काल्पनिक वक्र होते हैं जिसमें एकांक धन आवेश गमन करता है, ये आपने पढ़ा है। तो चुंबकीय बल रेखाएं क्या हो जाएंगी, थोड़ा सा दोनों में डिफरेंस है। यहाँ पर मैं फटाफट आपको एक चुंबक, दंड चुंबक का चित्र बना के समझा दूं। मान लो ये अपने पास एक दंड चुंबक है, बार मैग्नेट है, ये इसका नॉर्थ और साउथ पोल है और ये चारों ओर अपना चुंबकीय क्षेत्र ये बनाया हुआ है। अब इसके चुंबकीय क्षेत्र में मान लो हम कहीं पर एकांक उत्तरी ध्रुव को रखें, मान लो ये एक यूनिट पॉजिटिव, सॉरी पॉजिटिव नहीं, यूनिट पोल ये है, ध्रुव है, ये नॉर्थ पोल है। तो जब यूनिट नॉर्थ पोल को हम इसके चुंबकीय क्षेत्र में रखेंगे तो ये वाला जो नॉर्थ पोल है क्या करेगा, उसको प्रतिकर्षित करेगा, क्योंकि नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल को प्रतिकर्षित करता है, और ये साउथ क्या करेगा, उसको अपनी ओर आकर्षित करेगा। इस प्रकार से ये जो एकांक उत्तरी ध्रुव है वह धीरे धीरे साउथ पोल की ओर आगे बढ़ेगा। इस प्रकार से ये देखा गया कि जब यह यहां से गति स्टार्ट करता है तो ये एक निश्चित पथ पर गति करता हुआ यहां पहुंच जाता है। ऐसे इसके बहुत से और रास्ते होंगे जिसमें यहां से ये गति करता हुआ यहां तक पहुंचेगा। इस साइड में भी हम ले सकते हैं ये पॉइंट्स। वैसा तो इसका एक प्रयोग होता है जिसमें हम बल रेखाएं खींचते हैं, जिसमें हम क्या करते हैं, बल रेखाएं खींचते हैं। इसका प्रयोग होता है, हमको एक दंड चुंबक दे दिया जाता है और दंड चुंबक की सहायता से, उत्तरी ध्रुव से सहायता से हम उसको बल रेखा खींचते हैं। प्रयोग बहुत आसान सा प्रयोग है। अब इन बिंदुओं को मैं मिला दिया तो ऐसे हमको बहुत सारे कर्व मिलेंगे। इस प्रकार से बहुत सारे अपने को कर्व मिलेंगे, ये सब कर्व मिलेंगे अपने को। ओके, अब इसके बाद होता क्या है कि ये चुंबक के बाहर, चुंबक के बाहर नॉर्थ से साउथ की ओर चलते हैं, लेकिन जैसे चुंबक के अंदर ये पहुंचते हैं तो साउथ से नॉर्थ की ओर चलते हैं। इनका डायरेक्शन क्या हो जाता है, साउथ से नॉर्थ की ओर हो जाता है। तो यहां पर हमने देखा है विद्युत बल रेखा में क्या देखा है कि ये धन आवेश से स्टार्ट होता है और ऋण में जाके समाप्त हो जाता है, मतलब वह खुला वक्र बनाता है। यही एकमात्र अंतर है चुंबकीय बल रेखा और विद्युत बल रेखा में। अभी अभी पूरे सारे गुण को इसका मैं आपको वन बाय वन एक एक पॉइंट को बता दूंगा। पहले मैं पूरा आपको थ्योरेटिकल एक्सप्लेन कर लूं। तो एकांक धन आवेश गमन करता है, वो धन से स्टार्ट होकर ऋण में समाप्त हो जाता है, लेकिन चुंबक में ऐसा नहीं होता। मैं थोड़ा तुलनात्मक आपको बता रहा हूं। चुंबक में क्या होता है, चुंबक में यह नॉर्थ से स्टार्ट होता है, साउथ में जाता है और चुंबक के अंदर भी चलता है और साउथ से स्टार्ट होकर नॉर्थ में आता है। इस प्रकार से कंप्लीटली क्या होता है, ये बंद वक्र बनाता है। स्लाइड में यहाँ पर मैं लिखते जा रहा हूँ, डिटेल में आगे मैं स्लाइड में लिखा हुआ हूँ। ये बंद वक्र बनाता है। सबसे महत्वपूर्ण बात है ये कि चुंबकीय बल रेखाएं सदैव एक बंद वक्र बनाती हैं, क्लोज्ड कर्व होते हैं, ठीक है। तो ये बंद वक्र बनाता है। दूसरा आप देखो यहाँ पर, दूसरा क्या है कि चुंबक के अंदर हो गया। अब ये जहां पर सघन होते हैं, जहां पर ये सघन होते हैं, सघन का मतलब क्या हुआ, जहां पर बल रेखाओं की संख्या अधिक होती है, जहां पर number of magnetic lines of forces ज्यादा होते हैं, वहां तीव्रता अधिक होती है, मतलब उसका इंटेंसिटी अधिक होता है।
वहां पर उसकी तीव्रता क्या होती है, अधिक होती है, उसका इंटेंसिटी अलग होता है। तो ये बंद वक्र बनाते हैं, जहां पर ये सघन होते हैं वहां पर उनकी तीव्रता अधिक होती है। और तीसरा महत्वपूर्ण बात यह है कि जब हम किसी भी दो चुंबक को पास में लाते हैं तो उसकी जो बल रेखाएं हैं वो लंबवत प्रतिकर्षित करती हैं और लंबवत आकर्षित करती हैं। इस गुण को आप ध्यान रखना, लंबवत प्रतिकर्षित और लंबवत आकर्षित, दोनों को एक साथ लिख दिया मैं। चौथा महत्वपूर्ण पॉइंट इसका यह है कि किसी भी बिंदु पर, मान लो चुंबकीय बल रेखा के किसी भी बिंदु पर यदि हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जानना है तो हमको उस बिंदु पर क्या होता है, स्पर्श रेखा खींचना होता है। जैसे मान लो इस बिंदु पर मेरे को चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जानना है तो वहां पर मेरे को स्पर्श रेखा खींचना होता है। मतलब किसी भी बिंदु पर, चुंबकीय बल रेखाओं के किसी भी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की दिशा उस बिंदु पर खींचे गए स्पर्श रेखा की दिशा में होती है। ये इसका तीसरा प्रॉपर्टी है। तो यहाँ पर मैं शाखा अगले स्लाइड में मैं लिखा हुआ हूँ, वो सब मैं आपको पुनः एक्सप्लेन कर दूंगा। पांचवा ये क्या है, स्पर्श रेखी हो गया। और पांचवा हो गया कभी नहीं काटती, चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती। और ये इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बोर्ड एग्जाम में सबसे ज्यादा यही पूछा जाता है कि चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती क्यों, या तो विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती क्यों, ऐसा पूछा जाता है। दोनों में से एक जगह प्राय आते रहता है। तो चुंबकीय बल रेखा विद्युत बल रेखा में कोई भिन्नता है नहीं, केवल एक ही भिन्नता है, ये बंद वक्र होती है और विद्युत बल रेखाएं खुला वक्र होती है, बाकी सबके सब समानता है। इसका आंसर वहां, इसका आंसर वहां लिख सकते हो, बस विद्युत शब्द को हटा के आपको चुंबक कर देना है और कुछ नहीं करना है। तो चुंबकीय बल रेखाएं भी एक दूसरे को नहीं काटती, जिस प्रकार से विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को नहीं काटती। तो भाई क्यों, कारण क्या है? तो कारण मैंने आपको प्रीवियस क्लास में भी एक्सप्लेन किया था कि मान लो दोनों एक दूसरे को काटती, मान लो दोनों एक दूसरे को काटती, ये हमने दोनों को एक दूसरे को कटवा दिया, मान लो ये पहली रेखा है और ये मान लो दूसरी रेखा है। अब मैं उस कटान बिंदु पर, आपको मालूम है कि कोई भी कटान बिंदु उभयनिष्ठ बिंदु होता है। कटान बिंदु इंटरसेक्शन पॉइंट क्या होता है, दो या दो बिंदु का उभयनिष्ठ बिंदु होता है। इस प्रकार से आप ये कह सकते हो कि कटान बिंदु पर यदि मेरे को चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की दिशा निकालना है और पहली रेखा के लिए चाहिए, तो पहली रेखा के लिए मैं वहां पर स्पर्श रेखा खींचूंगा। तो भाई चलो मैं पहली रेखा के लिए यहाँ पर स्पर्श रेखा, पहली रेखा ये है, इसका मैं स्पर्श रेखा ये खींच दिया। अब दूसरी बल रेखा के लिए भी वहीं पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता खींचनी है, तो दूसरी बल रेखा के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता खींचूंगा तो ये वाला डायरेक्शन होगा। तो यहां पर आप देखो कि पहले क्षेत्र के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की दिशा और दूसरे के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की दिशा, दोनों की दिशा क्या है, भिन्न भिन्न है।
और ऐसा संभव ही नहीं हो सकता कि एक उभयनिष्ठ बिंदु पर दो स्पर्श रेखा खींचे जा सके, क्योंकि मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग एक बिंदु पर सिर्फ एक ही स्पर्श रेखा खींची जा सकती है। एक बिंदु पर केवल एक ही स्पर्श रेखा खींची जा सकती है। इस प्रकार से यह कहना कि दो विद्युत बल चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं, यह सर्वथा गलत है। ठीक है, इस प्रकार से हम क्या कह सकते हैं कि दो चुंबकीय बल रेखाएं, दो चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती। जो चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती, ये ध्यान में रखना। ओके, तो ये है चुंबकीय बल रेखाएं और उसके प्रॉपर्टीज। नेक्स्ट, यहाँ पर मैंने पूरे गुण को यहाँ एक्सप्लेन किया है, एक बार स्लाइड में आप देख लो। जो कुछ भी मैं आपको यहाँ पर बताया पढ़ाया वो सब के सब क्या है यहाँ पर एक्सप्लेन है। देखिए, पहला देखो, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण। चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के क्या क्या गुण हैं? इनकी दिशा चुंबक के बाहर उत्तर से दक्षिण तथा ध्रुव की ओर तथा चुंबक के अंदर दक्षिण की ओर होती है, अर्थात ये सतत वक्र, सतत वक्र मतलब बंद वक्र बनाती हैं। दूसरा, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की दिशा को दर्शाती है, ये मैंने आपको बताया। तीसरा, दो क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती, ये मैंने आपको बताया। अधिक तीव्रता वाले चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं सघन होती हैं, जहां चुंबकीय क्षेत्र ज्यादा है, सघन है, वहां पर रेखाओं की संख्या अधिक होती है। ये क्षेत्र रेखाएं खींची हुई डोरी के समान सिकुड़ने का प्रयास करती है। पॉइंट मैंने एक्सप्लेन नहीं किया। इसका मतलब क्या है, जैसे किसी रस्सी को आप खींच दो, यदि आप किसी रस्सी को खींच दो और खींचने के बाद छोड़ो तो धीरे धीरे क्या होता है, वो सिकुड़ता है। इस प्रकार से क्या है, यह तनी हुई डोरी को सिकुड़ने के जैसा बिहेव करता है। यह कहलाता है चुंबकीय बल रेखाएं और उसके गुण। किसी पॉइंट पर कोई प्रॉब्लम, किसी पॉइंट पर कोई भी प्रॉब्लम? तो सभी पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया। चलिए अब हम पढ़ते हैं आज चुंबकीय द्विध्रुव या छड़ चुंबक के कारण चुंबकीय क्षेत्र, magnetic field due to magnetic dipole of bar magnet. यहां पर हमको दो दंड चुंबक है, उस दंड चुंबक के अलग-अलग स्थिति में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है। दंड चुंबक के अलग-अलग स्थिति में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की हमको गणना करना है। तो यहाँ पर क्या है, पहला जो हम पढ़ने वाला है इसमें ध्यान से समझना, इसका एग्जाम में आना लगभग डिसाइडेड होता है। यहाँ पर हम तीन कंडीशन पढ़ेंगे। आज मैं एक कंडीशन को एक्सप्लेन कर रहा हूँ और नेक्स्ट क्लास में हम बचे हुए दो को एक साथ करेंगे। आज एक को कर रहे हैं, दो को कल करेंगे, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे जब बिंदु अक्षीय रेखा पर स्थित हो, when point lies on axial position, इसको बोलते हैं अक्षीय स्थिति। यदि इसको मैं बहुत शॉर्ट फॉर्म में लिख दूं तो क्या कहते हैं इसको हम, इसको कहते हैं अक्षीय स्थिति।
ये कहलाता है अक्षीय स्थिति, एक्सियल पोजीशन। ओके, चलिए तो अब अक्षीय स्थिति के लिए हम यहाँ पर गणना करते हैं। ये मान लो एक दंड चुंबक है और इस दंड चुंबक में ये इसका अक्ष है, ये दंड चुंबक का अक्ष है। क्योंकि अक्ष मैंने आपको बताया था दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली जो सीधी रेखा होती है वह उसका अक्ष कहलाता है। ये सपोज इसका नॉर्थ पोल है, ये सपोज इसका साउथ पोल है। इसकी जो प्रभावकारी लंबाई है वह मान लो टू एल है। आपको मालूम है प्रभावकारी लंबाई यहां से यहां तक इसकी लंबाई क्या है, टू एल है। ये इसका मध्य बिंदु है, ये मिड पॉइंट है, इसकी लंबाई को हमने टू एल ले लिया। और इसके मध्य बिंदु से मान लो इसके मध्य बिंदु से यहां से आर दूरी पर या डी दूरी पर ये एक पॉइंट है, यहां पर हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालना है। दूरियों को देखो, चित्र को ध्यान से समझना, जब तक चित्र आप ध्यान से नहीं समझोगे कुछ समझ में नहीं आने वाला है। ये कोई पॉइंट है और इस पॉइंट P पर हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का गणना करना है। अब देखो यहां से यहां तक ये डिस्टेंस को हमने मान लो d ले लिया, यहां से यहां तक की लंबाई कितना हो जाएगा L, क्योंकि टोटल टू एल है तो आधी लंबाई कितना हो जाएगा ये L हो जाएगा। क्लियर? तो यह कहलाता है अक्षीय स्थिति। अक्षीय स्थिति का मतलब क्या होता है, चुंबक के अक्ष के किसी बिंदु पर। अब ध्यान से समझना, चूंकि जिस बिंदु पर हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालना है वहां पर हम एकांक उत्तरी ध्रुव की कल्पना करेंगे कि मान लो वहां पर एकांक उत्तरी ध्रुव रखा हुआ है। अब जब यहां पर एकांक उत्तरी ध्रुव रखा हुआ है तो साउथ पोल, साउथ पोल क्या करेगा, उसको अपनी ओर खींचेगा, क्योंकि एकांक उत्तरी ध्रुव को ये आकर्षित करेगा, ये इस दिशा में। और इसके कारण यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र का तीव्रता होगा उसको हम क्या कहेंगे, बी एस। ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता सदिश राशि है, तो एरो लगाओगे। बी एस का मतलब हुआ दक्षिणी ध्रुव के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ये हम निकालेंगे। अब ये नॉर्थ पोल क्या करेगा, नॉर्थ पोल उसको प्रतिकर्षित करेगा, क्योंकि वो भी नॉर्थ है तो नॉर्थ उसको प्रतिकर्षित करेगा, तो इस दिशा में प्रतिकर्षण होगा और इसका मान हम कहेंगे बी एन, ये इसका प्रतिकर्षण बल है। इस प्रकार से इस पे कार्य करेगा। क्लियर? अब जब देखो बी एस और बी एन दोनों एक दूसरे की विपरीत दिशा में हैं, तो इसका परिमाण, इसका परिणामी निकालने के लिए, इसका रिजल्टेंट निकालने के लिए हम एक में दूसरे को माइनस करेंगे। इसके लिए हमको यह पता होना चाहिए कि बी एस और बी एन में कौन अधिक है कौन कम है, और इस प्रकार से हम उसका कैलकुलेशन करेंगे। ये हमारा कॉन्सेप्ट है। अब हम इसका कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं और बारी-बारी से बारी बारी से उसके चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं, एक बार बी एस के लिए और एक बार बी एन के लिए। ओके, चलिए तो हमने स्लाइड में ही इसका कैलकुलेशन स्टार्ट करें। सबसे पहले गणना, तो गणना में सबसे पहले हम निकाल लेते हैं क्या, बी एस। बी एस मतलब साउथ पोल के कारण। तो देखो साउथ पोल के कारण यहां पर इसके बीच की दूरी को हम क्या कहेंगे, पी एस या एस पी कहेंगे। तो क्या हो जाएगा, mu naught upon four pi, क्या हो जाएगा इसका value, mu naught upon four pi M upon, इसका ध्रुव प्राबल्य मान लो स्मॉल एम है। यहां पर हमने मान लिया कि दोनों ध्रुव का ध्रुव प्राबल्य क्या है, स्मॉल एम है। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, एम अपान एम अपान क्या हो जाएगा, दोनों के बीच की दूरी एस पी स्क्वायर, ये हो जाएगा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता B S equal to mu naught upon four pi M upon S P square. कोई प्रॉब्लम यहां तक? That equal, इसको आगे हम सॉल्व करें तो आगे सॉल्व करने पर क्या होगा, that equal mu naught upon four pi M upon, अच्छा यहां पर हम इसकी दिशा भी बता दें, तो दिशा बताने के लिए हम क्या करेंगे, ये ब्रैकेट में लिख देंगे इसकी दिशा क्या है। देखो एस की दिशा पी से एस की ओर है, तो साइड में हम लिख देंगे पी एस और पी एस के ऊपर में हम एरो लगा देंगे, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता एक सदिश राशि है और उसका दिशा बताना हमको जरूरी है। ये हो जाएगा। तो एम अपान क्या होगा, देखो ये हो जाएगा M upon S P square. अब चित्र में देखो एस पी का मान क्या है, ये एस पी का जो मान है ध्यान देना, यहां से यहां तक यह दूरी क्या है, डी है, और यहां से यहां तक दूरी क्या है, एल है। तो ये वाली जो दूरी कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा डी माइनस एल। उस दूरी को हम कह सकते हैं डी माइनस एल। इस प्रकार से ये हो जाएगा डी माइनस एल का होल स्क्वायर। ये हो गया रिलेशन नंबर फर्स्ट, ये हो गया। डी को आर भी सपोज कर सकते हो, संकेत से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। चलिए अब हम देखें इसी प्रकार से हम क्या लिखें, तथा B S, sorry B N. अब यदि हम बी एन का वैल्यू निकालें तो बी एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, mu naught upon four pi M upon, अब यहाँ पर इनके बीच की दूरी क्या है, देखो ये पी है और ये एन है, तो इसको हम कह सकते हैं पी एन का स्क्वायर, ये हो जाएगा पी एन का स्क्वायर हो जाएगा। अब इसका भी डायरेक्शन हमको बताना है, तो यह क्या है, प्रतिकर्षण बल है। देखो नॉर्थ पर उसको प्रतिकर्षित कर रहा है ये बी एन, तो इसका जो दिशा है वह एन से पी की ओर होगा, एन से पी की ओर होगा। तो यहाँ पर हम डायरेक्शन शो कर देंगे क्या, एन पी, ये हम एरो लगा दिए ऐसा। अब आगे हम इसको सॉल्व करें तो क्या होगा, that equal ये होगा mu naught upon four pi M upon P N. तो पी एन का वैल्यू क्या होगा, यहाँ से देखो पी एन का वैल्यू ये हो गया एन, ये हो गया पी, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या है, एल है, और ये डिस्टेंस क्या है, डी है, तो डी प्लस एल हो जाएगा। इस प्रकार से हम क्या कह सकते हैं इसको, डी प्लस एल का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा रिलेशन नंबर सेकंड। तो हम पहले दोनों का वैल्यू फाइंड कर लेंगे।
पहले हम दोनों का वैल्यू फाइंड कर लेंगे, d माइनस एल का होल स्क्वायर, d प्लस एल का होल स्क्वायर निकल गया इसका। अब यहाँ पर आपको बताना है कि दोनों में से अधिक कौन है, क्योंकि परिणामी निकालने के लिए हमको ज़्यादा में से कम को निका-, घटाना पड़ेगा। तो इसलिए परिणामी तीव्रता, इसलिए परिणामी, इसलिए परिणामी तीव्रता, इसकी जो परिणामी तीव्रता है उसका मान कितना होगा देखो, हाँ ध्यान देना, बी एस और बी एन ये दोनों की दिशा एक दूसरे के ठीक विपरीत है। तो जब किसी पिंड पर दो बल एक दूसरे के ठीक विपरीत दिशा में, दैट मीन्स 180 डिग्री पर काम करते हैं, तो वहां पर परिणामी निकालने के लिए हमको अधिक में से कम को घटाना होता है। ये हम बल के कॉन्सेप्ट से जानते हैं, बल तीव्रता बल ही है। अब ये मेरे को ये बताओ कि ये जो बी एस है इसका वैल्यू ये है और बी एन का वैल्यू ये है, तो बी एस और बी एन में अधिक कौन है? बी एस और बी एन में अधिक कौन है बताइए, किसमें से किसको घटाएं? बी एस और बी एन में अधिक वैल्यू किसका है, ये क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं और आपके कमेंट्स में देख रहा हूं कि बी एस और बी एन में बड़ा वैल्यू कौन है। देख रहा हूं आप लोगों को कमेंट्स में देख रहा हूं कितने लोग सही बता पा रहे हो। ठीक है, सबका नाम यहाँ पढ़ूं तो बहुत टाइम हो जाएगा, लेकिन मैं देख रहा हूं प्रॉपर कि कौन सही बता रहा है, कौन समझ पा रहा है। चलिए ठीक है, वेरी गुड, 90% से भी ज़्यादा स्टूडेंट ने सही बताया। ठीक है, ठीक है, वेरी गुड, 90% से भी ज़्यादा स्टूडेंट ने सही बताया, वेरी गुड, बहुत अच्छा। बी एस बड़ा है, बी एस बड़ा है क्यों? क्योंकि यहाँ पर इसका हर छोटा है, या ऐसा भी कह सकते हैं कि जब दूरी कम होती है तो बल ज़्यादा लगता है। कूलाम के नियम के अनुसार वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो दूरी जितनी कम होती है बल उतना ही अधिक लगता है। ठीक है, तो बी एस क्या है यहाँ पर, ये बड़ा राशि है। तो परिणामी तीव्रता निकालने के लिए हम क्या करेंगे, परिणामी तीव्रता बी इक्वल टू हम लिखेंगे, इसमें एरो लगाने की जरूरत नहीं है, मैग्नीट्यूड निकाल रहे हैं हम, तो बी इक्वल टू हो जाएगा B S minus B N. यहाँ पर चाहो तो कारण लिख सकते हो, चूंकि बी एस बड़ा है किससे, बी एन से, इस तरह से। तो B S minus B N हो जाएगा, दैट इक्वल दोनों का मान यदि भर दिया जाए, यदि दोनों का वैल्यू यहाँ पर पुटअप कर दें तो बी एस का वैल्यू ये है, इसको यहाँ पर हम पुटअप कर देंगे तो हो जाएगा mu naught upon four pi, और एम इसमें से कॉमन हो जाएगा, और अंदर क्या बचेगा देखो, यहाँ से one upon D minus L का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा one upon D minus L का होल स्क्वायर और minus one upon D plus L का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा।
दैट इक्वल, आगे हम इसको सॉल्व करें, mu naught upon four pi M under bracket, अब क्या करें हम दोनों का एलसीएम निकालें तो डी माइनस एल है और ये क्या है डी प्लस एल है, तो दोनों का एलसीएम हो जाएगा D square minus L square, तो ये हो जाएगा D square D square minus L square का whole square, D square minus L square का होल स्क्वायर। अब इसका यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा डी प्लस एल का होल स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा डी माइनस एल का होल स्क्वायर, इस तरह से हो जाएगा। दैट इक्वल, अब इसको हम सॉल्व करें तो mu naught upon four pi M upon, अब यहाँ पर ध्यान देना कि ये जो वैल्यू है यहाँ पर देखो ये है डी प्लस एल का whole square D minus L का होल स्क्वायर, तो आपको मालूम है कि एल्जेब्रा में ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी का whole square four D L होता है, ठीक है, ठीक है, वेरी गुड, बहुत लोग बता रहे हैं आंसर इसका, ठीक, वेरी गुड। वैसे पूरा इलेक्ट्रिसिटी का कॉपी है ये, पूरा इलेक्ट्रिसिटी का कॉपी है, तो फोर डी एल हो जाएगा फोर एल डी। मालूम मैं ऑफलाइन क्लास में स्टूडेंट्स को इसको होमवर्क दे देता हूं कि इसको आप लोग कर लेना, बिल्कुल इलेक्ट्रिसिटी जैसा है करके, <laughs> लेकिन ऑनलाइन क्लास में होता है क्योंकि नए नए स्टूडेंट्स आते रहते हैं क्लास में, अब उनको बोलूं कि मैं इलेक्ट्रिसिटी जैसे कर लेना तो वो बोलेंगे सर अभी तो हमने इलेक्ट्रिसिटी ही नहीं किया है, तो चलो भैया इससे अच्छा बता दो सारा चीज़। तो पूरा का पूरा इलेक्ट्रिसिटी जैसे चल रहा है, तीन या चार लेक्चर तो पूरा इलेक्ट्रिसिटी का कॉपी है, फिर भी चलो रिवीजन हो जाता है आपका। फोर एल डी हो गया और नीचे में हो जाएगा ये D square minus L square का होल स्क्वायर, ओके। अब उसको हम कंबाइन करते हैं, इसको फोर को टू इंटू टू लिख के तो two M L capital M होता है, तो आगे हम इसको कंबाइन करेंगे तो क्या हो जाएगा देखो, बहुत आसान टॉपिक है और इंपॉर्टेंट है। Mu naught upon four pi ये हो जाएगा टू एम एल और इंटू टू डी लिख सकते हैं अपन। यहां से एक बार मैं आपको दिखा देता हूं, पीछे देखो ये टू लिया, एम को लिया, एल को लिया, वहां से टू बचा और इंटू टू डी ये ले लिया। अब इसके डिनोमिनेटर में हर में हो जाएगा D square minus L square का होल स्क्वायर। दैट इंप्लाइज आगे इसको सॉल्व किया जाए तो बी इक्वल टू होगा mu naught upon four pi, ये हो जाएगा कैपिटल एम, तो हो जाएगा two capital M into D, two M D upon D square minus L square का होल स्क्वायर, और यही होता है फाइनल इक्वेशन। ये इसका फाइनल इक्वेशन है। और एक्सियल पोजीशन जिसको हम अक्षीय स्थिति कहते हैं, तो अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का जो मान है, अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र का तीव्रता का मान इतना होता है, ये इसका फाइनल इक्वेशन है। ओके, अब इसके लिए हम एक स्पेशल कंडीशन, वैसे उस दिन तो चार्ट में सब बता दिया था मैं, वहां उस दिन मैं डी के जगह में आर लिख दिया था, संकोच संकोच से कुछ नहीं होता। तो मैं आपको जब विद्युत और चुंबक का कंपैरेटिव आपको जो चार्ट बनवाया था, उस कंपैरेटिव चार्ट में आपको ये बात बिल्कुल क्लियर है कि यहाँ पर ये फार्मूला मैं आपको पहले से डिराइव करते हुए आ रहा हूँ, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर हम देखें सेकंड इसका स्पेशल केस, स्पेशल केस। तो स्पेशल केस में हम क्या देखेंगे कि इसका जो वैल्यू है, जिसको हम प्रभावकारी लंबाई कहते हैं टू एल, वो दूरी से बहुत छोटा है। मतलब चुंबक का जो इफेक्टिव लेंथ होता है, उसकी जो प्रभावी लंबाई है, वह जिस बिंदु पर हम तीव्रता ज्ञात करने वाले हैं उसकी तुलना में बहुत कम है। मतलब चुंबक छोटा है, बिंदु बहुत दूर है। तब हम क्या करेंगे, इसको नेग्लिजिबल मान लेंगे। जब इसको नेग्लिजिबल मान लेंगे तो एल का डी का घात जो दो है वह क्या हो जाएगा, और स्क्वायर है, पावर फोर हो जाएगा। तब उस कंडीशन में हमको क्या मिलेगा, therefore B equal to mu naught upon four pi two M D upon D to the power four, that implies, that implies B equal, that implies B equal to, इसके साथ में कैंसिल आउट होगा तो हो जाएगा mu naught upon four pi two M upon D cube. Okay, तो ये इसका फाइनल इक्वेशन है। शॉर्ट मैग्नेट बोलते हैं इसको, फॉर शॉर्ट मैग्नेट, छोटा चुंबक, छोटे चुंबक के लिए। छोटा चुंबक का मतलब चुंबक छोटा हो ऐसा नहीं है ना, दूरी के रेस्पेक्ट में छोटा हो। यहां पर रिलेटिव डिग्री है, मतलब रिलेटिव वैल्यू है, इसका तुलनात्मक मान है। ऐसा छोटा सा चुंबक हो ऐसा नहीं, चुंबक चाहे जितना बड़ा हो लेकिन जिस दूरी पर तीव्रता निकालना है उसकी तुलना में छोटा हो। कई बार स्टूडेंट क्या समझ लेते हैं मालूम है कि सर छोटा चुंबक के लिए बताए थे, मतलब वो छोटे से चुंबक के लिए होगा। ऐसा नहीं है, दूरी के कंपैरिजन में देखो यहां पर दूरी से कंपेयर हो रहा है, दूरी के कंपैरिजन में छोटा हो। कभी कभी इतना छोटा चुंबक बड़ा हो जाएगा और इतना बड़ा चुंबक छोटा हो जाएगा, तो आप बोलोगे सर छोटा तो है, ऐसा नहीं है, विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस, दूरी के सापेक्ष होता है, ठीक है। जब बिंदु विषुवतीय रेखा या निरक्षीय रेखा पर स्थित हो, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं इक्वेटोरियल पोजीशन, ये हमारा सेकंड पोजीशन है। देखो मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया था कि दोनों में से एक आपके एग्जाम में आना ही है, या तो ये आएगा या जो मैं कल पढ़ाया वो आएगा।
ये, और ये कहलाता है इंग्लिश में इक्वेटोरियल पोजीशन। क्लियर? तो बोर्ड एग्जाम में दोनों में से एक क्वेश्चन का आना लगभग डिसाइडेड होता है। चलिए फिर यहाँ पर हम डिस्कस करें कि भाई ये निरक्षीय स्थिति होता क्या है। तो ये अपने पास एक दंड चुंबक है और इस दंड चुंबक का ये अक्ष है और ये इसका उदासीन अक्ष है, और ये उदासीन अक्ष ही क्या कहलाता है, इसका निरक्षीय स्थिति कहलाता है, निरक्ष कहलाता है। अब मान लो इस उदासीन अक्ष पर यहाँ पर आप कल्पना करो कि यहाँ पर इस बिंदु P पर हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालना है। ये हमारा जो बार मैग्नेट है ये इसका नॉर्थ पोल है, ये इसका साउथ पोल है, और इसकी जो प्रभावी लंबाई है, जिसको हम इसकी प्रभावकारी लंबाई कहते हैं, ये मान लो यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी जो प्रभावकारी लंबाई है उसको हमने क्या मान लिया है, टू एल मान लिया है, यहाँ से यहाँ तक। क्लियर? अब जब इस बिंदु पर जो एकांक उत्तरी ध्रुव रखेंगे, वो एकांक उत्तरी ध्रुव क्यों रखेंगे हम? क्योंकि हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है। तो जब इस बिंदु पर हम एकांक उत्तरी ध्रुव रखेंगे तो ये जो उत्तरी ध्रुव है वहां के उत्तरी ध्रुव को क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा। इस प्रकार से यहां पर किस तरह का सिचुएशन बनेगा, यहां पर ये नॉर्थ पोल इसको प्रतिकर्षित करेगा और ये साउथ पोल उसको अपनी ओर आकर्षित करेगा। ये तो ये जो लाइन आप देख रहे हो यह प्रतिकर्षित करने का लाइन है ये, और यह इसके आकर्षित करने का लाइन है। मान लो यहाँ पर जहां पर तीव्रता ज्ञात करना है बिंदु P, उसका यहाँ न्यूट्रल पॉइंट से पोजीशन मतलब उसका दूरी मान लो क्या है, ये R है, ये दूरी हमने R मान लिया। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या होगा, L होगा। मान लो ये वाला जो कोण है वो थीटा है, तो चूंकि ये दूरी समान होता है तो यह भी कोण क्या होगा, थीटा होगा। किसी भी त्रिभुज के जब आमने सामने के भुजा बराबर हों तो आमने सामने के कोण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो ये थीटा है तो यह भी थीटा होगा। क्लियर यहाँ तक? अब देखो ये त्रिभुज का बाह्य कोण है, ये त्रिभुज का बाह्य कोण है एन पी एस एक त्रिभुज है, और ये त्रिभुज का बाह्य कोण या बहिष्य कोण है। और आपको मालूम है कि किसी भी त्रिभुज का जो बहिष्य कोण होता है वह दो दूरस्थ अंतः कोणों के योगफल के बराबर होता है। इस प्रकार से यहाँ पर दूरस्थ अंतः कोण थीटा और थीटा है तो दोनों थीटा जुड़ के टू थीटा हो जाएंगे, ये हो जाएगा। देखो भाई एक चीज आप हमेशा ध्यान में रखना कि फिजिक्स में किसी भी फार्मूला डेरिवेशन में सबसे इंपॉर्टेंट होता है फिगर। यदि कोई चित्र दिया हुआ हो तो चित्र को आपको अच्छे से समझना है तो आधा काम आपका ऐसे ही पूरा हो जाता है। जब आप इसको प्रॉपर समझ लेते हैं तो आपका 50% वर्क ऐसी हो गया, क्योंकि पूरा जो डेरिवेशन का स्टेप है वह चित्र पर ही आधारित होता है। ओके, तो क्या हो रहा है, नॉर्थ पोल इस नॉर्थ पोल को प्रतिकर्षित करेगा, तो इसको हम कहेंगे बी एन। बी एन मतलब उत्तरी ध्रुव के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। और ये साउथ पोल क्या करेगा, उसको अपनी ओर आकर्षित करेगा, तो इसको हम कहेंगे बी एस, मतलब दक्षिणी ध्रुव के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। और बी एन और बी एस का जो परिणामी है, इन दोनों का जो परिणामी है वो मान लो ये है जो मैं यहाँ पर बना रहा हूँ, ब्लू कलर के लाइन से यहाँ पर मैं शो कर रहा हूँ, ये परिणामी तीव्रता का डायरेक्शन है। और मान लो परिणामी का मान कितना है, बी है, और यही हमको ज्ञात करना है। तो यह है हमारा फिगर। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण वैल्यू और हम निकाल के रखें। देखो यहाँ से यहाँ तक एल है और यहाँ से यहाँ तक आर है और ये एक समकोण त्रिभुज है, तो ये पी एन क्या है, कर्ण है, तो कर्ण का वैल्यू कितना हो जाएगा पाइथागोरस थ्योरम से, root of R square plus L square, root of R square plus L square हो जाएगा। इस प्रकार से देखो ये इसका वैल्यू होगा। तो मेरे ख्याल से चित्र आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा, और यदि चित्र आपको अच्छे से समझ में आ गया है तो कैलकुलेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो डायग्राम क्लियर है सबको? सबको डायग्राम क्लियर है? डायग्राम में कोई प्रॉब्लम नहीं? चलिए ठीक, वेरी गुड। अब हम इसकी करें गणना। अब हम गणना करें तो गणना में सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, या तो बी एस निकाल लेते हैं या तो बी एन निकाल लेते हैं। तो मान लो हम यहाँ पर सबसे पहले बी एन निकाल लेते हैं, किसी को भी पहले किसी को भी बाद में निकाला जा सकता है। तो मान लो हमने यहाँ पर निकाल लिया बी एन, ये वेक्टर बी एन। तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला क्या होता है, mu naught upon four pi, mu naught upon four pi M upon उसके बीच की दूरी का वर्ग। तो देखो ये नॉर्थ पोल है और इसके बीच का दूरी क्या है, पी एन। इस दूरी का हमने नाम दिया है क्या, पी एन का स्क्वायर। और इसका डायरेक्शन क्या होगा, देखो एन से पी की ओर होगा, इसका डायरेक्शन एन से पी। यहाँ पर मैंने एरो लगाया है, देखो यहाँ पर दिशा वगैरह प्रॉपर बताना जरूरी है, तभी आपको पूरे में पूरे नंबर मिलेंगे। तो एन से पी की ओर इसका डायरेक्शन है, तो यहाँ पर हम इसका डायरेक्शन लिख देंगे एन पी, ऊपर में एरो लगा देंगे। माने ये बताता है कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की दिशा किस ओर है, ये यहाँ पर बताता है। ओके, अब इसी प्रकार से हम निकाल लेते हैं बी एस। चलो अब बी एस निकाल लें, इसका मान यहाँ पर नहीं भरेंगे। यहाँ पर देखो मैं कैलकुलेशन को बहुत क्लियर और शॉर्टकट तरीके से आपको बताता हूँ। वो तब होगा जब आप स्मार्ट वर्क करोगे, मतलब प्रॉपर फार्मूला यूज करोगे तो स्टेप कम हो जाएंगे। तो यहाँ पर जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ वो बहुत ही क्लियर और स्पष्ट है और छोटा है। तो बी एस का मान निकालें, बी एस का मान हो जाएगा mu naught upon four pi और एम अपान एम अपान यहाँ पर देखो इनके बीच की दूरी पी और एस के बीच की दूरी, तो हो जाएगा पी एस, ये हो जाएगा पी एस स्क्वायर। और इसका डायरेक्शन क्या होगा देखो, इसका डायरेक्शन होगा पी से एस की ओर, इसका डायरेक्शन क्योंकि ये आकर्षित कर रहा है तो ये हो जाएगा पी एस और पी एस डायरेक्शन में ये होगा इस तरह से। तो देखो दोनों का वैल्यू निकाल देंगे अपन। अब चूंकि यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात यह है कि पी एन जो है वह पी एस के बराबर है। कैसे देखो, अभी मैंने बताया ये पी एन है और यह पी एस है, चूंकि ये दोनों क्या है, अक्ष के दोनों समान दूरी पर है या दोनों के सामने के कोण बराबर है, भुजा भी बराबर है। अब यहाँ पर देखो दोनों कंडीशन में ये पी एन है और ये पी एस है, और पी एन और पी एस को हमने बराबर बता दिया, बाकी चीज तो अपने आप पहले से बराबर है। कहने का मतलब बी एस और बी एन आपस में बराबर हो जाएंगे, ठीक है। तो देयरफॉर यहां पर हम क्या लिख सकते हैं, देयरफॉर बी एन बराबर बी एस। अब यहां पर ऊपर में एरो नहीं लगाना क्योंकि बी एन और बी एस परिमाण में बराबर है, न कि दिशा में। देखो छोटी छोटी बातों को ध्यान रखना पड़ता है। यहां पर मैंने एरो लगाया है, वहां पर एरो क्यों लगाया है, क्योंकि वहां पर हम उसको दिशा सहित बता रहे हैं। लेकिन यहां पर देखो मैं एरो नहीं लगाया, क्यों, क्योंकि बी एन और बी एस परिमाण में बराबर है, not direction. Direction तो दोनों का अलग अलग है, दोनों परिमाण में बराबर है। अब यहां पर आपको याद होगा कि जब हम इलेवेंथ क्लास में समांतर चतुर्भुज का नियम पढ़ते हैं तो वहां पर एक हम नियम पढ़ते हैं। यहाँ पर बॉक्स में मैं छोटा सा उसको समझा दूं क्योंकि मुझे उसको अभी यूज करना है। ये सब एडिशनल मुझे आपको बताना पड़ता है क्योंकि फिर आप लोग को ध्यान रहता नहीं है, वो मुझे मालूम है। इसको नोट करके आप याद रखोगे क्या कि परिणामी जब ए जो है बी के बराबर होता है, जब दो सदिश परिमाण में आपस में बराबर होते हैं तो इनका जो परिणामी निकालने का फार्मूला होता है वह two A cos theta by two होता है। जब ए बी के बराबर होता है तो उसका परिणामी निकालने का फार्मूला होता है two A cos theta by two. तो यहाँ पर इसलिए हम परिणामी तीव्रता निकालें तो क्या हो जाएगा देखो, देयरफॉर परिणामी तीव्रता, देयरफॉर परिणामी तीव्रता, ये सब फार्मूला कहाँ से आया जानना है तो हमारा जो बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का जो वीडियो है वो आप जरूर देखो, क्योंकि जब तक आपका बेसिक मैथमेटिकल टूल्स <laughs> लगभग हर क्लास में याद दिलाता हूं मैं, वो जब तक स्ट्रांग नहीं होगा तब तक आप फिजिक्स अच्छा नहीं कर सकते। वही तो फिजिक्स का ईंधन है। तो हमारे प्लेलिस्ट में आपको मिलेगा और चारों पांचों मैथमेटिक्स को आप कैलकुलस को, वेक्टर को, सबको अच्छे से पढ़ लो, बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
तो परिणामी तीव्रता निकालेंगे तो बी बराबर क्या हो जाएगा टू, देखो इस फार्मूला से टू और ए मतलब दोनों में से कोई एक सदिश, तो मान लो उसको हमने बी एन मान लिया, B N two B N और कास, यहाँ पर देखो दोनों के बीच का जो एंगल है हम यहाँ पर निकाल के रखे हैं वो कितना है टू थीटा है। तो जैसे सूत्र में थीटा बाई टू होता है यहाँ पर, तो यहाँ पर सूत्र में क्या हो जाएगा cos two theta by two ये होगा। दैट इक्वल, अब यहाँ पर इसके मान को भरें तो टू इंटू बी एन, तो बी एन का वैल्यू क्या होगा mu naught upon four pi, जो अभी पीछे में वैल्यू पुट किया हुआ है बी एन का, और ये हो जाएगा एम अपान, अब ध्यान देना यहाँ पर एम अपान ये बी एन का वैल्यू हम निकाल के रखे हैं पी एन स्क्वायर, एक बार उसका वैल्यू पुट कर देता हूँ मैं, तो हो जाएगा पी एन स्क्वायर और इन टू कास टू टू कटेगा तो हो जाएगा cos theta, that equal mu naught upon four pi, ये टू को मैं इधर लिख रहा हूँ अब ये टू एम हो जाएगा, और अपान, अपान में देखो पी एन का स्क्वायर, तो पी एन का स्क्वायर क्या है देखो ये हम निकाल के रखे हैं पी एन, जिसका वैल्यू है under root R square plus L square, तो जब उसका स्क्वायर है तो रूट हट जाएगा तो R square plus L square हो जाएगा। इस प्रकार से यहाँ पर देखो R square plus L square ये हो गया, और इनटू यहाँ पर देखो कास थीटा, तो कास थीटा का वैल्यू फिर चित्र से देखो क्या होगा भाई, ये कास थीटा, तो कास थीटा निकालेंगे तो ये हो जाएगा आधार बटे कर्ण, तो आधार एल है और कर्ण तो यही है, तो क्या हो जाएगा एल अपान कास थीटा का value L upon under root R square plus L square ये हो जाएगा। अब आगे इसको हम हल करें तो क्या कर सकते हैं देखो, अब इसको हम आगे हल करें तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को हम कितना लिख सकते हैं, यहीं पर लिखता हूं मैं, दैट इंप्लाइज बी इक्वल, ये देखो two M L, two M L है ना, यहाँ से आप समझ गए होंगे कि ये टू एम और एल क्या बन जाएगा कैपिटल एम, मतलब चुंबकीय आघूर्ण बन जाएगा। तो ये हो जाएगा mu naught upon four pi और ये हो गया कैपिटल एम और upon R square plus L square का घात यहाँ पर एक है और यहाँ पर root of R square plus L square मतलब R square plus L square का घात कितना है एक बटे दो है, तो एक धन एक बटे दो तीन बटे दो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा R square plus L square का होल पावर थ्री बाई टू। ये इसका फाइनल इक्वेशन हो जाएगा, ये इसका अंतिम सूत्र हो जाएगा जो कि निरक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के लिए फार्मूला होगा। ये इसका फाइनल इक्वेशन है, बहुत आसान कैलकुलेशन है। अब यहाँ पर जैसे मैंने आपको प्रीवियस क्लास में समझाया था कि यदि इसकी जो प्रभावकारी लंबाई है मतलब टू एल, ये बहुत छोटा हो किससे, आर से, मतलब छोटे चुंबक के लिए, यदि छोटा चुंबक हो, शॉर्ट मैग्नेट हो, तो उस कंडीशन में हम एल को नेग्लिजिबल मान सकते हैं। ये जब एल को नेग्लिजिबल मान लेंगे तो आर स्क्वायर का घात तीन बटे दो हो जाएगा, तो आर स्क्वायर का घात तीन बटे दो, दो दो कटेगा तो कितना हो जाएगा आर क्यूब। तो उस कंडीशन में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो होगा उसका वैल्यू हो जाएगा B equal to mu naught upon four pi, और ये हो जाएगा एम अपान ये, ये तो कैंसिल आउट हो गया, तो M upon R cube, M upon R cube, ये इसका फार्मूला हो जाएगा। या डी संकेत लेंगे तो डी हो जाएगा, संकेतों का कोई वैल्यू नहीं है, कभी भी आप डी ले लो आर ले लो, एम अपान आर क्यूब होगा, डी लिया था ठीक, तो डी ही कर दें क्या, क्योंकि दोनों का तुलना करना है तो कंफ्यूजन ना हो। चलो मैं डी ही कर देता हूं इसको, कोई बड़ी बात नहीं है, चलो ताकि कंफ्यूजन ना हो, इससे कुछ नहीं होना है ना, लेकिन मैं कर देता हूं डी। जहां जहां आर है, बस एक दो जगह तो यूज हुआ है, जहां जहां आर है वो मैं डी कर देता हूं, क्योंकि दोनों फार्मूला का भी अपने को तुलना भी करना है ना, दोनों फार्मूला का तुलना भी करना है, तो सिमिलरिटी रहे। अलग अलग दिन में पढ़ाने से ऐसे ही होता है, सेम डेट में पढ़ाया होता तो संकेत को वही लिया होता। आप लोग भी करेक्ट, ये जरूरी नहीं है, लेकिन चूंकि दोनों का तुलना करना है इसलिए मैं इसको कर दे रहा हूं, ठीक है। चलो देखो, ये डी दूरी ले लो, ये होगा D square plus L square, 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 और यहाँ पर हो जाएगा डी क्यूब। क्लियर? और कहीं तो नहीं बच गया ना? ठीक, तो ये फार्मूला है छोटे चुंबक के लिए। स्पेशल नोट ये है कि छोटे चुंबक के लिए, छोटे चुंबक के लिए मतलब यदि मैग्नेट का लेंथ छोटा हो तो उस कंडीशन में हमने अक्षीय स्थिति में तीव्रता पढ़ा। अक्षीय स्थिति में, अक्षीय स्थिति में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को मान लो मैं बी वन कह दूं, तो बी वन इक्वल टू हमने पढ़ा mu naught upon four pi two M upon D cube. और अभी हमने पढ़ा निरक्षीय स्थिति में, अभी हमने पढ़ा निरक्षीय स्थिति में, तो निरक्षीय स्थिति में B two equal to mu naught upon four pi M upon D cube, ये हमने पढ़ा। तो दोनों में रिलेशन क्या हो जाएगा? देखो यहाँ पर सूत्र से स्पष्ट है कि अक्षीय स्थिति में जो तीव्रता है वह निरक्षीय स्थिति की तीव्रता की कितनी है, दो गुनी है, टू टाइम्स है। तो देयरफॉर, देयरफॉर हम क्या लिख सकते हैं कि अक्षीय स्थिति में जो तीव्रता है बी वन, ये टू टाइम्स ऑफ द निरक्षीय स्थिति होगा, मतलब छोटे चुंबक के, वो भी ध्यान रखना सिर्फ छोटे चुंबक के लिए। तो किसी भी शार्ट मैग्नेट के लिए अक्षीय स्थिति में जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है वह निरक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की दो गुनी होती है। इस कंडीशन को आपको ध्यान रखना, सब इलेक्ट्रिसिटी में आप पढ़ चुके हो, ये सब चीज इलेक्ट्रिसिटी में आप पढ़ चुके हो। एक दिन का और क्लास अभी इलेक्ट्रिसिटी पर रिपीट होगा, उसके बाद फिर आप नए कॉन्सेप्ट पर चले आओगे। तो समझ में आ गई इतनी बात आपको। नेक्स्ट अब हमको पढ़ना है किसी भी स्थिति पर, मतलब एनी पोजीशन, किसी भी स्थिति पर मतलब एनी पोजीशन। अच्छा, एनी पोजीशन के बारे में खास बातें हैं, ध्यान रखना। यह सिर्फ two L is very less than D के लिए लागू होता है, बाकी सबके लागू नहीं होता। एनी पोजीशन पर तीव्रता हम तभी निकाल सकते हैं जब चुंबक क्या है, छोटा हो, मतलब चुंबक की जो प्रभावकारी लंबाई हो है वो क्या है, क्या है, बहुत कम हो दूरी की तुलना में, तब ये हो पाता है। ठीक है, चलिए तो कैसे होगा इसके लिए पहले हम कंडीशन बना लें कि एनी पोजीशन होता क्या है। पहले तो ये देखो एनी पोजीशन है क्या, तो ये मान लो ए अक्ष है और ये उदासीन अक्ष है, और जिस बिंदु पर तीव्रता ज्ञात करना है, जिस बिंदु पर तीव्रता ज्ञात करना है वह बिंदु मान लो यहां पर है। इस बिंदु पर मान लो हमको तीव्रता ज्ञात करना है। तो देखो यह बिंदु न तो अक्ष में है न तो न्यूट्रल एक्सिस में है, उदासीन अक्ष में है, मतलब एनी पोजीशन पर है। और हमारे पास कोई दंड चुंबक है, वो सपोज हम इमेजिन करते हैं, कल्पना करते हैं कि ये हमारा दंड चुंबक इस प्रकार से रखा हुआ है, तो इसका एनी पोजीशन हो गया। अब यहां पर हमको करना क्या है, इसके जो कंपोनेंट्स हैं थोड़ा ध्यान से समझना, यहाँ पर ये सब समझना बहुत जरूरी है। ये मान लो थीटा कोण बनाया हुआ है, ये पॉइंट पी, तो यहाँ पर इसकी, इसकी जो दिशा है, मतलब इसके चुंबकीय आघूर्ण का जो घटक है, इसको हम दो तरीके से निकाल सकते हैं। पहला घटक क्या हो जाएगा, ये क्षैतिज घटक होगा, ये ऊर्ध्वाधर घटक होगा, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र, सॉरी, चुंबकीय आघूर्ण जो होता है, चुंबकीय आघूर्ण सदिश राशि है और सदिश राशि का हम वियोजन कर सकते हैं, सदिश राशि का सदिश वियोजन किया जा सकता है। तो मान लो इस चुंबक का जो चुंबकीय आघूर्ण है कैपिटल एम है। बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि मेरा जहां तक एक्सपीरियंस है इस टॉपिक को बहुत स्टूडेंट थोड़ा कठिन समझते हैं, नहीं समझ पाते, इसलिए एक एक वर्ड बहुत ध्यान से सुनो। तो मान लो इस चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण कैपिटल एम है, तो यहाँ पर जैसे कि दिखाया गया है चित्र में देखो, ये कोण थीटा है तो ये कोण भी थीटा होगा, संगत कोण है, देखो दोनों समांतर रेखा है, तिर्यक रेखा काट रही है, संगत कोण। तो चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय आघूर्ण कैपिटल एम का जो ये वाला घटक होगा वो थीटा के पास है तो एम कास थीटा होगा, और ये वाला जो घटक है वह चुंबक का दूर का घटक है तो एम साइन थीटा होगा, ऐसा होगा। इस तरह से इसके घटक होंगे। और ये जो बिंदु P जहां पर हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालना है, वह मान लो चुंबक के केंद्र से वह मान लो डी दूरी पर रखा हुआ है, ये डी दूरी पर है और चुंबक की प्रभावकारी लंबाई टू एल है। अब यहाँ पर मेथड यह है कि हमको इस दंड चुंबक को बारी बारी से घुमा के, इस दंड चुंबक को बारी बारी से मूव करके इस बिंदु को एक बार उसके अक्षीय स्थिति में लाना है और एक बार उसके निरक्षीय स्थिति में लाना है। मतलब चुंबक को घुमाना है, बिंदु तो अपने जगह स्थिर है, बिंदु अपनी जगह स्थिर है, जैसे ऐसा चुंबक रखा है इसको ऐसे घुमाएंगे, ऐसे घुमाएंगे, इस तरह से चुंबक को घुमाया जाए तो कैसा सिचुएशन बनेगा, मैं फिगर में आपको एक्सप्लेन कर देता हूं, घुमा के देखो। एक बार इस चुंबक को हमने ऐसा घुमा दिया, एक मिनट इसको डॉटेड लाइन से बनाता हूं तो ज़्यादा समझ में आएगा, क्योंकि वो एक तरह से इमेजिनेशन है तो ज़्यादा क्लियर होता है ना। ये हमने चुंबक को एक बार ऐसा घुमाया, अब ऐसा घुमाने से इसके अक्ष में आ गया। फिर हमने अपने चुंबक को ऐसा घुमाया, अब देखो इस कंडीशन में उसको उदासीन अक्ष में आ गया है ये पॉइंट। तो देखो ये जो पॉइंट P है, यह पॉइंट एक बार इसके साथ अक्षीय स्थिति में है और इसके साथ में क्या है, वो निरक्षीय स्थिति में है। तो हम चुंबक को दो बार मूव करेंगे अक्षीय स्थिति और निरक्षीय स्थिति के लिए, और दो बार घुमाने के बाद क्या करेंगे, हम उसकी गणना करेंगे। तो ये इसका कंप्लीट सिचुएशन है। अब हम इसकी गणना करते हैं। गणना बहुत आसान है। देखो मैं बार बार एक बात आपको बोलता हूँ कि कॉन्सेप्ट क्लियर हो और इस तरह से फिगर आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया गया है तो आपको कैलकुलेशन सबसे आसान पार्ट होता है। तो गणना स्टार्ट करें हम, और सबसे पहले लिखें अक्षीय स्थिति में।
मतलब जब उसको अक्षीय स्थिति में लाया गया है, जब बिंदु को अक्षीय स्थिति में लाया गया है, तो इस बिंदु को जब अक्षीय स्थिति में लाएंगे तो उस समय चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान कितना होगा, इसको मान लो हमने बी वन मान लिया, तो बी वन इक्वल टू हो जाएगा mu naught upon four pi, और यह होगा टू एम, टू एम। अब देखो अक्षीय स्थिति माने ये इसका अक्षीय स्थिति है और अक्षीय स्थिति के समानांतर एम कास थीटा है, तो यहाँ पर एम का जो घटक लिखा जाएगा वह एम कास थीटा लिखा जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा टू एम कास थीटा, ये उसका घटक हो जाएगा टू एम कास थीटा, मतलब हम क्षैतिज स्थिति में लेंगे, मतलब उसमें कास थीटा घटक लेंगे, और बीच की दूरी का क्यूब होता है तो ये डी क्यूब हो जाएगा, ये हो जाएगा टू एम कास थीटा अक्षीय स्थिति में। अब इसी को यदि हम निरक्षीय स्थिति में निकालें तो क्या फार्मूला होगा, देखो, तथा निरक्षीय स्थिति में, तथा निरक्षीय स्थिति में यदि हम इसको निरक्षीय स्थिति में निकालें तो निरक्षीय स्थिति में इसका value B two equal to क्या हो जाएगा, mu naught upon four pi, और ये हो जाएगा M sine theta, M sine theta upon D cube, M sine theta upon D cube ये हो जाएगा। तो बी वन का वैल्यू हो गया, बी टू का वैल्यू हो गया। अब आपको पता है कि बी वन अक्षीय स्थिति है, बी टू निरक्षीय स्थिति है, और अक्षीय स्थिति निरक्षीय स्थिति के लंबवत होता है। तो परिणामी तीव्रता निकालने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों का रिजल्टेंट निकालेंगे तो पाइथागोरस थ्योरम से। तो इसलिए परिणामी तीव्रता, इसलिए परिणामी तीव्रता B बराबर अंडर रूट ऑफ ये हो जाएगा B one square plus B two square, ये होगा दैट इक्वल। अब इसके वैल्यू को हम पुटअप कर देते हैं, तो रूट ऑफ बी वन का वैल्यू क्या होगा, mu naught upon four pi two M cos theta upon D cube, ये हो जाएगा इसका होल स्क्वायर, और प्लस बी टू का वैल्यू हमने क्या निकाला है, mu naught upon four pi M sine theta, M sine theta upon D cube का होल स्क्वायर, ये निकाला है। दैट इक्वल, अब दोनों में ध्यान देना, दोनों में क्या होगा यहाँ पर mu naught upon four pi, mu naught upon four pi, और ये एम डी क्यूब, ये सब कॉमन है, एम तो ये सब कॉमन है, उसको बाहर निकाल लेते हैं। तो बाहर निकालेंगे तो इसमें वर्ग लगा हुआ है और रूट के बाहर आएगा तो वर्ग उसमें से हट जाएगा, तो क्या हो जाएगा ये mu naught upon four pi M upon D cube, इतना बाहर निकल जाएगा। तो अंडर रूट के अंदर ये टू का स्क्वायर मतलब फोर और कास का स्क्वायर कास स्क्वायर थीटा और प्लस यहाँ से बच जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, इस तरह से। अब इसको हम आगे सॉल्व करें तो आगे सॉल्व करने पर क्या होगा, आगे सॉल्व होने पर क्या होगा देखो, ये हम साइन थीटा को कॉस थीटा, या तो दोनों को कॉस बना लेते हैं या दोनों को साइन बना लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करें, साइन को कॉस बना लेते हैं। तो देयरफॉर अब यहाँ पर हो जाएगा B equal to mu naught upon four pi M capital M ना अपान डी क्यूब और रूट के अंदर में ये हो जाएगा फोर कॉस स्क्वायर थीटा और प्लस साइन स्क्वायर थीटा को लिख सकते हैं अपन one minus cos square theta. Sine square theta को one minus cos square theta लिखा जा सकता है। तो दैट इंप्लाइज अब इसका वैल्यू हो जाएगा B equal to mu naught upon four pi ये एम अपान डी क्यूब और रूट के अंदर में ये फोर कास स्क्वायर थीटा में से एक कास स्क्वायर थीटा माइनस होगा तो हो जाएगा three cos square theta plus one. ये हो गया एनी पोजीशन पर, मतलब किसी भी स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के लिए फार्मूला। ये एनी पोजीशन पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के लिए फार्मूला है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एनी पोजीशन सिर्फ शॉर्ट मैग्नेट के लिए अप्लाई होता है, ठीक है। इसको और कई तरीके से लिखा जा सकता है, साइन के फॉर्म में भी लिखा जा सकता है, या यहाँ पर जैसे फोर साइन स्क्वायर थीटा है, कास स्क्वायर, उसमें से एक को ले लो, एक कास स्क्वायर थीटा को sine square theta plus cos square theta, तो तीन बचेगा, तो थ्री कास स्क्वायर थीटा। कई तरीके से सोचा जा सकता है। इस फार्मूला को साइन के फॉर्म में भी लिखा जा सकता है। जब इसमें हम न्यूमेरिकल बनाते हैं तो थीटा का वैल्यू दिया रहता है, जब इसमें हम न्यूमेरिकल्स बनाते हैं तो थीटा का वैल्यू दिया रहता है, तो थीटा चाहे साइन थीटा के फॉर्म में पुट करो चाहे कास थीटा के फॉर्म में पुट करो, वैल्यू तो दोनों में आप लिख सकते हो। इस प्रकार से सॉल्व होता है, ठीक है। तो ये हमारा आज कंप्लीट हो गया इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, मतलब चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने का तीन कंडीशन। इसके पहले वाले क्लास में मैंने आपको एक्सियल पोजीशन बताया था, मतलब अक्षीय स्थिति, और आज के क्लास में मैंने आपको बताया निरक्षीय स्थिति माने इक्वेटोरियल पोजीशन इंग्लिश में, और फिर मैंने आपको बताया एनी पोजीशन, कोई भी स्थिति। तो यहाँ पर हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब इसमें मैग्नेट जैसा जो टॉपिक है, सॉरी इलेक्ट्रिसिटी जैसा जो टॉपिक है, उसमें तीन टॉपिक बच गए। वो कौन कौन सा है? बार मैग्नेट पर टार्क मतलब बल आघूर्ण, फिर उस पर कार्य और फिर उस पर स्थितिज ऊर्जा। इतना टॉपिक पढ़ने के बाद जो मैग्नेट में आप शुरू करोगे पढ़ाई, वह आपके लिए नया होगा, इलेक्ट्रिसिटी से थोड़ा अलग होगा। ओके, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में छड़ चुंबक पर बल आघूर्ण, ये है हमारा आज का टॉपिक। एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, उसमें कोई छड़ चुंबक है और उस पर हमको बल आघूर्ण निकालना है। Torque on a bar magnet in a uniform magnetic field.
तो आपको ये बात पहले से पता है कि बल आघूर्ण क्या होता है, ये आप इलेवेंथ क्लास में भी पढ़े हो बल आघूर्ण क्या होता है, और ट्वेल्थ क्लास में भी आपको इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर में पढ़ाया गया है। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, जैसे यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड होता है उसी प्रकार से यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होता है। एक समान चुंबकीय क्षेत्र का मतलब होता है ऐसा चुंबकीय क्षेत्र जिसके प्रत्येक बिंदु पर, ऐसा चुंबकीय क्षेत्र जिसके प्रत्येक बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता समान तथा उसकी दिशा भी समान हो, ऐसा क्षेत्र एक समान चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। तो एक समान चुंबकीय क्षेत्र है कोई, और उस एक समान चुंबकीय क्षेत्र में हमने किसी दंड चुंबक को लटका के रखा है। तो दंड चुंबक को लटकाने पर उसमें जो बल आघूर्ण उत्पन्न होता है उस बल आघूर्ण का अपने को गणना करना है, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम एक चित्र बनाएं और चित्र में शो करें कि किस तरह से ये सिचुएशन है। तो ये है एक समान चुंबकीय क्षेत्र जो आप यहाँ पर देख रहे हो, ये मैंने बना दिया एक समान चुंबकीय क्षेत्र, और इसकी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता मान लो बी है। अब इस एक समान चुंबकीय क्षेत्र में एक दंड चुंबक स्वतंत्रता पूर्वक लटका हुआ है। तो चलो एक दंड चुंबक हम स्वतंत्रता पूर्वक लटका देते हैं। ये एक दंड चुंबक है और इस तरह से यह चुंबकीय क्षेत्र में लटका हुआ है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में लटका हुआ है। यह सपोज चुंबक का अक्ष है, यह चुंबक का अक्ष है। अब जब इस प्रकार से इस दंड चुंबक को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में लटकाएंगे तो मान लो यह क्या है, अपने चुंबकीय क्षेत्र से थीटा कोण बना के लटका हुआ है। अब आपको मालूम है, मान लो ये इसका नॉर्थ पोल है और ये मान लो इसका साउथ पोल है, इस तरह से नॉर्थ और साउथ पोल। तो एक समान चुंबकीय क्षेत्र क्या करेगा, इसको अपने समानांतर लाने का प्रयास करेगा, क्योंकि ये चुंबकीय क्षेत्र इसको अपनी तरफ बल लगाएगा और अपनी ओर खींचेगा। और आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा हुआ, आपको मालूम है कि जब किसी भी पिंड पर दो समान बल एक दूसरे के ठीक विपरीत दिशा में कार्य करते हैं तो उन्हें हम बल युग्म कहते हैं, फोर्स ऑफ कपल कहते हैं, उन्हें बल युग्म कहते हैं। ओके, तो यहां पर देखो ये जो नॉर्थ पोल है इसमें ऊपर की ओर बल लगेगा, यहां पर देखो एक बल ऊपर लगेगा और इसके ठीक विपरीत दिशा में एक बल इधर लगेगा। तो यहां पर बल युग्म का निर्माण होगा। और जब भी बल युग्म का निर्माण होता है, फोर्स ऑफ कपल होता है, तो वहां पर टार्क डेवलप होता है। तो ये जो फोर्स ऑफ कपल डेवलप हुआ जिसका वैल्यू क्या हो जाएगा, देखो इसका वैल्यू होगा फोर्स एफ इक्वल टू होता है एम इंटू बी। ये मैंने आपको प्रीवियस क्लास में समझाया हुआ है, ठीक है।
और ये हो जाएगा एम बी, ये एम बी हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से देखो ये एम बी फोर्स इधर और एम बी फोर्स इधर, दोनों दिशा में ये कार्य करेगा, फोर्स ऑफ कपल। और इस तरह से जब इसमें बल युग्म का निर्माण होगा तो ये क्या होगा, टार्क डेवलप होगा, जिसके कारण मैग्नेट क्या होता है, रोटेट होने लगेगा, टार्क डेवलप होगा बल युग्म के कारण। तो टार्क का जो वैल्यू होता है, यहां पर हम उसका गणना करें बल आघूर्ण का, यहां पर हम बल आघूर्ण टार्क टा बराबर होता है बल गुणित लंबवत दूरी, बलों के बीच की लंबवत दूरी। ये क्या होता है, टार्क का टा का फार्मूला होता है बल गुणित लंबवत दूरी, दोनों में से कोई एक बल और उनके बीच की लंबवत दूरी, ये क्या कहलाता है, बल आघूर्ण कहलाता है। तो यहां पर देखो बल का मान F है तो हम उसका वैल्यू पुट कर देते हैं F। ये हमने बल का मान भर दिया F और इनटू दोनों के बीच की लंबवत दूरी। तो देखो दोनों के बीच की लंबवत दूरी यहां पर हम देखें तो मान लो इस चुंबक की जो प्रभावकारी लंबाई है, मान लो इस चुंबक की प्रभावकारी लंबाई है ये, इसको हमने टू एल लिया, इसकी प्रभावकारी लंबाई को हमने मान लो टू एल लिया, तो ये इसके बीच की दूरी नहीं होगी, क्योंकि आपको मालूम है कि बल आघूर्ण निकालने के लिए हमको लंबवत दूरी चाहिए, परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए, और ये देखो तिरछी दूरी है। तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर देखो ये वाले लाइन को हमने पीछे बढ़ाया और इस लाइन को पीछे बढ़ाकर इस लाइन से हमने इसमें लंब डाला, ये हमने इस लाइन में लंब डाल दिया। अब इनके बीच की जो लंबवत दूरी होगी वह यह दूरी होगी एस, और मान लो इस बिंदु का नाम है P, तो इन दोनों बलों के बीच की दूरी देखो, एक एमबी बल का डायरेक्शन ये है और एक बल का डायरेक्शन ये है, तो इस बल और इस बल के बीच की जो लंबवत दूरी होगी ये दूरी होगी एस पी, इस बराबर हो जाएगा बल गुणित लंबवत दूरी माने एफ इंटू हम इसको क्या कह सकते हैं, एस पी कह सकते हैं। बल गुणित लंबवत दूरी का मान कितना हो जाएगा, एस पी हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो कि एस पी का मान हमको यहाँ पर निकालना है कि भाई एस पी का वैल्यू क्या है। तो एस पी का वैल्यू निकालने के लिए हम इस ट्राइंगल में आएंगे और देखो ये चूंकि थीटा कोण है, ये चूंकि थीटा कोण है तो यह भी थीटा कोण होगा, ये एकांतर कोण है क्योंकि ये दोनों रेखा समानांतर है और ये तिर्यक रेखा है, तो ये कोण इस कोण के बराबर होगा। ये क्या है, एकांतर कोण है। तो अब त्रिभुज यहाँ पर मैं अलग से निकाल रहा हूं, यहाँ पर उसको मैं अलग से निकाल के आपको शो कर रहा हूं। यहाँ पर त्रिभुज किसमें, ये त्रिभुज है अपने पास एस एन पी, तो त्रिभुज एस एन पी में, इस त्रिभुज में यदि मैं साइन थीटा निकालूं, यदि इस त्रिभुज में मैं साइन थीटा निकालूं तो साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण होगा। तो ये थीटा है तो सामने एस पी लंब है और एस एन क्या है, कर्ण है, तो S P upon S N हो जाएगा। इस प्रकार से ये हो जाएगा S P upon S N, ऐसा होगा। अब यहां से हम एस पी का वैल्यू निकालें तो एस पी इक्वल टू ये जो एस एन है, ये एस एन जो आप देख रहे हो एस से एन तक इसकी लंबाई कितनी है, टू एल। तो एस एन को इधर ट्रांसफर कर दिया साइन थीटा के साथ और उसको टू एल लिख दिया, तो ये हो जाएगा टू एल साइन थीटा, ये हो जाएगा टू एल साइन थीटा, इस तरह से। अब हम इस एस पी के मान को यहां पर पुटअप कर देते हैं इस जगह पे, तो क्या हो जाएगा देखो, दैट इक्वल, अब सभी मान को पुट करते हैं, एफ का मान कितना है, एम बी है, तो एफ को मैंने लिख दिया एम बी और एस पी के वैल्यू लिख दिया two L into sine theta, तो two L into sine theta हो जाएगा। दैट इक्वल, आगे अब इसको सॉल्व किया जाए तो यहाँ पर देखो एम और टू एल, आपको मालूम है कि ये जो एम है और ये जो टू एल है, इन दोनों का गुणनफल क्या हो जाएगा, कैपिटल एम हो जाएगा, क्योंकि वो चुंबकीय आघूर्ण हो जाएगा। तब ये बन जाएगा एम और इंटू बी और इंटू साइन थीटा, तो टा बराबर मिल जाएगा एम बी साइन थीटा। ये बल आघूर्ण निकालने का फार्मूला है। इस प्रकार से टा बराबर एम बी साइन थीटा होता है, ये बहुत महत्वपूर्ण फार्मूला है, ध्यान रखना। टा बराबर एम बी साइन थीटा, ये बल आघूर्ण का फार्मूला होगा। लेकिन अब यदि इसको हम सदिश रूप में लिखना चाहें, बल आघूर्ण क्या है, सदिश राशि है, तो जब इसको हम सदिश रूप में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, हमको सदिश बीजगणित से पता है कि ए क्रॉस बी, ए और बी का जो क्रॉस प्रोडक्ट होता है वह ए बी साइन थीटा होता है। ए क्रॉस बी का वैल्यू क्या होता है, ए बी साइन थीटा होता है। तो यहाँ पर देखो यह है एम और बी साइन थीटा, तो आप इसके साथ इसका कंपेयर करो तो जहां ए का मान है वहां पर एम है और जहां वहां पर बी का मान है बी है। इस प्रकार से इसको क्या लिखा जा सकता है, देयरफॉर इसको हम आगे सदिश रूप में लिख सकते हैं, वेक्टर टा इक्वल टू लिख सकते हैं एम क्रॉस बी, मतलब एम और क्रॉस का क्रॉस प्रोडक्ट इसको लिखा जा सकता है। इस प्रकार से इसको हम सदिश रूप में ऐसा प्रदर्शित कर सकते हैं, क्योंकि सदिश निरूपण भी अपने को पता होना चाहिए। किसी न्यूमेरिकल्स में मान लो हमको एम और बी का मान सदिश रूप में दिया हुआ है, मान लो किसी न्यूमेरिकल में चुंबकीय आघूर्ण मतलब कैपिटल एम का मान और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता मतलब बी का मान, ठीक है, तो वो सदिश रूप में मान लो दिया है, तब हम क्रॉस प्रोडक्ट करके हम उसको निकालेंगे। इस प्रकार से क्रॉस प्रोडक्ट का भी अपने को फार्मूला पता होना चाहिए। तो ये दो फार्मूला है जो बल आघूर्ण का हमको गणना कराता है। अब आगे हम देखेंगे इसके स्पेशल कंडीशंस कि बल आघूर्ण का अलग अलग स्पेशल केस में मान क्या क्या होता है, ठीक है। तो ये सब हम पढ़े हुए हैं इलेक्ट्रिसिटी में, इसको हम दोबारा पढ़ रहे हैं। चलिए आप इसको एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम देखते हैं इसका स्पेशल कंडीशन। ओके, यदि कुछ स्टूडेंट क्लास लेट ज्वाइन करते हैं, कुछ स्टूडेंट क्लास लेट ज्वाइन करते हैं तो स्टार्ट हो चुका रहता है क्लास, तो थोड़ा समझ में आने में प्रॉब्लम होता है। नेचुरली फिजिक्स का क्लास है वो तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। तो ऐसे स्टूडेंट बाद में इमीडिएट शुरू से वीडियो को एक बार देख लिया करो, तो आपको वो समझ में आ जाएगा और उसके बाद फिर आप नोट्स बना सकते हो। इसलिए आपको एक बार वीडियो को रिवाइज कर लेना चाहिए। ओके, ठीक है। चलिए अब हम देखें इस पर स्पेशल केस। स्पेशल केस में सबसे पहले हम ये देखें कि यदि थीटा का मान, यदि थीटा क्या हो, जीरो डिग्री हो, यदि थीटा जीरो डिग्री हो तो क्या होगा। थीटा जीरो डिग्री होने का मतलब यहाँ चित्र में आप देखो, यदि इस मान को मैं जीरो डिग्री कर दूं तो ये जो बार मैग्नेट देख रहे हो वो क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र के समांतर हो जाएगा। मतलब चुंबक जो है चुंबकीय क्षेत्र के समांतर हो जाएगा। तो थीटा को जीरो डिग्री कर दिया जाए तो समांतर हो जाएगा। जब चुंबकीय क्षेत्र के समांतर हो जाएगा और इस कंडीशन में यदि हम टार्क निकालना चाहें तो इस कंडीशन में इसका जो टार्क है वो कितना हो जाएगा, M B M B sine zero, और साइन जीरो का वैल्यू जीरो होता है तो देयरफॉर उस समय टा का जो वैल्यू है वह जीरो हो जाएगा और यह इसका मिनिमम वैल्यू हो जाएगा। इस प्रकार से यह मिनिमम हो जाएगा और टार्क जीरो हो जाएगा, इसका मिनिमम वैल्यू होता है। तो इसके स्पेशल केस में यदि थीटा जीरो डिग्री हो तो टार्क का वैल्यू जीरो होता है। That means हम क्या कह सकते हैं इसको कि यदि कोई चुंबक, ध्यान से सुनना, यदि कोई चुंबक किसी चुंबकीय क्षेत्र के समानांतर रखा गया हो, यदि कोई चुंबक किसी चुंबकीय क्षेत्र के समानांतर रखा गया हो तो उस कंडीशन में उसमें चुंबकीय आघूर्ण शून्य होता है। मतलब यदि मैं चित्र के रूप में आपको उसको बताऊं तो ऐसा कर सकते हैं, ये मान लो चुंबकीय क्षेत्र है, ये मान लो चुंबकीय क्षेत्र है और हमारा जो चुंबक है वो ऐसा रखा हुआ है ये। तो मान लो इस कंडीशन में हो, चुंबकीय क्षेत्र ऐसा हो और मैग्नेट यदि ऐसा रखा हो तो इस कंडीशन में चुंबकीय आघूर्ण का वैल्यू जीरो होता है, ये ध्यान में रखना। ओके, चलिए अब हम देखते हैं सेकंड इसका केस। तो सेकंड केस में हम देखें जब थीटा 90 डिग्री होता है, case number two, second number special case में यदि थीटा का वैल्यू 90 अंश हो, मतलब क्या हो, वो लंबवत हो, मतलब वो लंबवत हो, थीटा का वैल्यू 90 डिग्री हो मतलब वो लंबवत हो, और लंबवत होने के कंडीशन में टा का जो वैल्यू होगा, टा इक्वल टू हो जाएगा M B sine 90 degree, M B sine 90 होगा, और साइन 90 का वैल्यू 1 होता है, साइन 90 का वैल्यू 1 होता है और जो कि उसका सबसे बड़ा वैल्यू है, तो उस कंडीशन में टा का जो वैल्यू है वह मैक्सिमम होगा और वह एम बी के बराबर हो जाएगा। ये इसका मैक्सिमम वैल्यू होता है। माने ये किस तरह का कंडीशन है, यदि चित्र की सहायता से आपको बताऊं तो ये चुंबकीय क्षेत्र है और चुंबक इसके लंबवत रखा हुआ है, चुंबक ऐसा रखा हुआ है ऐसा। तो चुंबक जब ऐसा रखा हुआ हो, ध्यान रखना ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है और ये चुंबक है। जब चुंबक ऐसा रखा हो तो उस समय बल आघूर्ण क्या होता है, अधिकतम होता है। तो थीटा का वैल्यू जब 90 डिग्री हो तो यह मैक्सिमम होता है। ओके, तो यह है बल आघूर्ण दंड चुंबक पर। आप लोग मैक्सिमम स्टूडेंट अपने चैटिंग में लगे रहते हो और मैं आपके चैट पढ़ के आपके साथ इन्वॉल्व हो गया, तब तो खत्म। एक तो आप लोग डिस्टर्ब रहते हो, उसको पढ़ के मैं डिस्टर्ब हो जाऊं, तो जो पढ़ने आया है उसका तो हो गया काम। तो भैया जितने देर तक मैं कंसंट्रेट होके पढ़ाता हूं मुझे पढ़ाने दो, बाकी जिस जिनको उसमें लगे रहना है लगे रह, लगे रहो, मैं क्या कर सकता हूँ। क्योंकि एक चीज़ आप याद कर लेना, यह इंपॉर्टेंट टाइम लाइफ में दोबारा रिटर्न नहीं आने वाला है। और यही छोटे-छोटे मोमेंट आगे चल के हमारा पूरा भविष्य निर्माण करते हैं, अच्छा भी और बुरा भी। तो आपको सोचना है उसको। और मैं इसको पढ़ के उसमें इन्वॉल्व रहूं तो इस पर वर्क कब करूंगा मैं, बीच-बीच में देख लेता हूं मैं, लेकिन वो पॉसिबल नहीं है, है कि नहीं।
एक तो आप लोगों में से बहुत लोग वहां पर डिस्टर्ब रहते हो, मुझे मालूम है, मैं कर क्या सकता हूं। एक चीज आप हमेशा नोट कर लो, इस ब्रह्मांड में कोई भी ताकत आपको अपने दम पर सक्सेस नहीं करा सकती। ऐसा कोई पावर ही नहीं बना जो आपको अपने दम पर सक्सेस करा दे। हम तो बहुत सामान्य छोटे से इंसान हैं। हर इंसान अपने दम पर सक्सेस होता है, अपने हार्ड वर्क पर, अपने मेहनत पर, अपने फोकस पर, अपने कंसंट्रेशन पर, अपने लगन पर ही सक्सेस होता है। वो चीज़ डेवलप करो। और बाकी एक चीज़ तो आप नोट कर लो कि दो चार पाँच साल लाइफ का जो इम्पोर्टेंट टाइम है, ये दो चार पाँच साल को वेस्ट करने के बाद ओनली पछतावा रहता है। मुझे मालूम है, मैं बहुत लंबे समय से बच्चों के कांटेक्ट में हूँ, twenty three twenty four year से मैं पढ़ा रहा हूँ। ऑनलाइन बच्चे, बच्चों के इतने कांटेक्ट में हूँ तो आप तो ऑफलाइन में, ऑनलाइन में तो भाई आप लोग केवल इस तरह से मेरे सामने हो, क्या कर सकते हैं। अब आप बोलते हैं सर आप भी इन्वॉल्व हो, सर चैटिंग नहीं पढ़ते, सर कुछ बोल, मैं प्रॉपर क्वेश्चन के जवाब देता हूँ जो फिजिक्स से रिलेवेंट हैं, बाकी के लिए मेरे पास टाइम नहीं है, सॉरी बाकी के लिए टाइम नहीं है। चलिए अब हम देखें एक समान चुंबकीय क्षेत्र में छड़ चुंबक पर किया गया कार्य। अब जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं ये क्या है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में छड़ चुंबक पर किया गया कार्य। देखो जब बल आघूर्ण लगता है तो बल आघूर्ण एक तरह से बल है, और जब बल कार्य करेगा, बल किसी पर लगाया जाएगा तो नेचुरली उसमें कार्य होगा, तो उस पर क्या होगा, कार्य होगा, और उस कार्य का हमको क्या करना है, यहां पर गणना करना है। तो चित्र वही रहेगा, चित्र रिपीट करने का जरूरत नहीं है। मान लो हम अपने चुंबक को थीटा कोण से घुमाना चाहते हैं, ठीक है। कोमल सिंह साइन ही क्यों लिया है ये जानना है तो आप लोग को बल आघूर्ण के डिटेल कॉन्सेप्ट पर जाना होगा। यहां पर देखो इनका क्वेश्चन है साइन ही क्यों लिया, उसको मैं थोड़ा समझा देता हूं पहले। साइन ही क्यों लिया है, देखो यहां पर मेरे को एसपी का वैल्यू निकालना है और एसपी ये है, एसपी ये है जो कि लंब है, एसपी यहां पर लंब है और लंब दो ही में आएगा, साइन में आएगा और टेन में आएगा, कास में तो लंब आएगा नहीं। एक तो साइन में आएगा लंब बटे आधार, और कास में आएगा, टेन में आएगा लंब बटे, लंब बटे कर्ण, लंब बटे आधार। तो अब आप सोचोगे सर टेन क्यों नहीं लिए, तो टेन नहीं लेने का कारण क्या है कि हमको सूत्र में प्रभावकारी लंबाई भी लाना है, और जो कि यहां पर क्या है, कर्ण है, ये क्या है यहां पर कर्ण है। तो लंब और कर्ण में संबंध साइन ही दे सकता है, यदि हम कास निकालेंगे तो कास निकालेंगे तो लंब हमको मिलेगा नहीं और हमको लंब चाहिए, तो कास रिजेक्ट हो गया। टेन निकालेंगे तो उसमें आधार आ जाएगा और आधार हमारे कोई काम का नहीं है, हमको तो इसके प्रभावकारी लंबाई को यूज करना है, इसलिए हमने साइन निकाला। कोमल आया समझ में? तो एक समान चुंबकीय क्षेत्र में छड़ चुंबक पर किया गया कार्य, तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं चुंबक को, चुंबक को अल्पकोण, अल्पकोण मतलब छोटा कोण, अल्पकोण डी थीटा, मतलब एक हम स्मॉल एंगल ले लेते हैं डी थीटा, तो चुंबक को अल्पकोण डी, डी थीटा में घुमाने में किया गया कार्य, में घुमाने में किया गया कार्य, ये हम सबसे पहले निकाल लेते हैं अल्पकोण डी थीटा में घुमाने में किया गया कार्य। अब ये डी थीटा को मैं घुमाने में किया गया कार्य को हमने ले लिया डी डब्ल्यू, तो डी डब्ल्यू बराबर हो जाएगा टार्क जो कि बल है और गुणित डी थीटा। हमको मालूम है कि जब हम इलेवेंथ क्लास में सब पढ़े हैं, इलेवेंथ क्लास में हमने पढ़ा है कि जब किसी पिंड को घूर्णी गति कराया जाता है तो घूर्णी गति कराने के लिए उसमें जो बल लगाया जाता है वो बल आघूर्ण होता है और उसमें जो कोणीय विस्थापन होता है वह उसका विस्थापन होता है। तो इस प्रकार से चुंबक को घुमाने में किया गया कार्य उस पर लगाया गया बल आघूर्ण और उसके कोणीय विस्थापन के गुणनफल के बराबर होगा। ये हमने इलेवेंथ क्लास में रोटेशनल मोशन में पढ़ा है। अब इसके वैल्यू को हम पुटअप करें तो टा का जो वैल्यू हमने पीछे निकाला है, क्या निकाला है, एम बी साइन थीटा, ये हमने टा निकाला है और ये हो जाएगा क्या, डी थीटा। तो M B sine theta into D theta, ये हो जाएगा डी थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य। अब हम निकाल लेते हैं थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य। अब हम निकाल लेते हैं थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य। इसलिए चुंबक को, इसलिए चुंबक को थीटा कोण, इसलिए चुंबक को थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य, घुमाने में किया गया कार्य। तो चुंबक को जब थीटा कोण हम घुमाएंगे तो कितना कार्य करना पड़ेगा ये हमको निकालना है। तो अब चुंबक को उसके प्रारंभिक स्थिति से थीटा कोण में घुमा रहे हैं, मतलब ये कुल किया गया कार्य है। तो कुल किया गया कार्य जो निकालेंगे वो W होगा और W बराबर क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन मतलब होता है समाकलन, माने सभी का योग।
तो ये छोटा छोटा डी थीटा कोण घुमाने में जो छोटा छोटा हम कार्य किए हैं उसका समाकलन करेंगे। तो कहाँ से स्टार्ट करेंगे? चुंबक के स्थिर अवस्था से स्टार्ट करेंगे, मतलब हम जीरो से स्टार्ट करेंगे और कहाँ तक घुमाएंगे उसको हम घुमाएंगे थीटा कोण तक। तो अपर लिमिट क्या हो जाएगा? थीटा हो जाएगा। इस प्रकार से अपर लिमिट ये थीटा हो गया। और यहाँ पर क्या हो जाएगा? डी डब्ल्यू, डी डब्ल्यू मतलब छोटा छोटा किया गया कार्य। इस प्रकार से जब इस अल्प किए गए कार्य को, इस छोटे से किए गए कार्य को जब हम जीरो से थीटा कर तक समाकलन करेंगे तो ऐसा करने से क्या हो जाएगा, हमारा कुल किया गया कार्य निकल जाएगा। That equal, अब यहाँ पर हम इसका वैल्यू पुट अप कर देते हैं, तो that equal ये हो जाएगा जीरो टू थीटा, और डी डब्ल्यू का मान हम यहाँ से ला के पुट कर देते हैं। डी डब्ल्यू का मान है M B sine theta D theta, तो ये वैल्यू हो जाएगा M B sine theta into D theta. ये वैल्यू हम यहाँ पर पुट अप कर देंगे। अब M B sine theta D theta को हमको क्या करना होगा, समाकलन करना होगा। तो जब M B sine theta D theta को हमको समाकलन करना होगा तो एम बी यहाँ पर नियतांक है और वो कांस्टेंट क्या होगा, इंटीग्रेशन के बाहर हो जाएगा। इस तरह से जो हमारा किया गया कार्य होगा वो हो जाएगा W equal to M B हमने बाहर कर दिया, अंदर हो जाएगा sine theta D theta from zero to theta, that equal M B. अब मेरे को बताओ साइन थीटा का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन थीटा का समाकलन क्या होता है, कौन बताएगा? साइन थीटा का समाकलन कितने लोग बता पाते हो? चैट में पढ़ रहा हूं, बताइए फटाफट। ऐसे चीजों पर आंसर दिया करो। तो ये माइनस कॉस थीटा होगा, that equal minus को मैं बाहर लिख दिया तो माइनस एम बी। अब हम पुट करेंगे upper limit minus lower limit, तो cos theta minus cos zero ये हो जाएगा, that equal minus M B. अब हम इसको लिख सकते हैं कॉस थीटा और माइनस कॉस जीरो का वैल्यू वन होता है, ये लिख सकते हैं। अब आगे यदि हम माइनस को अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो देयरफॉर इस कंडीशन में W equal to क्या हो जाएगा, एम बी माइनस अंदर मल्टीप्लाई कर दिए तो वन माइनस कॉस थीटा, ये हो जाएगा M B one minus cos theta, ये इसका फाइनल इक्वेशन हो जाएगा। मान लो इसको हमको क्या करना है, थीटा वन से थीटा टू। कई बार क्या होता है कि मान लो हम इसको थीटा वन से थीटा टू तक घुमाने में किया गया कार्य, यदि हम इसको थीटा वन से थीटा टू तक घुमाना चाहें तो उसमें हम जो किया गया कार्य है उसका वैल्यू कितना निकालेंगे, तो W equal to हो जाएगा M B under bracket cos theta two minus cos theta one, cos theta two minus cos theta one, क्योंकि यहाँ पर अप लोअर लिमिट थीटा वन होगा, अपर लिमिट थीटा टू होगा। Cos theta one minus cos theta two होगा, क्योंकि माइनस होने के कारण वो चेंज होएगा। Cos theta one minus cos theta two, इस फॉर्म में भी हम इसको लिखेंगे, क्योंकि कई बार क्वेश्चन में हमको एक कोण से दूसरे कोण तक घुमाने के लिए न्यूमेरिकल्स पूछता है, तो हम इस फॉर्म में इसको लिखेंगे। यह है चुंबक को थीटा वन या से थीटा टू या थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य। ओके, तो समझ में आ गया यहाँ तक सबको। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है एक समान चुंबकीय क्षेत्र में छड़ चुंबक पर स्थितिज ऊर्जा। ये स्थितज लिखा हुआ है, स्थितिज है, ध्यान रखना, सुधार लेना उसको, मात्रा लगना भूल गया। स्थितिज ऊर्जा, potential energy on a bar magnet in a uniform magnetic field. एक समान चुंबकीय क्षेत्र में छड़ चुंबक पर स्थितिज ऊर्जा। ये जो टॉपिक है ये बिल्कुल अभी जो टॉपिक पढ़े हो उसको, उसका कॉपी है। मतलब आपको मालूम है कि जब हम किसी पिंड पर कार्य करते हैं, जब हम किसी पिंड पर कार्य करते हैं तो हमारे द्वारा किया गया कार्य ऊर्जा के रूप में परिवर्तित होता है, क्योंकि कार्य हमेशा ऊर्जा के बराबर होता है। The amount of doing work is always equal to energy. तो जब किसी पिंड पर हम कार्य करते हैं वह कार्य ऊर्जा के बराबर होता है। तो यहाँ पर हम जो कार्य किए हैं उसी को ऊर्जा में कन्वर्ट कर सकते हैं। बस यहाँ पर हमको क्या करना होगा कि, कि यहाँ पर क्या होगा, 90 डिग्री से जब थीटा कोण तक उसको हम घुमाते हैं, 90 डिग्री से जब थीटा कोण तक हम घुमाते हैं तब क्या होता है, उसको स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। पाई बाई टू से थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य, पाई बाई टू से थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य, तो वो कार्य क्या हो जाएगा, देखो W equal integration of pi by two to theta D W, ये हम निकालेंगे। मतलब अभी जो टॉपिक हमने पढ़ा है उसमें केवल उसका लिमिट चेंज करेंगे, ठीक है, केवल उसका लिमिट चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से integration of pi by two to theta और डी डब्ल्यू का मान होता है M B sine theta D theta, ये हो गया। आगे इसको हम सॉल्व करें तो that equal M B को मैंने बाहर कर दिया, एम बी, और इसका साइन थीटा का इंटीग्रेशन हो गया माइनस कॉस थीटा और लिमिट हो गया pi by two to theta, that equal एम बी माइनस को बाहर कर दिया, माइनस एम बी, तो upper limit minus lower limit, तो कास थीटा माइनस क्या हो जाएगा, cos pi by two, cos theta minus cos pi by two that equal minus M B. अब यहाँ पर देखो ये तो हो गया कास थीटा और माइनस कास नाइन्टी, ये कितना हो जाएगा जीरो, कास नाइन्टी जीरो हो जाएगा। इस प्रकार से पाई बाई टू से थीटा तक घुमाने में किया गया कार्य को हम स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। तो देयरफॉर इसको हम लिख सकते हैं पीई स्थितिज ऊर्जा, पीई पोटेंशियल एनर्जी बराबर माइनस का अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो minus M B cos theta, minus M B cos theta, ये हो जाएगा किया गया कार्य। इस प्रकार से चुंबक पर जो सॉरी पोटेंशियल एनर्जी, इस प्रकार से किसी दंड चुंबक पर किसी बार मैग्नेट को यदि मूव कराया जाए तो 90 अंश से थीटा कोण तक घुमाने में जो किया गया कार्य होता है वह उसके स्थितिज ऊर्जा के रूप में उसमें संचित होता है। यह कहलाता है minus P cos theta, M B cos theta. यहाँ तक, यहाँ तक हमने इलेक्ट्रिसिटी में भी पढ़ा था। तो आज का क्लास हम यहाँ कंप्लीट करते हैं। इलेक्ट्रिसिटी का रिपीट जो पोर्शन है मैग्नेट पर वो यहाँ कंप्लीट हो गया, मैंने उसको दोबारा पढ़ा दिया। वैसे ये अपने से खुद से भी बन जाना चाहिए, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे पार्थिव चुंबकत्व, मतलब पृथ्वी के चुंबकीय गुणों के बारे में, पृथ्वी के चुंबकीय शक्ति के बारे में और उसके सभी घटक, इन सब चीज़ों का नेक्स्ट क्लास में क्लास स्टार्ट करेंगे। ओके, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए, यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए। जैसे आप अभी केमिस्ट्री पढ़ रहे होगे तो आपको लग रहा होगा कि आप केमिस्ट्री के क्लास में आया करो, केमिस्ट्री का बहुत अच्छा क्लास हो रहा है। मैं चाहता हूँ कि बायो का भी उसी तरह का बहुत अच्छा क्लास हो। सभी सब्जेक्ट के लिए मैं थोड़ा कोशिश करता हूँ, बट थोड़ा सा प्रॉब्लम तो होता है, तो मैं पूरी कोशिश में लगा हुआ हूँ, ठीक है। भूचुंबकत्व या पार्थिव चुंबकत्व, टेरेस्ट्रियल मैग्नेटिज्म, टेरेस्ट्रियल मैग्नेटिज्म, भूचुंबकत्व या पार्थिव चुंबकत्व। देखो यह सब आपको पता है कि पृथ्वी एक चुंबक है, हमारी पृथ्वी एक चुंबक है और चुंबक की भांति व्यवहार करता है। वास्तव में सबसे पहले चुंबकीय गुणों का पृथ्वी का ही पता चला। पृथ्वी में चुंबकत्व की शक्ति होती है, वैज्ञानिकों ने इस बात को सबसे पहले पता किया। और यहाँ पर मैं थोड़ा डिस्कस करूं पहले पृथ्वी के सिचुएशन पर। देखो तो आप सबको मालूम है, सपोज ये हमारी पृथ्वी है और ये पृथ्वी का ये एक अक्ष है, ये भूमध्य रेखा है, और ये आप सबको पता है कि ये इसका नॉर्थ पोल है और ये इसका साउथ पोल है। नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ये नॉर्थ पोल है, यह इसका साउथ पोल है। ओके, और ये जो नॉर्थ और साउथ पोल होता है, ये कौन सा पोल होता है इसका?
जनरली जब हम पढ़ते हैं छोटे क्लास में, लोअर क्लास में पढ़ते हैं या बहुत ज़्यादा डेप्थ कॉन्सेप्ट पर जाके हम डिस्कस नहीं करते, तो हमको ये बता दिया जाता है कि जब किसी दंड चुंबक को हम इस प्रकार से स्वतंत्रता पूर्वक लटकाते हैं, फ्रीली सस्पेंडेड करते हैं, तो स्वतंत्रता पूर्वक जब चुंबक को लटकाया जाता है तो वह चुंबक पृथ्वी के नॉर्थ साउथ की ओर ठहरता है, और जिधर चुंबक का नॉर्थ ठहरता है उसको हम नॉर्थ पोल कह देते हैं, और जिधर साउथ ठहरता है उसको साउथ पोल कह देते हैं, और उसी के हिसाब से हम डायरेक्शन डिसाइड करते हैं, इसलिए उसको डायरेक्शनल नीडल भी कहा जाता है। चुंबकीय सुई दिशा बताने का काम करता है या दिक् सूची कहा जाता है उसको, ठीक है। इन सब चीज़ों पर डिस्कस करने से पहले आज हम ये डिस्कस कर लें कि वास्तव में पृथ्वी में चुंबकत्व का गुण आया क्यों। What is the cause of magnetic property of earth? Earth के मैग्नेटिक प्रॉपर्टी का कारण क्या है? तो देखो, अर्थ की मैग्नेटिक प्रॉपर्टी का जो बहुत से वैज्ञानिकों ने तर्क दिया उसमें यह दिया कि पृथ्वी के अंदर बहुत से magnetic material like nickel, cobalt, iron, ये सब क्या है, अर्थ के अंदर है और अर्थ के क्रोड पर सेंटर पर यह एकत्रित है। हाई डेंसिटी मटेरियल होने के कारण वो एक जगह इकट्ठा है और इन लौह चुंबकीय पदार्थों के कारण ही क्या है, पृथ्वी पर चुंबकीय शक्ति है, ऐसा मान्यता माना जाता है। लेकिन ये 100% सही नहीं है, क्योंकि आगे हम आपको पढ़ाएंगे क्यूरी टेम्परेचर। क्यूरी टेम्परेचर में हम आपको बताएंगे कि एक टेम्परेचर के बाद, एक निश्चित ताप के बाद चुंबकीय शक्ति समाप्त हो जाती है। यदि चुंबक को हम गर्म करें, आपको याद होगा कि पहले दिन के लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया था कि जब किसी चुंबक को गर्म किया जाता है, पीटा जाता है, पटका जाता है, that means कोई भी एक्सटर्नल फोर्स उस पर अप्लाई किया जाता है, तो उसकी चुंबकीय शक्ति समाप्त हो जाती है। ये हमने पढ़ा है। तो चुंबक पृथ्वी के केंद्र पर जो लौह पदार्थ है वो इतने अधिक टेम्परेचर पर है, आपको मालूम है कि उसका टेम्परेचर इतना अधिक है कि वो लिक्विड फॉर्म में है। तो लिक्विड फॉर्म में होने के कारण उसका टेम्परेचर इतना ज़्यादा है और इतने टेम्परेचर पर वह मैग्नेट की भांति व्यवहार नहीं कर सकता, वह चुंबक की भांति व्यवहार नहीं कर सकता, इसलिए ये मत को रिजेक्ट कर दिया गया। और आज भी, आज भी पृथ्वी के चुंबकीय शक्ति का सही सही कारण ज्ञात नहीं है। हालांकि बिग बैंग का थ्योरी, पृथ्वी की उत्पत्ति का कारण भी आज के डेट में डाउटफुल है कि एक मत है, वो मत है, ये मत है। बिग बैंग का जो थ्योरी माना जाता है वह भी कंप्लीट प्रूफ नहीं। हालांकि स्विट्जरलैंड में लार्ज कोलाइडल हेड्रॉन करके कंटिन्यूअस एक एक्सपेरिमेंट चल रहा है, जमीन के अंदर 90 फीट डेप्थ पर सुरंग बनाकर एक बहुत से देश के वैज्ञानिक उसमें इंडियन साइंटिस्ट भी बहुत हैं। वो सब क्या है, बिग बैंग के थ्योरी को प्रूफ करने या उसका एक्सपेरिमेंटल उसका डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए वो तैयार कर रहे हैं। तो उससे धीरे धीरे पता चलता जाएगा कि हमारी पृथ्वी का उत्पत्ति कैसे हुआ, पृथ्वी में गुरुत्वाकर्षण का बल क्यों आया, पृथ्वी में चुंबकीय शक्ति कहाँ से आया, ये सब कारण अभी भी अज्ञात है। मतलब पृथ्वी के बहुत से नेचर का अभी भी स्टडी हो रहा है। ठीक है, हो सकता है आप में से भी कोई आगे चल के उस स्टडी में शामिल हो। तो ये थोड़ा सा डिस्कस मैंने आप लोगों से किया। अब हम यहाँ पर देखें कि पृथ्वी की जो चुंबकीय शक्ति होती है उसके क्या-क्या फैक्टर होते हैं। तो ये हमारे पृथ्वी को हमने इस प्रकार से नॉर्थ पोल साउथ पोल बनाया। तो ये जो नॉर्थ और साउथ पोल हम पृथ्वी में दिखाते हैं, एक्चुअल में वह उसका जियोग्राफिकल भौगोलिक नॉर्थ और साउथ है। इसको मैं संकेत कर देता हूं N G, G for geographical और S G, G for geographical. तो यह भौगोलिक नॉर्थ और भौगोलिक साउथ है। लेकिन जब किसी दंड चुंबक को स्वतंत्रता पूर्वक लटकाया जाता है तो वास्तव में वह इस नॉर्थ साउथ में नहीं ठहरता, वो इससे थोड़ा सा कुछ दिशा बनाते हुए ठहरता है। वो क्या होता है देखो, अब मैं आपको यहाँ पर यह बता दूं कि पृथ्वी के दो ध्रुव और होते हैं। पृथ्वी के दो ध्रुव और होते हैं, ध्यान से समझना। ये मैं व्हाइट कलर से बनाया, ये दो ध्रुव और, और ये जो ध्रुव है ये और ये, ये इसके मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ है। ये जो दोनों ध्रुव हैं ये इसके मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ हैं। दैट मीन्स इसको हम कहते हैं एन एम लिख देता हूं मैग्नेटिक, और ये है एस एम मैग्नेटिक साउथ, इस तरह से। अब ये भी कन्वेंशन है, ये परिपाटी है। एक्चुअल में होता क्या है देखो, इन चीज़ों को बहुत ध्यान से समझना। कभी भी हमको ये पढ़ाया गया या हम ये पढ़े हैं या बुक में भी हमने ये पढ़ा है कि जब किसी भी चुंबक को, दंड चुंबक को स्वतंत्रता पूर्वक लटकाया जाता है तो वह चुंबक स्वतंत्रता पूर्वक जब लटकता है तो वह नॉर्थ साउथ में लटकता है। ठीक है, इस तरह से देखो इसकी स्थिति कैसी होती है। ये मैं एक चुंबक को आपको लटका के बता रहा हूँ। चुंबक जब लटकता है तो इस तरह से लटकता है। चुंबक को जब स्वतंत्रता पूर्वक लटकाया जाता है तो चुंबक के लटकने की स्थिति ये होती है। मैं बहुत डेप्थ में बहुत आराम से आपको एक एक चीज़ों को समझा रहा हूँ, इनको आप समझना, इसीलिए मैं शुरू से कह दिया कि आपके एग्जाम के साथ साथ आपके जनरल नॉलेज के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम अपने पृथ्वी के सभी गुणों के बारे में जानें।
तो चुंबक को जब स्वतंत्रता पूर्वक लटकाया जाता है तो ऐसा लटकता है, और ऐसा चुंबक जब लटकता है तो इसका पोल किधर होता है, इधर इसका नॉर्थ पोल होता है और इधर इसका साउथ पोल होता है, इस तरह से होता है। अब यहाँ पर हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन आना चाहिए, क्या कि सर नॉर्थ पोल को तो नॉर्थ पोल को प्रतिकर्षित करना चाहिए, तो ये नॉर्थ के तरफ नॉर्थ पोल कैसे आया, उसको तो प्रतिकर्षित करना चाहिए, एक्चुअल में वहां पर अपोजिट पोल आना चाहिए, एक्चुअल में वहां पर अपोजिट पोल आना चाहिए। तो अपोजिट पोल आने के कारण ये कि क्या है कि अपोजिट पोल आना चाहिए, लेकिन नॉर्थ की तरफ नॉर्थ क्यों आया? और जब हम किसी चुंबक को स्वतंत्रता पूर्वक लटकाते हैं तो वो ऐसा ठहरता है जैसे मान लो कोई शिप का कैप्टन मैग्नेटिक नीडल के हेल्प से वो समुद्र की यात्रा पर है, तो वह यदि प्रॉपर डायरेक्शन में नहीं जाएगा तो सही जगह सही डेस्टिनेशन में वो नहीं पहुंच पाएगा। तो होता क्या है, देखो ये भौगोलिक नॉर्थ है और ये क्या है, मैग्नेटिक नॉर्थ है। ये भौगोलिक नॉर्थ है, ये चुंबकीय नॉर्थ है, ये भौगोलिक साउथ है और यह चुंबकीय साउथ है। और इन दोनों अक्षों के बीच में ध्यान रखना, इन दोनों अक्षों के बीच में 11.3 डिग्री का डिफरेंस होता है। 11.3 डिग्री का डिफरेंस होता है, मतलब 11.3 डिग्री के डिफरेंस में ये नियर अबाउट होते हैं। और ये वैल्यू थोड़ा सा वेरिएबल भी होता है, ये थोड़ा चेंज होता रहता है, क्योंकि पृथ्वी का पोजीशन जैसे जैसे है, हमारे सूर्य के चारों यार अपनी गैलेक्सी पर जैसे जैसे पृथ्वी अपने ऑर्बिटल पर अपना पोजीशन चेंज करता है तो थोड़ा उसका क्रोड का पोजीशन भी चेंज होता है। और इस क्रोड के डिस्प्लेसमेंट के कारण, इस क्रोड के डिस्प्लेसमेंट के कारण इसका जो भौगोलिक और चुंबकीय यामोत्तर है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब होता है। क्लियर? तो इस तरह से 11.3 डिग्री का इसमें डिग्री चेंज होता है। अब यहाँ पर हुआ क्या कि जब वैज्ञानिकों ने चुंबक की सहायता से दिशा ज्ञात करने का डिसाइड किया तो वो बोले तो गड़बड़ हो जाएगा। क्या गड़बड़ हो जाएगा कि हम लोग नॉर्थ इधर माने हैं, साउथ इधर माने हैं, और यदि उधर चुंबक का साउथ जाएगा तो थोड़ा स्टडी में असुविधा होगी। इसलिए उन्होंने इसको परिपाटी के रूप में मान लिया कि भाई ये भी इसका मैग्नेटिक नॉर्थ है, जबकि ऐसा नहीं है। वहां पर वास्तव में मैग्नेट रूपी चुंबक का साउथ पोल है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बहुत ध्यान से समझना। इसीलिए जब भी हम यहाँ पर मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस जब हम इसका शो करते हैं, जब भी मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस हम शो करते हैं किसका, चुंबक का, तो इस प्रकार से शो करते हैं। देखो यहाँ पर सूक्ष्मता से समझना बातों को।
ये तो ये साउथ है, तो साउथ में तो चुंबकीय बल रेखाएं क्या होती हैं, अंदर की ओर प्रवेश करती हैं, लेकिन ये साउथ नहीं वास्तव में नॉर्थ है, इसलिए चुंबकीय बल रेखाओं में यहाँ पर हम एरो बाहर की ओर लगाते हैं। ये चुंबकीय बल रेखाओं बाहर की ओर और इसमें एरो क्या होता है, अंदर की ओर लगाते हैं। दैट मीन्स एक्चुअल में ये प्रैक्टिकली देखा जाए तो वह साउथ पोल है, लेकिन नॉर्थ क्यों माना गया, दिशा को बताने के लिए। आप जब तक इन चीज़ों को नहीं समझेंगे तो आपके अंदर एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन बना रहेगा कि भाई ये किस तरह की बात है, नॉर्थ को सर तो नॉर्थ को साउथ, साउथ को नॉर्थ बता रहे हैं। ये जो नॉर्थ माना गया दैट इज कन्वेंशन, वह एक परिपाटी है। और परिपाटी क्यों डेवलप किया जाता है फिजिक्स में या साइंस में, कुछ मान्यताओं को रूल बनाने के लिए, उसको समझने के लिए भाई ऐसी मानेंगे। तो कुछ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए ऐसा, जैसे मैं आपको धारा विद्युत में बताया कि धारा अदिश राशि माना गया जबकि धारा में दिशा होती है, तो उसका मैंने बताया कि किस तरह से उसको कन्वेंशन किस कारण से माना गया। खैर वो तो सदिश योग के त्रिभुज नियम का पालन नहीं करता इसलिए माना गया। या जैसे आप प्रकाश का चैप्टर पढ़ते हो तो आपतित किरण की दिशा में मापी गई दूरियों को धनात्मक लेते हैं। तो आपतित किरण की दिशा में मापी गई दूरियों को धनात्मक लेने का कारण क्या है, वह एक परिपाटी है, दैट इज ओनली कन्वेंशन, वह एक केवल परिपाटी है, उसका कोई कारण नहीं है। तो यहाँ पर इसको नॉर्थ माना गया है, ये बात ध्यान रखना, इस नॉर्थ को डिफाइन करने के लिए, और इनके बीच में 11.3 डिग्री का डिफरेंस होता है। अब यहाँ पर चुंबकीय यामोत्तर और भौगोलिक यामोत्तर, चुंबकीय यामोत्तर भौगोलिक यामोत्तर क्या होता है, देखो ये मैं आपको यहाँ पर समझा दूं। चुंबकीय यामोत्तर, चुंबकीय यामोत्तर जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं magnetic meridian, magnetic meridian, magnetic meridian चुंबकीय यामोत्तर होता क्या है, मैंने आप लोगों को यामोत्तर बताया था। चुंबकीय यामोत्तर का मतलब होता है कि जहां से चुंबक का जो अक्ष होता है उससे होकर जाने वाला जो लंबवत सतह है, उस लंबवत सतह को क्या कहा जाता है, यामोत्तर कहा जाता है। तो यहाँ पर क्या है, चुंबकीय यामोत्तर, ठीक है। तो चुंबकीय यामोत्तर का मतलब वही है कि जो उसके भूचुंबकीय यामोत्तर जो इसके चुंबकीय अक्ष से होकर जाता है, यह सतह चुंबकीय यामोत्तर कहलाता है। और भौगोलिक यामोत्तर जो उसके भौगोलिक अक्ष से होकर जाता है, जियोग्राफिकल जो जियोग्राफिकल मेरिडियन, ये कहलाता है भौगोलिक यामोत्तर। ठीक है, तो चुंबकीय यामोत्तर और भौगोलिक यामोत्तर दोनों के बीच में 11.3 डिग्री का एंगल होता है, ये आप नोट करो। अब हम पढ़ते हैं इसके कुछ महत्वपूर्ण टर्मिनोलॉजी को। भूचुंबकीय तत्व। भूचुंबकीय तत्व मतलब अर्थ मैग्नेटिज्म को समझने के लिए कुछ हमको एलिमेंट्स समझने होते हैं, उनके टर्मिनोलॉजी को समझना होता है, जिसमें सबसे पहला है दिक्पात का कोण। दिक्पात का कोण, एंगल ऑफ डेक्लिनेशन, इंग्लिश में बोलते हैं एंगल ऑफ डेक्लिनेशन, दिक्पात का कोण। अब ये दिक्पात का कोण क्या होता है, देखो, किसी स्थान पर चुंबकीय यामोत्तर भौगोलिक यामोत्तर के न्यूनतम कोण को, अभी मैंने बताया चुंबकीय यामोत्तर और भौगोलिक यामोत्तर, तो जो चुंबकीय यामोत्तर होता है और भौगोलिक यामोत्तर होता है, इनके बीच का जो कोण बनता है, इन दोनों के बीच में जो कोण बनता है उसको हम क्या कहते हैं, दिक्पात का कोण कहते हैं। दोनों यामोत्तर मतलब दोनों एक प्रकार से एक सतह है और दोनों के बीच के कोण को हम दिक्पात का कोण कहते हैं, न्यून कोण को। ठीक है, वो इस तरह से होता है। देखो ऐसा कुछ सिंबॉलिक मैं फिगर बना रहा हूं, तो दोनों यामोत्तर, ठीक है, दोनों यामोत्तर के बीच जो कोण बनेगा वो इस तरह से भी बना सकते हो आप। थ्री डायमेंशन फिगर, एक्चुअल में थ्री डायमेंशन फिगर में क्या है, उसको रिप्रेजेंट करने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है, या दूसरे ढंग से बनाता हूँ, रुको इसको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ मैं। एक को डॉटेड लाइन से बनाता हूँ तो समझ में आएगा। ठीक है, इस तरह से ये कुछ इस तरह से सांकेतिक रूप से आप समझ लो। ये जो मैंने कंप्लीट लाइन में बनाया, बनाया है वो क्या है, चुंबकीय यामोत्तर है, और डॉटेड लाइन से बनाया है उसको समझ लो आप भौगोलिक यामोत्तर है। और इन दोनों के बीच में जो कोण बनता है, इन दोनों के बीच में जो कोण बनता है, इस कोण को हम क्या कहते हैं, ये इस कोण को हम कहेंगे दिक्पात का कोण कहते हैं, और इसको D, angle of declination D, या फिर हम इसको डेल से भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये क्या कहलाता है? चुंबकीय यामोत्तर। आ गया समझ में? ये कहलाता है, सॉरी, दिक्पात का कोण, यह दिक्पात का कोण कहलाता है। तो डेफिनेशन आपको समझ में आ गया है, डेफिनेशन मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है। भौगोलिक यामोत्तर तथा चुंबकीय यामोत्तर के बीच का जो न्यून कोण होता है, न्यून कोण मतलब लेस देन 90 डिग्री, जो 90 से छोटा हो, ऐसे कोण को हम क्या कहते हैं यहाँ पर? चुंबकीय यामोत्तर कहते हैं, ये सॉरी दिक्पात का कोण कहते हैं। ये परिभाषा कई बार पूछा गया है एग्जाम में, दिक्पात का कोण किसे कहते हैं, दो नंबर का परिभाषा में क्वेश्चन पूछ देता है। देखो थ्योरेटिकल पोर्शन है, ज्यादातर पोर्शन तो इसमें थ्योरेटिकल है। नमन कोण या नति कोण, इंग्लिश में बोला जाता है एंगल ऑफ डीप। किसी स्थान पर चुंबकीय यामोत्तर में पृथ्वी का कुल चुंबकीय क्षेत्र क्षैतिज के साथ जो कोण बनाता है उसे उस स्थान का नमन कोण कहते हैं, और इसे हम क्या कहते हैं? थीटा से प्रदर्शित करते हैं, इसे हम थीटा से प्रदर्शित करते हैं। तो चुंबक किसी स्थान पर चुंबकीय यामोत्तर में पृथ्वी का कुल चुंबकीय क्षेत्र क्षैतिज के साथ जो कोण बनाता है उसे उस स्थान का नमन कोण कहते हैं। इसको मैं आपको फिगर से समझा दूं, हमने नीचे लिखा भी हुआ है। पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक को हम एच से प्रदर्शित करते हैं, एच फॉर हॉरिजॉन्टल। पृथ्वी का जो क्षैतिज घटक होता है उसको हम एच से प्रदर्शित करते हैं, एच मतलब हॉरिजॉन्टल होता है। और पृथ्वी के जो चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्ध्वाधर घटक है, क्षैतिज घटक को एच से प्रदर्शित करते हैं और ऊर्ध्वाधर घटक को वी से प्रदर्शित करते हैं, we for vertical. और इन दोनों का जो परिणामी होता है, इन दोनों का रिजल्टेंट जो होता है और रिजल्टेंट के साथ में हॉरिजॉन्टल लाइन जो एंगल बनाता है उसे हम क्या कहते हैं? नमन कोण कहते हैं। यहाँ पर चित्र से इस प्रकार से इसको समझा जा सकता है। देखो मान लो मैंने ये क्षैतिज घटक लिया, ये मान लो उसका क्षैतिज घटक है और ये अलग अलग कलर से मैं इसको शो कर देता हूँ। ये मान लो उसका ऊर्ध्वाधर घटक है और ये मान लो इसका, ये मान लो इसका परिणामी है, ये व्हाइट कलर इसका परिणामी है, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है, बोर्ड एग्जाम में तो जाते आते ही रहता है। ये एच है और ये क्या है, वी है, we for vertical है। और ये जो आप व्हाइट कलर से देख रहे हो ये दोनों का परिणामी है। इस रिजल्टेंट को मैंने आई से रिप्रेजेंट किया है। इस प्रकार से आप देखो यहाँ पर कंडीशन क्या है, ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है और यह क्या है, वर्टिकल कंपोनेंट है, और ये दोनों का परिणामी है। और यहाँ पर ये जो एंगल बनता है इसी एंगल को हम थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं और इसको बोलते हैं क्या, नमन कोण। ये कहलाता है नमन कोण। तो नमन कोण का डेफिनेशन क्या हुआ भाई, पृथ्वी का क्षैतिज तीव्रता और पृथ्वी का ऊर्ध्वाधर तीव्रता, पृथ्वी के क्षैतिज तीव्रता और ऊर्ध्वाधर तीव्रता का जो परिणामी होता है, पृथ्वी के क्षैतिज तीव्रता और पृथ्वी के ऊर्ध्वाधर तीव्रता का जो परिणामी है, यह परिणामी ये क्षैतिज के साथ में जो कोण बनाता है, क्षैतिज के साथ में जो कोण बनाता है उसी कोण को हम क्या कहते हैं, नमन कोण या नति कोण कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, आप लोग का जो एप्लीकेशन में नहीं ओपन हो रहा है उसको देखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा टॉपिक है आई एच वी और थीटा में संबंध। आई एच वी और थीटा में संबंध इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मतलब इसमें से क्वेश्चन आता है, न्यूमेरिकल्स भी आते हैं इसमें। तो आई एच और वी और थीटा में क्या संबंध हो सकता है, अभी जो मैंने फिगर बनाया उसी फिगर को हम दोबारा बनाते हैं, देखो, और उसी से हम फार्मूला डिराइव करेंगे। ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हो गया भाई, यहाँ पर भी मैं वही कलर यूज़ कर लेता हूँ ताकि आपको बराबर पता चले कौन क्या है। ये है, और इसके बाद हमने निकाल लिया ये परिणामी, ये परिणामी ले लिया, और इस कोण को हमने ले लिया मान लो थीटा, ये कोण हमारा थीटा है। तो आई एच वी और थीटा क्या क्या है देखो, यहाँ पर ये एच है, अभी मैं आपको बताया ये एच है, बहुत आसान है, और ये वी है, और ये जो परिणामी है दोनों का वो क्या है, आई है। हमको इस टॉपिक में करना क्या है, टॉपिक में क्या बोला गया है, आई एच वी और थीटा में रिलेशन बनाओ। तो जो भी रिलेशन बनेगा इसी चित्र की सहायता से बनेगा। यहाँ पर देखो इसमें संबंध कैसे बनाया जा सकता है, बहुत आसान तरीका है। हम क्या किए, यहाँ से इसमें एक लंब डाल दिए। तो सबसे पहले हम यहाँ से एक लंब डाल देते हैं इस पर, ये हमने एक लंब डाल दिया ये। अब जैसे हम इस पर लंब डालेंगे तो ये बन जाएगा एक समकोण त्रिभुज। लंब डालने पर एक समकोण त्रिभुज बन जाएगा, और इस समकोण त्रिभुज का चलिए हम कोई नाम दे देते हैं, है ना। तो इसका नाम दे दें, इस त्रिभुज का नाम दे दें मान लो ओ, और इस बिंदु का नाम दे दिया ए, और इस बिंदु का नाम दे दिया बी। तो ओ ए बी एक समकोण त्रिभुज है। तो समकोण त्रिभुज ओ ए बी में यदि इस समकोण त्रिभुज ओ ए बी में हम पाइथागोरस थ्योरम लगा दें, समकोण त्रिभुज ओ ए बी में मैं लिख ही देता हूं पूरा, पाइथागोरस के प्रमेय से, पाइथागोरस के प्रमेय से, तो इसमें पाइथागोरस के प्रमेय के यदि हम अप्लाई करें समकोण त्रिभुज ओ ए बी में तो क्या हो जाएगा, देखो ये आई कर्ण है तो यहाँ पर हो जाएगा आई का square, I square equal to, अब देखो ये क्या है एच, तो एच का स्क्वायर we का, चलो वी को पहले लिख लिया, ये वी है तो ये भी वी होगा, तो वी का स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा एच का स्क्वायर, तो I square equal to V square plus H square ये हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम? दैट इंप्लाइज, अब यहाँ से हमको आई का वैल्यू निकालना है तो दोनों साइड का रूट ले लेते हैं, तो I इक्वल टू निकल जाएगा under root of V square plus H square, I equal to under root V square of plus H square, ये हो जाएगा क्या इसमें संबंध। ये हो गया आई वी और एच में रिलेशन, ये हो गया आई वी और एच में रिलेशन। इसके बाद हम देखते हैं थीटा के साथ रिलेशन क्या होगा। तो थीटा के साथ रिलेशन के लिए हम क्या निकाल सकते हैं, देखो पुनः उसी सम, समकोण त्रिभुज में अपन जाते हैं। बहुत आसान तरीका से मैं आपको बता रहा हूं, बिल्कुल दो लाइन में।
कई बुक में इसको बहुत लेंदी करके दिया रहता है, क्या जरूरत है, सीधा इसमें पाइथागोरस का थ्योरम लगाओ और एक लाइन में ये प्रूफ हो जाता है। अब इसी समकोण त्रिभुज में हम निकाल लेते हैं टेन थीटा। यदि हम यहाँ पर टेन थीटा निकाल लें तो टेन थीटा से क्या हो जाएगा, देखो टेन थीटा होता है लंब बटे आधार, तो अगेन यहाँ पर टेन थीटा निकाला जाए तो थीटा का सामने ये लंब होगा तो क्या हो जाएगा v अपान एच। इस प्रकार से tan theta equal to v upon h होगा। या इसी को यदि हम थीटा निकालना चाहें यहाँ से तो टेन को उधर ट्रांसफर कर देंगे तो उधर जाके टेन इनवर्स बन जाएगा, tan inverse v upon h, ये इसका फार्मूला हो जाएगा। इस तरह से आप देखो कि ये जो फार्मूला है, ये जो फार्मूला है theta equal to tan inverse v upon h, ये होगा। तो I equal to under root v square plus h square, I equal to under root v square plus h square और tan theta equal to v upon h, ये इसका रिलेशन है। ओके, तो बहुत आसान रिलेशन है और ये जो रिलेशन है वो आते रहता है एग्जाम में, ये रिलेशन एग्जाम में प्रायः आते रहता है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं बोर्ड से हट जाता हूँ और कोई प्रॉब्लम हो तो आप पूछ भी लीजिए। तो I H V और थीटा में संबंध, I H V और थीटा में संबंध, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये मेरे ख्याल से आपको तैयार हो गया होगा। इसके बाद कुछ डेफिनेशन पर हम डिस्कस करते हैं। देखो ये डेफिनेशन तो आपको फाइनली लर्न करना है, इसमें कुछ ज़्यादा समझने के लिए नहीं है। ये फार्मूला आपको क्या है लर्न करना है, जिसमें आप देखो आपेक्षिक चुंबकशीलता, रिलेटिव परमिबिलिटी, आपेक्षिक चुंबकशीलता रिलेटिव परमिबिलिटी, किसी पदार्थ की निरपेक्ष चुंबकशीलता जिसको हम म्यू से प्रदर्शित करते हैं, और निर्वात की चुंबकशीलता, मतलब उसकी निरपेक्ष चुंबकशीलता और निर्वात की चुंबकशीलता, निरपेक्ष मतलब किसी माध्यम के सापेक्ष के अनुपात को उस पदार्थ का आपेक्षिक चुंबकशीलता कहते हैं, रिलेटिव परमी-, परमी-, परमिबिलिटी कहते हैं। ठीक है, तो फार्मूला बस फाइनली आपको याद करना है, mu R equal to mu upon mu naught. ये कभी-कभी आपको परीक्षा में पूछ देता है, दो नंबर का छोटा सा क्वेश्चन पूछ देता है, या कभी-कभी किसी न्यूमेरिकल्स में भी इसका काम आ जाता है। बाकी कोई बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, इसको आप लोग को याद करना है। तो आपको आपेक्षिक चुंबकशीलता पूरा थियोरेटिकल पार्ट है इसका और कुछ भी नहीं है इसमें। तो आपेक्षिक चुंबकशीलता यह कहलाता है रिलेटिव परमिबिलिटी। इसके बाद देखो चुंबकीय प्रवृत्ति, किसी पदार्थ में उत्पन्न चुंबकन तीव्रता आई और चुंबकीय तीव्रता एच। अभी मैंने आपको बताया कि चुंबकन तीव्रता आई और उसकी चुंबकीय तीव्रता एच के अनुपात को उस पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति कहते हैं। इसे काई से प्रदर्शित करते हैं। ये काई है जो आपको इंग्लिश अल्फाबेट के एक्स की तरह देख रहा है, कर्सिव राइटिंग का एक्स की तरह दिख रहा है, वो एक्चुअल में है क्या, वो काई है। ठीक है, तो ये काई से इसको प्रदर्शित करते हैं। तो किसी पदार्थ में उत्पन्न चुंबकन तीव्रता आई और चुंबकीय तीव्रता एच के अनुपात को उस पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति कहते हैं। Okay, now next concept is शैथिल्य हानि। सब थ्योरेटिकल डेफिनेशन है ये पार्ट में और कुछ नहीं है। शैथिल्य हानि क्या होता है देखो, थोड़ा इसको समझना है आपको। शैथिल्य हानि क्या है? जब किसी लौह चुंबकीय पदार्थ को चुंबकित तथा विचुंबकित किया जाता है तो चुंबकन के प्रत्येक चक्र में कुछ ऊर्जा की हानि हो जाती है, जिसे हम क्या कहते हैं, शैथिल्य हानि कहते हैं। मतलब शिथिल हो जाना। जैसे क्या होता है, किसी काम को आप बार बार करो, वही काम वही काम वही काम करो, फिर वो काम करो, फिर उसका उल्टा काम करो, तो धीरे धीरे क्या होती है, उसमें शैथिल्यता आ जाती है। उसी तरह से चुंबक का एक नेचर होता है कि मान लो हम चुंबक को बार बार चुंबकित चुंबकित करते हैं और बार बार क्या करते हैं, विचुंबकित करते हैं, फिर चुंबक बनाए, फिर विचुंबकित कर दिए, फिर चुंबक बनाए, फिर विचुंबकित कर दिए। ऐसा यदि हम बार बार करें तो ऐसा बार बार करने पर क्या होता है, उसके जो उसमें चुंबकीय जो उसका शक्ति है, चुंबकीय उसका जो नेचर है, उसमें कुछ कमी आ जाती है, जिसे हम उसको शैथिल्य हानि कहते हैं। ये परिभाषा आपको कभी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये भी आप देख लो और लिख लो, आप स्क्रीनशॉट ले लो, डेफिनेशन आपको आपके बुक में भी मिलेगा, डेफिनेशन में कोई बहुत स्पेशल बात नहीं है, ठीक है। हिस्टेरेसिस लॉसेस बोला जाता है इसको। मैं आपको इसको एक ग्राफ से भी रिप्रेजेंट कर दूं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा कि किस तरह से उसमें हानि होती है। ये हिस्टेरेसिस ग्राफ कहलाता है, इस ग्राफ का नाम ही हिस्टेरेसिस ग्राफ है। ये मैं आपको बता देता हूं कि किस तरह से इस तरह का ग्राफ होता है ये हिस्टेरेसिस लॉस का। एक तरफ क्या है इसके चुंबकित होने के और एक तरफ इसके विचुंबकित होने के नेचर को दिखाया गया है। जैसे मान लो ये चुंबकित होने का कंडीशन है, यहां से यहां तक ये चुंबकित होने का कंडीशन है, और फिर ये जो उल्टा डायरेक्शन है इसके विचुंबकित होने का कंडीशन है। इस प्रकार से आप ग्राफ में देखो कि चुंबकित और विचुंबकित होने का जो इसका कंडीशन है यही क्या कहलाता है, इसका ग्राफ कहलाता है। एच और बी, ये क्षैतिज तीव्रता, ये किसी चुंबक की तीव्रता, ये कहलाता है हिस्टेरेसिस ग्राफ। कभी एग्जाम में पूछ दे ग्राफ ड्रा करने के लिए तो बस इतना ग्राफ आपको ड्रा करना है।
ओके, अब इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन, लास्ट कॉन्सेप्ट, और इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि मान के चलो वो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ रहा है, आ गया है समझ लो आप अभी से, कुछ ना कुछ क्वेश्चन उससे आएगा, मल्टीपल चॉइस में, एक नंबर में, अंतर लिखो में, कुछ भी। और वो क्या है, वो कौन सा टॉपिक है, आप गेस कर सकते हो कौन सा टॉपिक हो सकता है इस चैप्टर का जिसमें से हर साल क्वेश्चन आता है? गेस कर सकते हो आप? इस चैप्टर का नाम है चुंबक तथा चुंबकीय पदार्थ। चैप्टर का हेडिंग में ही है वो, चुंबक तथा चुंबकीय पदार्थ। टेंजेंट लॉ नहीं, टेंजेंट लॉ सिलेबस में कहाँ है कीर्ति? टेंजेंट लॉ सिलेबस में है क्या? Moni Chaurasia, very good. Magnetic properties of materials, magnetic properties of materials, okay very good. और वो पूरा याद करने का टॉपिक है, लेकिन हम थोड़ा उसको एक्सप्लेन करेंगे। देखो, मैग्नेटिक मटेरियल जो होते हैं, मतलब चुंबकीय पदार्थ, चुंबकीय पदार्थों को वैज्ञानिकों ने तीन पार्ट में क्लासिफाई किया। चुंबकीय पदार्थों को सही लिख रहे हो आप लोग, magnetic properties of material, Aditya Raj बिल्कुल, इंद्र कुमार ठीक है। हाँ, नोट्स में टेंजेंट लॉ होगा, पहले पुराना सिलेबस में टेंजेंट लॉ था, हिंदी में बोलते हैं स्पर्श या नियम, लेकिन आजकल वो बहुत दिनों से सभी सिलेबस से हट गए हैं। ये मैं यहाँ पर कंप्लीट आपको उसका नोट्स प्रोवाइड करा रहा हूँ, आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना और इससे पढ़ लेना, आपके बुक में होगा नहीं होगा तो भी यहाँ से आपको मैं पूरा प्रोवाइड करा रहा हूँ, ध्यान से सुनो। चुंबकीय पदार्थ को तीन भागों में बांटा गया है। चुंबकीय पदार्थ को तीन भागों में बांटा गया, प्रतिचुंबकीय पदार्थ, अनुचुंबकीय पदार्थ और लौह चुंबकीय पदार्थ। तीन भागों में इनको बांटा गया है, डायमैग्नेटिक मटेरियल, पैरामैग्नेटिक मटेरियल और फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। तीन पार्ट में इसको बांटा गया है। क्लियर? तो पहला देखो, प्रतिचुंबकीय पदार्थ किसे कहते हैं। मैं एक बार चार्ट को रीड भी कर रहा हूं, आप भी ध्यान से उसको रीड करो और रीड करने के साथ साथ उसके हर पॉइंट को समझो। किसी पॉइंट पर प्रॉब्लम हो तो मैं आपके चैट पढ़ रहा हूं, मुझे आप बता देना कि सर ये पॉइंट एक बार और एक्सप्लेन कर दो, ठीक है। चलिए, तो आप स्क्रीन को देखिए और बहुत ध्यान से मैं एक एक पॉइंट को आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, ठीक है।
यहाँ सबसे पहले देखो प्रतिचुंबकीय पदार्थ हम किसे कहते हैं। ये प्रबल चुंबक से प्रतिकर्षित होते हैं। प्रति से याद रखो प्रतिकर्षित, प्रति से याद रखो प्रतिकर्षित, इसीलिए प्रतिचुंबकीय है। कंफ्यूज मत होना भाई, इसमें सरल बहुत है लेकिन कंफ्यूजन बहुत है। तो प्रतिचुंबकीय पदार्थ क्या होगा? ये प्रबल चुंबक से प्रतिकर्षित होते हैं। अनुचुंबकीय पदार्थ क्या होता है? ये प्रबल चुंबक की ओर आकर्षित होते हैं, ये प्रतिकर्षित होते हैं। और अनुचुंबकीय क्या होते हैं? आकर्षित होते हैं। और लौह चुंबकीय पदार्थ क्या होते हैं? ये तो ऐसे हैं कि ये दुर्बल चुंबक की ओर भी आकर्षित हो जाते हैं, ये दुर्बल चुंबक की ओर भी आकर्षित हो जाते हैं। तो प्रतिचुंबकीय का उदाहरण क्या है भाई अपने पास? बिस्मथ है, कॉपर है, लेड है, सोडियम क्लोराइड है, ये सब क्या है? प्रतिचुंबकीय पदार्थ है। अनुचुंबकीय पदार्थ कैसे, कौन कौन से हैं? एल्यूमिनियम है, सोडियम है, ठीक है, कैल्शियम है, क्रोमियम है। और लौह चुंबकीय पदार्थ क्या है? आयरन है, निकिल है, कोबाल्ट है, ये तो आपको पता है, फेमस, इनसे मैग्नेट बनाया जाता है, ये कहलाता है ferromagnetic materials. Okay, and second point is, इन्हें किसी चुंबकीय क्षेत्र में लटकाने पर ये क्षेत्र के लंबवत हो जाते हैं। यहाँ पर इस बात को आप हाईलाइट करके रखना कि ये लंबवत हो जाते हैं, इसमें भूलना मत। ये क्षेत्र के लंबवत हो जाते हैं, ये लक्ष्य के समांतर हो जाते हैं और ये भी समांतर हो जाते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात इस डिफरेंस को तैयार करने के लिए एक इंपॉर्टेंट बात है जिसको ध्यान रखना, वो ये है कि इसमें और इसमें इन दोनों में समानता होता है और ये बिल्कुल दोनों से अलग होता है। जो प्रतिचुंबकीय है वो इन दोनों से बिल्कुल उल्टा होता है, बाकी इन दोनों में 90% सिमिलरिटी है, एक दो परसेंट नहीं, 90% सिमिलरिटी है दोनों में। इसलिए अनुचुंबकीय पदार्थ तैयार होने पर लौह चुंबकीय पदार्थ अपने आप तैयार हो जाता है। मतलब थोड़ा तुलनात्मक स्टडी करोगे तो आपको याद रखने में सुविधा होगी, यदि आप कंपेरेटिव स्टडी करोगे तो आपको याद रखने में सुविधा होगी, अदरवाइज फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे कि किसमें किसको याद रखें, आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। इसके बाद आप देखो इन्हें, फिर तीसरा पॉइंट क्या है, पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा पॉइंट क्या है, असमान चुंबकीय क्षेत्र में लटकाने पर क्षेत्र से ये क्या होता है, अधिक तीव्रता वाले से कम तीव्रता वाले भाग की ओर चलता है, अधिक से कम की ओर, ये उल्टा काम करता है, कम तीव्रता वाले से अधिक की ओर, इसका काम ही है इसका विरोध करना। प्रतिचुंबकी का उल्टा काम करता है वही अनुचुंबकी है। और ये क्या है, ये कम तीव्रता से अधिक तीव्रता की ओर, ये तो एक जैसे होते हैं, देखो ये दोनों एक जैसे होते हैं। ऐसे आप इसको तुलनात्मक याद करो भाई, इसमें से क्वेश्चन आना निश्चित है। सीधा सीधा बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो इसमें अंतर पूछता है कि प्रतिचुंबकीय पदार्थ, अनुचुंबकीय पदार्थ तथा लौह चुंबकीय पदार्थ में अंतर लिखो, ऐसा सीधा सीधा अंतर पूछा जाता है।
और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आता है तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्या होता है, इसके जो आगे मैं पॉइंट्स बताऊंगा उसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे चौथा पॉइंट, इसकी आपेक्षिक चुंबकशीलता एक से कुछ कम होती है। नीट में भी पूछा गया क्वेश्चन है कि किसकी एक से कम होती है, इसकी एक से कुछ अधिक होती है, इसकी ये बहुत अधिक होती है। तो ये नीट में पूछा गया क्वेश्चन, नीट में इस चार्ट से कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। जब नीट का क्लास लेता हूँ तो मैं सारे स्टूडेंट को बोलता हूँ कि भैया इस चार्ट को याद कर लेना, कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। तो किसका एक से कम होता है, किसका एक से ज़्यादा होता है, ये सब एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, क्लियर नहीं दिख रहा है तो थोड़ा क्वालिटी बढ़ा लो। पांचवा पॉइंट क्या है, इसकी चुंबकीय प्रवृत्ति ताप पर निर्भर नहीं करता। पीछे मैंने आपको चुंबकीय प्रवृत्ति क्या है बताया है, तो इसकी जो चुंबकीय प्रवृत्ति है वो क्या है, ताप पर निर्भर नहीं करता, मतलब टेम्परेचर पर डिपेंड नहीं करता है। और ये जो है इसकी चुंबकीय प्रवृत्ति परम ताप के व्युत्क्रमानुपाती होता है और यह ताप बढ़ाने पर घटता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, ये घटता है और इस पर तो फर्क ही नहीं पड़ता। तो एक बार सभी पॉइंट को रिवाइज करो और इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। ओके, और कुछ पॉइंट्स हैं, देखो इसकी चुंबकीय प्रवृत्ति अल्प किंतु ऋणात्मक होती है। इसकी जो चुंबकीय प्रवृत्ति होती है बहुत कम होती है किंतु ऋणात्मक होती है। इसकी चुंबकीय प्रवृत्ति अल्प किंतु धनात्मक होती है। अल्प तो दोनों के होते हैं लेकिन इसकी ऋणात्मक होती है, इसकी धनात्मक होती है, और इसकी जो धनात्मक होगी नो डाउट जब यह धनात्मक है भी धनात्मक होगा, मैं आपको बता दिया सिमिलरिटी है। इसकी निरपेक्ष चुंबकशीलता निर्वात की चुंबकशीलता से कम होता है, इसकी चुंबकशीलता निर्वात की चुंबकशीलता से अधिक होता है और यह बहुत अधिक होता है, अधिक होता है, इसको आप लिख देना सीधा बहुत अधिक होता है। इसका कम होता है, उसका अधिक होता है और उसका बहुत अधिक होता है। ठीक है, तो यह है इसका थर्ड नंबर का पॉइंट। क्लियर यहां तक? नेक्स्ट पॉइंट, इससे स्थायी चुंबक नहीं बनाए जा सकते, इससे स्थायी चुंबक नहीं बना सक-, बनाए जा सकते हैं और इससे स्थायी चुंबक नहीं बनाए जा सकते, इससे भी नहीं बनाए जा सकते। ये पॉइंट बस थोड़ा सा डिफरेंस है एट नंबर का, इससे भी स्थायी चुंबक नहीं बना सकते और इससे भी स्थायी चुंबक नहीं बना सकते, जबकि इससे स्थायी चुंबक बनाए जा सकते हैं। तो एट नंबर का पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है जो बिल्कुल डिफरेंस है, ठीक है, जो बिल्कुल डिफरेंस है कि इससे स्थायी चुंबक नहीं बनाए जा सकते, इससे भी नहीं बनाए जा सकते और इससे बनाए जा सकते हैं। नौवां पॉइंट, ये ठोस, द्रव और गैस हो सकते हैं, तीनों हो सकते हैं। ये ठोस, द्रव और गैस हो सकते हैं, ये केवल क्रिस्टली ठोस होते हैं। तो नौवां पॉइंट भी ऐसा है जिसमें इन दोनों में सिमिलरिटी है और वो डिफरेंस है। दसवां पॉइंट, इनके पर, परमाणु में परिणामी चुंबकीय आघूर्ण शून्य होता है और इसमें द्विध्रुवी आघूर्ण होता है और इसमें द्विध्रुवी आघूर्ण होता है। तो इसमें से कोई भी पॉइंट आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, अंतर भी पूछा जा सकता है और अंतर के साथ साथ आपको इसमें किसी पॉइंट को कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, तो इसके भी स्क्रीनशॉट ले लो और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप बताओ। ये हमारा भू चुंबकत्व का पार्ट कंप्लीट हो गया, ये चैप्टर हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया। अब हम कल के क्लास में इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे। इसका जो हमारा अगला क्लास होगा वह इसके न्यूमेरिकल्स पर होगा। तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम हो तो आप बताइए। तो इस तरह से आज का हमारा जो क्लास है वो कम्प्लीटली बेस्ड था किस पर, भूचुंबकत्व पर, मतलब पृथ्वी के चुंबकीय गुणों का हमने अध्ययन किया। और यही सब क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। ज़्यादातर क्वेश्चन थियोरेटिकल है और थियोरेटिकल क्वेश्चन क्वेश्चन है, आपको उसको तैयार करना है, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम है किसी को? तो आसान चैप्टर है, इसमें कुछ भी नहीं है। Okay, thank you, thank you so much.